मैच को जीतना पड़ेगा तो बने रही हमारे साथ दोस्तों पूरे ही मैच पे नजरे बने रहेगी वीडियो को अगर आपने अब तक लाइक नहीं किया तो जल्ली से वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्ली से कर द तो सभी मित्रों का स्वागत है एक बार फिर से और अब देखा जा रहा है कि सभी दक्षिन अफरीके टीम की खिलाली इस वक्त मैदान पर पहुंच चुके हैं तो खेल की शुरुआत होने वाली है जिते भी मित्रों से रिक्वेस्ट है वीडियो को आप लोग जरूर लाइक कर लें चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कि आप पहली बार हमारे चैनल से जुड़एं तो जरूर सब्सक्राइब करें और जब भी आप हमारे चैनल क का बहुत शानदार रहा है देख रहे हैं दोस्तों आज क्या लगातार अपना तीसरा अद शतक या फिर अपना पहला शतक लगा पाने में वो काम्याब हो पाते हैं या नी कई सारे मित्र हमारे साथ जुड़े हैं प्रिया जी हमारे साथ हैं हमारे साथ भूरे लाल जी हैं म नसीम जी है, नवीन सिंग है, बिकाश कुमार है, टेकनल लॉजी विथ मिलान है, हमारे साथ शहजाद अंसारी जी है, नरेश जी है, पोको है, सिधु मिश्रा है, सब का बहुत बहुत धन्यवाद जुड़े रहने के लिए। पसट, 300 लोगों ने विडियो को लाइक किया, तो अगला टार्गेट हम लोग सीधा 500 लाइक्स का रखते हैं, 500 लाइक्स होते ही, आपकी पसंदीदा धुन भी बजाई जाएगी, तो चली दोस्तों, पहली गेंद का सामना करेंगे आज, रजत पठीदार, बहुत शानदार य दो अर्द श्रतक इनके नाम है, दो मैचेस और दोनों में अर्द श्रतक उन्होंने बनाए हैं, तो चली दोनों ही युवा खिलाली इस वक्त मैदान पर आ चुके हैं, तो चली यहाँ, एक रजत डालते हैं, कौन-कौन से खिलाली है, रुतुराज गायक्वार्ड आज नह पर सभी खिलाली आ चुके हैं, और रजत पटिदार पहली गेंद का सामना करने के लिए आ रहे हैं, तो रजत पटिदार और साथ महन के साय सुदर्शन, तो साय सुदर्शन के लिए यह सीरीज बहुत ही शांदार जा रहा है, युवा हैं और बहुत ही बहतरीन तरीके से ब तो चली पहली गेंद की शुरुआत हो रही है शुरू मुकाबला होने वाला है जिते भी मित्र अभी भी हमारे साथ जुल रहे हैं उन सभी मित्रों को बता दूँ कि टॉस जीता है दक्षिन अफ्रिका ने और उना ने टॉस जीत करके चुल ली है पहले गेंद बाजी पहली लाजवा पहला गेंद डाला अभी अभी नांद्रे बर्गर ने शांदार बायहात के तेज गेंद बाज है और बहुत जादा परिशान भी करते हैं नजर आते हैं तो चली सभी मित्रों को बता दूँ बने रही है हमारे साथ पूरे ही मैच पे आपके साथ लुथ पुठान इस मुकाबले पर तो इसी पीच नैथन बर्गर की गेंद बाजियो और ये लीजे पहला रन वाइड के रूप में आ चुका है तो पहला रन आया है वाइड के रूप में भारत का स्कोर है एक गेंद पर एक रन हमारे साथ ध्रूव किंग जुड़ चुके है वेलकम ध्रूव आपका स्वागत है अशक कुमार जी जुड़ चुके है रुशिकेश पाटिल भाई जुड़ चुके है तमीम खान जुड़ चुके है मोहमद गयास जुड़ चुके है सबका बहुत बहुत धन्यवाद सुमि यह स्टेडियम बना है, पहाड दिख रहे हैं, परवत दिख रहे हैं, समुद्र दिख रहे हैं, इसी भीच अगली गेंद, आपस्टम की गेंद, कट करने की कोशिश में थे बल्ले बाज, हाले कि बल्ले के बाहरी किनारे को छूती भी गेंद, बैकवर्ट पॉइंट की दिश अगली गेंद के साथ नैसन बर्गर आने वाले हैं, बाय हाथ के तेज गेंद बाज हैं, सामने रहेंगे अब साय सुदर्शन और की अगली गेंद, लेकर के आते हुए साय सुदर्शन के लिए, नैथन बर्गर दो सिलिप खिलाली मौजूद है इनके लिए, आपस्टम के बाहर की गेंद, आउट्स्विंग डिलिवरी, जाने दिया इस गेंद को विकेट कीपर के पास साय सुदर्शन ने कोई रण नहीं आता हुआ, तो लगातार अच्छी लेंध में गेंद को पटक रहे हैं नैथन बर्गर, मौका नहीं दे रहे हैं बल्लेबाज को रूम बनाने का, हमारे साथ ब्लैक परल जूड़ गये हैं, मनपरीत शर्मा जी हैं, आशिक शाट वीडियो हैं, सबका बह जरूर कीजेगा अगर आपने अब तक चानल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो, कई सारे मित्र और भी आमारे साथ जूड़ रहे हैं, उनका भी बहुत-बहुत धनवार, फिलहाल चार गेंद डाले गए हैं, दक्षिन अफरीका की तरप से भारत का स्कोर है, इस वक्त दो रन बीना किसी विकेट के नुकसान पर, अगली गेंद लेकर के आते हुए गेंद बाज, बायाहाथ के गेंद बाज, इस गेंद को मिड़ान के दिशा पर धकियला है, बल्ले बाज ने गेंद तेजी के साथ लंगाउन बॉंडरी के तरप जारी पर अच्छिप अच्छिप फिल्डिंग पर तीन रन लेने में कामयाब साय सुधर्शन, ताज गेंदो पर अब भारत का स्कोर पांच रन बिना किसी विकेट के नुकसान पर, अगली गेंद, लेकर के आतवे बर्गर, यह है सोवर की आखरी गेंद, और इस गेंद से कोई रन नहीं आता, वो पांच रन आ है सोवर से, पहलोवर की समाप्ती, पटिदार ने तीन गेंदो पर एक रन बनाया, वहीं साय सुधर्शन ने तीन गेंदो पर तीन रन बनाया है, एक रन वाइ साथ जुल रहे हैं उनका भी बहुत-बहुत शुक्रिया तो चलिए अब देख रहा है अब दूसरा ओवर किसे सौपते हैं कप्तान एड़न मार्क रम अगली गेंद लेकर के लिजार्ड विल्यम्स आ रहे हैं अगला ओवर तेज गेंद बाज हैं लिजार्ड विल्यम्स करेंगे दक्षिन अफरिका की तरब से यहाँ पर दूसरा ओवर सामने रहेंगे साय सुदर्शन अगली गेंद लिजार्ड विल्यम्स की सामने साय सुदर्शन पहली गेंद में डॉप की दिशाप इस गेंद को धकेला है डाइव मारते विस गेंद को रोक दिया वहाँ पर खड़े अगली गेंद लिजार्ड विल्यम्स की दूसरी गेंद होगी सामने है रजत पठीदार तो सभी मित्रों का बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पर मनपृत शर्मा कहरें कि छक्का लगेगा देखते हैं चक्का लगता है नहीं इस भी शागली गेंद आ रही है ओवर की दूसरी गेंद पर इस गेंद पर छक्का तो नहीं चौका जरूर लगाया है बहुत ही बेहतरीन चौका रज़त पटिदार के बल्ले से आता हुआ ओप्स्रम की गेंद थी, खेल दिया कवर के दिशा पे शांदार बॉंडरी के लिए तो आज का पहला चौका और वो भी रज़त पटिदार के बल्ले से हैं जो कि अपना पहला मुकाबला ही खेल रहे हैं तो शांदार बल्लेबाजी रज़त पटिदार की आती हुई बहुत ही बड़िया, बहुत ही अच्छा चौका लगाया सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है, लाइक करते रहे हैं, चानल को सब्सक्राइब करते रहे हैं अगर आपने अब तक नहीं किया हो तो अगली गेंद लेकर के लिज़ाड विल्यम्स दो रन लेने का मौका रज़ित पटिदार के पास पहला रन तेजी के साथ पूरा किया और ये लिजे दूसरा भी पूरा कर गए अच्छी रनिंग बिट्विन दा विकेट अब तक साथ रनाया है पहली तीन गेंदों से दो सिर्फ खिलाडी अब भी मौझूद है देखना अगली गेंद पर क्या होता है और दी विकेट से दाय हाथ के तेज गेंद बाद लिज़ाड विल्यम्स आप्स्रम के बाहर की गे अगली गेंद लिज़ाड विल्यम्स की पाँच विगेंद सामने है रजत पटिदार मन्करिद जी हमारे साथ लगातार बने हुए है आर्टिकल 315 है तो क्या लग रा दोस्तों भारती टीम क्या स्कोर करेगी पहली पारी पे आप अपने राय ज़रूर बताईएगा जीवीच अगली गेंद बहुते शानदार चौका लगा दिया है क्या बात है दोस्तों बहुत ही बेहतरी इंचारन रजद पटिदार के बल्ले साता हुआ और यहाँ पर काफी आकरमक रवीई के साथ बल्लेबाजी कर रहे हैं रजद पटिदार पहला मुकाबला है पर किसी भी तरह का संकोच नहीं है शौट में तो यह पहचान होती एक अच्छ बल्लेबाज की अगली गेन को खेला है डीप पॉइंट पे हाला की थर्ड मैं से आतवे केशव महराज ने इस गेन को रोक लिया है ऐसे में सिर्फ एकी रन मिलेगा तो बहुत ही अच्छा उवर रहा भारत के लिए 12 रन आ है इस ओवर से 2 और की समाप्टी के बाद भारत के स्कोर 17 रन बिना किसी विकेट के नुकसान पर जित्ते वे में तरह अभी अभी जोड़ रहे है उनस सभी में तरह से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग भी वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चानल को सब्सक्राइब भी ज़रूर किजिएगा अगर आपने पहले से नहीं कर रखाओ तो तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे अगले ओवर की तरफ नांद्रे बरगर कर रहे हैं गेंदबाजी सामने है रजुत पटिदार तो पिछले ओवर पे सिंगल लिया था पटिदार ने और अपने पास स्ट्राइक को बनाया रखा है सामना करेंगे अगली गेंद का ओवर की पहली गेंद के साथ बायाहत के तेज गेंदबाद आपस्टम के बाहर की गेंद अंदरूनी हिसा लगा है बाल बाल बचे बोल्ड होते होते गेंद गई है स्क्वाइर लेक के दिशा पर मिलेगा एक रन दो दश मलव एक ओवर पे भारुत का स्कोर 18 रन बिना किसी विकेट के नुकसान पर हमारे साथ मोटो आ चुकी है बहुत बहुत शुक्री आपका सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है आप लोग भी अपना प्यार दें लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करें जोकर हमारे साथ है वेलकम जोकर आपका धन्यवाज जुड़ने के लिए तो चली अगली गेन की तरफ बढ़ते है नैथन बर्गर की तीसरी गेन सामने होंगे साय सुदर्शन इस गेन को पॉइंट के दिशा पे खेला है बल्ले बाजने हाला कि फिल्डर वहम पर मौझूद है कोई रन लेने का मौका नहीं अगली गेन्द लेकर के आते हुए नाथन बर्गर बाएहाथ के तेज गेन्द बाजोगर की तीसरी गेन्द को डालेंगे सामने साय सुदर्शन तो चलिए अब देखना है भारती टीम का क्या रहेगा स्कोर तो ध्रोग किंग कह रहे हैं कि 350 रन भारती टीम बना लेगी देखना है 350 बनते हैं नहीं 320-330 तो जरूर बनने चाहिए और जित्ते में रिमित्र अभी अभी जुड़े हैं आप लोग वीडियो को लाइक करके चानल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपने अब तक नहीं कर रखाओ तो अगली गेन्द बर्गर की चौती गेन्द होगी सामने होंगे रजत पठीदार दोदश मलब तीन ओवर का खेल हुआ है भारती टीम का स्कूर 19 बिना किसे नुकसान के पठीदार ने 9 गेंदो पर 13 रन बना है वहीं साइस सुदर्शन की बात की जाए तो उन्होंने 6 गेंदो पर 5 रन बना है तो रजत पठीदार जो की आपको RCB की तरफ से खेलते हुए भी नजर आएंगे आज इने मौका मिला है खेलने का प्लेइंग 11 का हिस्सा बने का चोकी रुतुराज का एक वार्ड को बताय जा रहे कि उंगुली पे चोट आई है जिस कारेंट से वह आज के मैच से बाहर हो गए है इस भी शगली गेंद बाउंसर डिलिवरी है बर्गर की तरप से उच्छाल मारती हुई गेंद बहुती शांदार तरीके से इस गेंद को विकेट कीपर क्लासेन ने पकड़ा है हालेकि अमपायर ने वाइड का इशारा कर दिया है ऐसे में एक अतिरिक्त रन भारत के खाते पे जुड़ जाएगा और यह स्कोर अब बढ़ करके हो चला है बीस रनों का बिना किसी नुकसान के आठ रन प्रती ओवर की उससत से रन बर रहे है तो जो रन बनाने की रफतार वो काफी शांदार चल रही है पटीदार दस गेंदों पे बार अरन बना करके खेलते हुए सामना करेंगे आने वाली गेंद का ओपस्टम की गेंद इस गेंद को हलके हातों से धकेला पॉइंट के दिशा पे फिल्डर वहां मौजूद रन लेने का मौका नहीं अगली गें बर्गर की पाँचवी गेंद होगी सामने है रजट पटीदार हमार साथ कई सारे मित्रा आ रहे क्लोज टर्न ऑफिशल जुड़ चुके हैं सबका बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए लाइक ज़रूर करें दोस्तों अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो केम स्पोर्ट्स के सभी दर्शकों से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक ज़रूर किजिएगा लाइक करने में कोई कंजूशी नहीं होनी चाहिए अगली गेंद के साथ बर्गर लेकिस्टम की गेंद बैक फूट प्रा करके हलके हाथों से इस गेंद को खेला है कोई रन नहीं मिलता हूँ इस गेंद से भी अब तक मादर तीन रन गए है तो बर्गर की बात करें अगली गेंद लेकर के आते हुए बर्गर इस ओवर की आखरी गेंद और इस गेंद से कोई रन नहीं आता वा तो मातर तीन रना है इस ओवर से तीन ओवर की समापती भारत का इसकोर 20 रन बिना किसी विकेट के नुकसान पे तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले ओर की तरफ बर्गर के बाद एक बार फिट से हमें लिजाड विलियम्स दिख सकते हैं यहाँ पर कोई बदला होगा जी नहीं बदला नहीं है लिजाड विलियम्स अपता अगला ओर करेंगे दूसरा ओर करेंगे पहला ओर काफी महंगा सावीत रहा था इनका काफी रन आये थे पर अब देखना इस ओवर पर क्या होता है अगली गेंद लिजाड विलियम्स की इस ओवर की पहली गेंद है और मिडल स्टम की गेंद पैड़ो पर लगी गेंद पर बड़ी अपील कर रहे हैं लिजाड विलियम्स हमपाय ने कहा है नौट आउट क्या रिवियू के लिए जाएंगे साइस सुदर्शन इस वक्त खत्रे में पढ़ सकते है और ऐसा लग रहा है रिवियू ले लिया है जी हाँ दोस्तों रिवियू ले लिया है डन मारकरम ने बड़ी अपील की गई है पैड़ो पे लगी गेंद क्या बच पाएंगे साइस सुदर्शन ओन फिल्ड अंपायर का टीम देखना है DRS क्या उन्हें एक सफलता यहाँ पर दिला पाने में काम्याब हो पाती यानि ओन फिल्ड अंपायर ने नौट आउट कहा था तो चलिए LBW के लिए बड़ी अपील की गई अंपायर ने कहां नौट आउट रिवियू के लिए गए कप्तान देखना है अब वह सर्वाइव कर पाने में काम्याब हो पाते हैं या नहीं तो चलिए यहाँ अब देखना रहेगा दिल्चस्प पिचिंग आउटसाइड ओफ पहले अल्टरा एच को दिखाया जा रहा है यहाँ पर बल्ले के साथ संपर्क है ऐसा लग रहा है जी हाँ दोस्तों ऐसा लग रहा है कि बल्ले के साथ संपर्क है ऐसे में रिव्यू गवा जाएगी दक्षिन अफरीका की टीम जी हाँ दोस्तों यहाँ पर बल्ले के साथ संपर्क था गेंद सीधा पैड पे नहीं लगी थी तो बाल-बाल बचे साइस सुदर्शन अपना एक रिव्यू गवा दिया है यहाँ पर दक्षिन अफरिका ने तीन दशमल अफ़ दोवर पे भारत का स्कोर बीस रन बिना किसी विकेट के नुकसान पर लिजार्ड विलियम्स की तीसरी गेंद सामने रहेंगे साइस सुदर्शन तो ओवर दी विकेट से आते वे लिजाड विलियम्स बाहरी किना रहा चूते चूते रहगी गेंद अच्छी गेंद ती उचाल मारती भी गेंद आउट स्विंग होती भी गई सीधा विकेट कीपर हैंरी क्लासेन के दस्तानों पे खोई रन नहीं आता हुआ तीन दश्मलव दो वर हुए है और भारत का स्कूर इसवक्त बीस रन का है बिना किसी विकेट के नुकसान पर रजत पटिदार बारा गेंदों पर बारह रन बना करके वहीं साइस सुदर्शन आठ गेंदों पर पाँच रन बना करके खेल रहे हैं अगली गेंद और ये लिजेस बीच बहुत ही शांदार शॉट खेल दिया है लिजाड विल्यम्स की तेसरी गेंद पर शांदार चौका बहुत ही बेहतरीन कवर ड्राइव लगाई साइस सुदर्शन ने फिल्डर बस देखते रह गया और गेंद तेजी के साथ निकल गई है चार रनों के लिए शांदार चौका साइस सुदर्शन के बल्ले से आता हुआ तो तीन दर्शमल अलब तीन ओवर हुए है भारत का स्कोर 24 रन अगली गेंद ओवर की चौती गेंद लेकर के आते हुए लिजाड विल्यम्स सामने है साइस सुदर्शन आप सिटम की गेंद इस गेंद को ड्राइव किया है मिट आप की दिशा पे फिल्डर के पास जाएगी गेंद कोई रन नहीं आता हुआ चली बढ़ते हैं अगे अगली गेंद की तरब और दी विकेट से आते हैं लिजाड विल्यम्स उच्छाल मारते हुए गेंद बैक फूट पे गया और इस गेंद को रोका है कोई रन नहीं इस गेंद से भी नहीं आता हुआ तीन दश्वलों पाच ओर के बाद भारत का स्कोर 24 बिना किसे विकेट के नुकसान पर अनली गेंद लिजाड विल्यम्स लेकर के आते हुए ओवर की आखरी गेंद को डालेंगे सामने है साइस सुदर्शन बायाहाथ के बल्लेबाज है कोई सलब के लाड़ी इनके लिए नहीं रखी गई है आगे पटकी भी गेंद बिडल स्टम की लाइन बैक फूट पर आकरके इस गेंद को कलाई के साथ स्क्वाइर लेकि दिशा पर मोड़ा है हाला कि फिल्डर के पास सीधी गेंद जाते हुई कोई रन लेने का मौका नहीं और इस डॉट के साथ ओवर की समापती हो चुकी है चार ओवर के बाद भारत का स्कोर 24 बिना किसी विकेट के नुकसान पर चार ओवर की समापती 6 की रन गती के साथ इस वक्त रन बन रहे हैं रन बने हैं 24 तो चलिए देखना है अब पावर प्ले पे क्या भारती टीम इसी रन गती के साथ या फिर इससे बेहतर बल्ले बाजी कर पाने में काम्याब हो पाती है या नहीं तो चलिए सबीच अगली गेन और ये लिजे इस ओवर की शुरुवात हुई है सीधा छक्के के साथ शांदार छक्का जड़ दिया है रजट पठीदार ने बहत ही बेहतरीन छक्का रजट पठीदार के बल्ले से आता हुआ बहत ही बेहतरीन रजट पठीदार ने बहत ही बेहतरीन छक्का जड़ दिया है बहत ही बेहतरीन बहत ही शांदार चार दश्मलव एक उवर हुए है और भारत का स्कूर अब 30 रन का है रजट पठीदार काफी बेहतरीन बल्ले बाजी कर रहे है तो चली इस भीच अगली गेंद, बर्गर की दूसरी गेंद, देखना इस गेंद पर क्या होता है, सामने है रजुत पटीदार, हाला कि इस गेंद पर रन नहीं बनेगा अच्छी गेंद डाली थी, एक स्लिप को लगा दिया गया है, मिडल स्टम की गेंद, हलके हाथों से इस गेंद को खेला, पॉइंट के दिशा पर शॉट पॉइंट पर गेंद गई थी, ऐसे मतेज एक रन लिया जा सकता था, पर नन स्ट्राइकर हैंड से साई सुदर्शन ने मना किया दॉलने को, चार दश्मलब दोवर के बाद भारत का स्कॉर तीस रन है, बिना किसी विकेट के नुकसान पर, अब देखना है तीसरी गेंद पर क्या होता है, नैथन बर्गर गेंद बाजी पर है, बल्ले बाजी पे हैं रजट पटिदार, अब तक एक छक्का, दो उन्होंने अपने 18 रन की पारी पे खेले है, रजट पटिदार दें, अगली गेंद लेकर के बर्गर आते हो, औरकी तीसरी गेंद सामने है, दायहाथ के बल्ले बाज पटिदार, और ये लिजी एक बार फिट से शानदार चौका आता हुआ, बहुत ही बेहतरीन बल्ले बा और भारत का स्कोर अब बढ़ करके 34 रन का हो चुका है, रन कती 7.56, तो बर्गर के 2.3 ओवर पे 17 रन आये हैं, अब तक अच्छी गेंद बाजी की थी पर इस ओवर की पहले 3 गेंदों से ही एक चौका एक चौका 10 रन आ चुके हैं, देखने हैं अगली गेंद पर क्या होता अगली गेंद लेकर के आते बें नैथन बर्गर बाय हाथ के गींद बाई, सामने है रजगत पटिदार और यहां पर कमबैक किया बर्गर ने दक्षिन अफ्रिका ने बोल्ड हो गए है रजत पतिदार बड़ा स्कोर करने की कोशिश में क्लीन बोल्ड हो गए जोश से पूरी तरह से खुशी मनाते हुए बर्गर लगातार आकरमन जेल रहे थे पर यहाँ पर चूख हुई रजत पतिदार की लाइन को नहीं भाब पाए गेंद सीधा चली गए विकेटों पर बोल्ड हो गए है रजत पतिदार भारत को मिली पहली पहला नुकसान भारत का होता हुआ दक्षिन अफ्रिका को मिली पहली सफलता तो यहाँ पर पहला विकेट गिर चुका है दोस्तों रजत पतिदार हो गए है आउट सोला गेंदों पर 22 रन बना करके रजत पतिदार हुए आउट बोल्ड हो गए अच्छी बल्लिबाजी जरूर कर रहे थे पर मुझे लग रहे है कि शायद जल्द बाजी कर बैठे और इस वक्त ऐसा लग रहे कि शायद संजू सैमसन को प्रोमोट किया गया है जी है दोस्तों संजू सैमसन को नमबर तीन पर भेजा जा रहा है संजू सैमसन नमबर तीन पर आए हैं बल्ले बाजी करने के लिए और अक्सर हमने नंबर 3 पर बल्ले बाजी करते हुए देखा है तो चलिए संजू सैमसन को आज मौका मिला है नंबर 3 पर बल्ले बाजी करने का देखना है आज किस प्रकार का खेल दिखाते हैं संजू सैमसन तो संजू सैम्सन नमबर तीन पर प्रोमोट किये गए है सामना करेंगे आने वाली गेंद का नैथन बर्गर की गेंद बाजी सामने संजू सैम्सन देखना है संजू सैम्सन क्या कोई बड़ी पारी हमें खेल करके आज दिखा पाते है या नहीं तो चली नैथन बर्गर अपने ओवर की आखरी गेंद को डालेंगे सामने रहेंगे नए बल्लेबाद संजू सैंसन अब आपकी जिगा अभी अभी संजू सैंसन ने पांच भी गेंद पर सिंगल ले लिया था और अब स्ट्राइक पर साय सुदर्शन आ चुके हैं तो ओवर की आखरी गेंद का सामना करेंगे साय सुदर्शन पटिदार सुलना गेंदों पर 22 अबना करके क्लीन बोल्ड हो गए थे आखरी गेंद बर्गर की सामने साय सुदर्शन आखरी गेंद और इस गेंद पर देखना है क्या होता है और दी विकेट से नैथन बर्गर आ रहे हैं बाए हाथ के तेज गेंद बाद सामने हैं बाए हाथ के ही बल्ले बाद साय सुदर्शन और इस गेंद से गोई रन नहीं आता हुआ सब्सक्राइब करें अगर आपने पहले से नहीं कर रखा हो तो भारती टीम में आज दो बदलाव हुए हैं पहला बदलाव था राजत पठीदार के रुप में जो रुतराज गायकवाट के स्थान पर खेल रहे हैं दूसरा बदलाव हुआ वाशंगेटन सुन्दर नंबर साथ पर आज आपको दिखेंगे बल्ले बाजी करते हुए और व लिजार्ड विलियम्स आ रहे हैं अपने अगले ओवर के साथ तेज गिंद बाज लिजार्ड विलियम्स अपने तीसरे ओवर को डालेंगे स्ट्राइक पे रहेंगे संजू सैमसन संजू सैमसन करेंगे बल्ले बाजी अगली गेंड इस गेंड को लेकस्टम की लाइन पर धकेला बल्ले बाज ने कोई रन नहीं आता हुआ पांच दश्मल अवेक उवर के बाद भारत 35 एक विकेट के नुकसान पर तो मुकाबला दक्षिनप त्रीका में हो रहा है भारते टीम के पास मौका है सिरीज को अपने नाम करने का अगर इस मुकाबले को भारती टीम जीद जाती है तो दो एक से स्रिंखला अपने नाम कर जाएगी फिर दो टेस्ट मुकाबले होंगे पहला टेस्ट 26 दिसंबर से वहीं दूसरा टेस्ट मुकाबला तीन जनवरी से खेला जाएगा फिर जब भारती टीम वापस से स्वदेश लोटेगी भारत लोटेगी तो फिर अफगानिस्तान के साथ तीन T20 मैचेस खेले जाएगी और उसके बाद इंगलैंड की टीम भारत आएगी जहां पर आपको कई सारे टेस्ट मैचेस देखने को मिलने वाले हैं तो आने वाले समय में कई सारे इंटरनाशनल मैचेस होंगे और उसके बाद मार्च के महिने से ही आईपेल शुरू हो जाएगा क्रिकेट का महापर शुरू हो जाएगा जो कि मैचे आखरी वीक तक चलेगा और उसके बाद दोस्तों वर्ल्ड कप की बारी है जून के महिने में विश्व कप होगा दो हजार चॉबिस का टी ट्वेंटी प्रारूप का तो चलीस बीच हम देख पारें वाइड गेंद बाउंसर डिलिवरी वाइड प्लस चौका मिल चुका है पांच रन फ्री के आते हुए भारत के खाते पर लिजार्ड विल्यम्स की बाउंसर डिलिवरी विकेट कीपर भी नहीं पकड़ पाइज गेंद को नतीजा चार रन के रूप में पाच दश्मलव तीन ओवर पे भारत चालिस एक विकेट के नुकसान पर अगली गेन लिजार्ड विल्यम्स की सामने होंगे संजू सैमसन अगली गेंद आरी है लिजार्ड विल्यम्स की एक सिल्प खिलाडी मौजूद है अपस्टम की गेंद हलके हाथों से इस गेंद को खेला है गेंद गई है सीधा गेंद बाज के ही पास कोई रन नहीं आता हुआ पांच दश्मलव चारवर भारती टीम का स्कोर चालिस एक विकेट के नुकसान पर तो रज़त पटिदार के विकेट के गिरने के बाद देखा जाये तो बल्ले से रन नहीं आये एक चौका आया है वो वाइट के रूप में आया था और अब देखना है बचे दो गेंदों पर इस ओवर पर क्या होगा लिज़ाड विलियम्स अपने ओवर की पांच भी गेंद को डालेंगे सामने रहेंगे संजू सेम्सन पूर्दी विकेट्स आते हुए लिजार्ड विलियम्स आपस्टम की गेन इस गेन को कवर की दिशा पे खेला बल्लेबाज ने एक रन तीजी के साथ पूरा भी किया संजू सैम्सन का दूसरा रन पूरा हुआ है तो संजू सैम्सन को आज प्रोमोट किया गया है नमबर तीन के स्थान पर भीजा गया है देखना है आज क्या संजू के बल्ले से हमें शतक देखने को मिलेगा अगली गेंद अंदरातवी गेंद को कलाई के साथ स्क्वार लेकित दिशा पर मोड़ा साय सुदर्शन ने फिल्डर के पास जैगी गेंद कोई रन नहीं आता हुआ इसे के साथ 6 अवर की सभापती 6 अवर के बाद भारत का स्कोर 41 रन है एक विकेट के नुकसान पर चली अब देखना है भारत की तरप से अगला चौका कौन से बल्ले बाज लगाने वाले हैं संजू सैंसन या फिर साय सुदर्शन और दोस्तों अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्ली से वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब करना मद भूलिएगा तो चली अब एक बार फिट से बर्गर आ रहे हैं अपने अगले ओवर के साथ एक विकेट इन्होंने हासिल किया था पिछले ओवर पे नांद्रे बर्गर की गेंद बाजी पहली गेंद इस गेंद पर मिलेगा सिंगल स्ट्राइक पहाएंगे साय सुदर्शन 6 दर्शमलव एक ओवर का खेल हुआ है और अब भारत का स्कोर है 42 रन एक विकेट के नुकसा इस भी चगली गेंद अंदर आते हुई गेंद इस गेंद को सीधे बले से रोखने की कोशिश पर बले के बाहरी किनारी को छूते हुई गेंद थर्ड मैन की दिशा पर गई है एक रन ले में मिल जाएगा साय सुदर्शन को ऐसे में पहले दो गेंद से दो सिंगल साह है अगली गेंद बाई हाथ के तेज गेंद बाज की तरफ से आती भी लेक स्टम की गेंद उचाल मारती भी गेंद इस गेंद को पॉइंट के दिशा पर खेला संजू सामसन ने एक्स्ट्रा बाउंस मिल रहा है बर्गर को कोई रन इस गेंद से भी नहीं आता हुआ च्छे दशमलव तीन उवर के बाद भारत का स्कोर 43 एक विकेट के नुकसान पर तो रन गती की अगर बात करें तो छे दशमलव छे दो रन प्रती उवर की आउसत से रन बन रहे हैं पिछले अब विकेट थे रज़त पटिदार जो इन्होंने अच्छी बल्लेबाजी दिखाई थी तेज गती के साथ रन बना रहे थे पर 22 के नीजी स्कोर पर नांद्रे बर्गर की ही गेंद पर वो क्लीन बोल्ड हो गए थे बर्गर की पांचवी गेंद सामने अपकी जे ओवर की चौती गेंद सामने है तंजू सैमसन लेकिस्टम की गेंद प्रंट फूट को आगे किया गेंद को हलके हाथों से मेडान के दिशा पे धकेला है और इस गेंद से भी रन नहीं आता हुआ है चेदर्श मलब चार वर पे भारत का स्कोर 43 एक विकेट के नुक्सान पर है सारे और भी मित्र हमारे साथ जुल रहे है सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है लाइक करते रहे और साथ में साथ साथ चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और ये लिजी समीच अगली गेंद बहुत ही बड़ा शॉट संजू सैमसन ने मार दिया है चौका लेक स्टम के बाहर की गेंद उचाल मारती हुई गेंद फाइल लेक के दिशापेस गेंद को मोड़ दिया है चार रन के लिए तो पहला चौका संजू सैमसन के बल्ले से आता हुआ और इसी के साथ भारत का स्कूर बढ़ करके पहुँच चुका अब 47 रनों पर 6.5 उवर पे रन गती अभी 6 के उपर है दोस्तों अगली गेंद बर्गर की आखरी गेंद सामने होंगे संजू सैमसन संजू सैमसन की पास मौका है दोस्तों एक बड़ी पारी खेलने का अगर यहां से शतक लगा जाते हैं तो फिर एक बार फिर से चैन करताओं के सर में दर्द तो जरूर उठेगी तो चली देखना संजू सैमसन क्या अपने दावेदारी को और मजबूत कर पाने में काम्याब होते हैं अगर यहां पे एक अच्छी पारी खेल गए तो जरूर कर जाएंगी क्योंकि इस पिछ पे अच्छे खासे रन बनते हैं तो ऐसे में अगर 80-90-100 रन मना लें तो फिर संजू सैमसन के लिए काफे सही होने वाला है इसी बीच आखरी गेन इस गेन पर सिंगल 7 रन आये हैं इस उवर से 7 उवर के समापती भारत का स्कूर 48 रन एक विकेट के नुकसान पर कई और भी मित्र हमारे साथ जुल रहे हैं उन सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद अपना प्यार यूहीं देते रहीएगा वीडियो पे बने रहीएगा और बाचित के सिलसिले को भी बढ़ाते रहेंगे तो फिलहाल अगर देखें तो पहले वीडियो पे अब तक 384 भाईयों ने अपना प्यार दिया है तो चली अब यहाँ पर ब्यूरान हैड्रिक्स को गेंद बाजी दी जा रही है हैंड्रिक्स की गेंद बाजी बल्ले बाजी पे संजू सैमसन पहली गेंद कोई रन नहीं साथ दश्मलव एक ओवर के बाद भारत का स्कोर 48 रन का है एक विकेट के नुकसान पर दूसरी गेंद होगी हैंड्रिक्स की देखना है इस गेंदों पर क्या होता है हमारे साथ आरचा जी जूड़ गया है मोहन प्रसाद जी है विरेंदर सिंग भाई है गायतरी दास है मनपरीत शर्मा जी जूड़ गया है आयूश गेमिंग वाईटी जूड़ गया है पंकज यादव है रिशी मंडल भी हमारे साथ जूड़ गया है अगली गेन अकलाई के साथ इस गेन को मोड़ा है स्क्वेल लेकि दिशा पर मिलेगा एक रन साथ दशमल अव दोवर भारत उन्चास एक विकेट के नुकसान पर अवनीश टेक जुड़ गया है नंदन बिश्ट जी जुड़ चुके है सबका बहुत बहुत धन्यवाद लगातार जुड़ने के लिए नितिन जी जुड़ चुके है शुकराम भाई है नकुल कुमार विकेश गेमिंग सबका शुकरिया और लाइक को बढ़ाते रहीगा दोस्तों अब तक 246 लाइक्स हुआ है हमारा जो टार्गेट हुआ 500 लाइक्स का है और 500 लाइक्स होती ही आपकी पसंदीदा धुन भी बजाएंगे तो जरूर करें वीडियो को लाइक चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं कैं तो जरूर करें चैनल को भी सब्सक्राइब और इसी बीच बड़ा जटका लग रहा है दोस्तों साइस सुदर्शन हो गए आउट तो साइस सुदर्शन आउट हो गए है पैडो पे लगी गेंद और अंपायर ने उंगली खड़ी करती है हाला कि तुरंथ रिव्यू ले लिया है साइस सुदर्शन ने क्या रिव्यू बचा पाएगा साइस सुदर्शन का विकेड ओन फिल्ड अंपायर ने हाला कि आउट का इशारा किया था अब देखना है कि साहे सुदर्शन इस रिव्यू को रिव्यू से खुद को बचा पाने में काम्याब हो पाते है या नहीं उचली अब देखते हैं यहां पे साहे सुदर्शन का विकेट बच पाता है या नहीं तो चलिए पहले देखते हैं बल्ले के साथ क्या गेंद का हिस्सा लगा जी नहीं नहीं लगा है पर जो गेंद वो काफी उची गई है तो ऐसे में हो सकता है कि हाइट की बज़न से ये बज़ जाए पर अगर अमपायर्स कॉल भी आएगा तो भी आउट करार दे दिये जाएंगे ओ ओ ओ यहाँ पर फस सकते हैं दोस्तों पिचिंग आउट साइड आफ इंपक्ट इन लाइन विकेट अमपायर्स कॉल अपायर्स कॉल था आउट का यानि क्या आउट हो जाएंगे साइ सुदर्शन जिरों ने पहले दो मुकाबलों पे शांदार प्रदिशन किया था आउट हो चुके हैं इस मुकाबले पर मातर दस रन बना करके तो भारत को मिली यहाँ पर भारत को दूसरा नुकसान हो चुका है दूसरा विकेट गिर चुका है साइस सुदर्शन का विकेट गिर चुका है 7.3 ओवर पर भारत का स्कोर 49 रन दो विकेट के नुकसान पर आने वाले बल्लेबाज होंगे भारती कप्तान के एल राहुल सोल गेंदों पर दस रन बना करके हुए है या आउट तो चली अब बढ़ते हैं आगे अब जहां से देख रहा है कि केल राहूल किस प्रकार की पारी हमें दिखाते हैं तो यहां से राज़त पटिदार पहले आउट होने वाले बल्ले बाज थे जिन्होंने सोल गेंदों पर बाईस रन बनाया साई सुदर्शन सोल गेंदों पर दस रन संजू सैमसन और केल राहूल इस वक्त मौजूद है सबी में तुरो का इक बार फिट से स्वागत हैं तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्ली से वीडियो को लाइक कर ले हैं अगर आपने चैनल को सभसक्राइब तो केल राहूल 31 वर्षी हैं अब तक 74 मुकाबल पे 2799 रन है इनके नाम स्ट्राइक रेट अठासी का है और एवरेज पर काफी शांदार है पचास की एवरेज के साथ रन बनाते हैं यानि कि अमूमन हर पारी पर पचास रन बना जाते हैं तो चलिए इस बीच ब्यूरन हैंडिक्स गेंद बाजी पर अपनी पाँचवी गेंद को करेंगे शांदार गेंद बाजी रही इनकी एक गेंद पर एक रन इन्होंने लिया है साथ दश मलव चार वर भारत उन्चास दो विकेट के नुकसान पर अगली गेंद हैं हैंडिक्स की आखरी गेंद सामने होंगे संजूस संसन इस से पहले के ऐल रहूल ने सिंगल लिया था थर्ड मैन के दिशाफ़ गेंद को खेला एक रन के लिए और अब आखरी गेंद खेलने के लिए इस ओवर का आ रहे हैं संजूस संसन 8 वे मोर के अंतिम गेंद होगी हेंडिक्स ने शांदार गेंद बाजी किये 5 गेंदों पे सर्फ 2 रंदे करके एक सफलता प्राप की है हमार साथ 5 है विकेश गेमिंग है सरीता कुमारी जी है तन्वीर आलम है सबका बहुत-बहुत धन्यवाद जोड़ने के लिए अगली गेंद लेकर के आते हुए हेंडिक्स प्राल भारत के दोनों ही सलामी बल्ले बाज आउट हो चुके है वर इस फक्त जिम्मेदारी उठा रहे हैं केल राहूल और इनके साथ है संजू सैमसन तो संजू सैमसन आज नमबर तीन पर आए हैं बल्ले बाजी करने के लिए कर अजूँ है कुछ लिजाड विलियंस आने एक और ओवर के साथ तेज गेंद बाज लिजाड विलियंस अपने चौथ ओवर को करेंगे पहली गेंद हो गई है वाइड लेक्स्टम के बाहर की गेंद हो गई है वाइड स्ट्राइक पहें केल राहूल आठ ओवर पे भारत का स्कूर 51 रन है दो विकेट के नुकसान पर रनगती अभी छे के उपर लगातार जारी है अगली गेंद के साथ आते हैं लेजाड विलियंस लेक्स्टम की हिलाईं थी इस गेंद को खेला स्कूर लेक पे बल्ले बाज केल राहूल ने अब आपके संजू सैम केल राहूल ने सिंगल लिया और अब दो रन केल राहूल का नीजी स्कूर हुआ है संजू सैम्सन स्क्राइक पे आठ दश्मलव एक वर पे भारत बावन दो विकेट के नुकसान पर कि अपको बच्चब साफब आप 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 आपके लग्याश फिटावन जी स्टान पुछली तीसरी गेंड लिजार्ड विलियम्स की सामने होंगे संजू सैम्सरिंग कोई स्लिप नहीं आगे पट कोई ही गेंड कलाई के साथ मोडा स्कॉयर लेक की दिशा पर फिल्डर मौजूद हैं कोई रन लेने का मौका नहीं बल्लेबाच के पास तो इस वक्त केल राहूल और संजू सैम्सरिंग कोशिश करेंगे कि बिना कोई विकेट खोए भारती ठीम एक सधी हुई बल्लेबाजी करे और भारत को जितना हो सके आगे तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे तो इस रिंखला में गर देखा जा तो स्टार खिलाडी की काफी कभी नजर आ रही है यहां पर देखा जाए तो नहीं गेंदबाज में कोई बड़ा स्टार नजर आ रहा है नहीं बल्लेबाजी पर केल राहुल जरूर टीम के साथ है पर फैन फॉलिंग जो है उनकी वो उस्व तरिक की नहीं है जिस तरीके की विराट को ही रोहिच शर्मा जैसे बड़े खिलाडियों की है आठ दशमल अब तीन ओवर हुए है और भारत का इसकोर बावन है दो विकेट के नुकसान पर चौथी के नाई की सोवर की लिजाड विलियम्स की सामने होंगे संजू सैमसन अगली गेन ओप्स्टम की हसके हातों से खेला इस गेन को पॉइंट के दिशा पे गेन गई कोई रन नहीं आठ दश्मलब चार ओवर हुए है भारत बावन दो विकेटों के नुकसान पर अगली गेन होगी ओवर की पाँचवी गेन लिजाड विलियम्स लेकर के आते हुए इस गेन को केल रहुल है स्ट्राइक पे अगली गेन को स्ट्राइल लिके दिशा पे खेला है तेजी के साथ एक रन के लिए भाग पड़े और पूरा भी किया यहाँ पे थोड़ा रिस्की रन था यहाँ पर पूरा किया बल्लेबाजों ने मिल करके आठ दश्मलों पांच ओर का खेल हुए है भारत का स्कोर इस वक्त तेरह पर रन का है दो विकेट के नुकसान पर तो पिछले दे दो वर से कोई बांडरी नहीं आई है सिंगल डबल्स से ही काम चला रहे है बल्लेबाज डबल्स भी नहीं सिंगल सी आए अब तक पिछले ओवर पर हमने देखा सिर्फ दो रना है था और अब तक इस ओवर से तीन ही रना है आखरी गेंद करेंगे लिजाड विलियम्स स्ट्राइक पे केल रहुल अबसास रिशी मंदल जी हैं पूछ रहे है आज कौन से टीम जीतेगी तो बिलकुल जीतेगा भाई जीतेगा इंडिया जीतेगा इंडिया ही जीतेगा तो चली एक और डॉट गेंद तीन ही रन आये हैं इस ओवर से ओवर की समाप्ती नवे ओवर की समाप्ती के बाद भारत का स्कोर है तीरपन रन दो विकेटों के नुकसान पर क्रीज पर मौजूद है संजू सैमसन और केल राहुल केल राहुल ने चार गेंदो पर दो रन वहीं संजू सैमसन ने 18 गेंदो पर अब तक बनाए हैं 10 रन तो दोस्तों अब नया वर्ष आने वाला है अब देखना है नया वर्ष में भारती क्रिकेट की कैसी रहेगी शुरुवात कैसा रहेगा भारत का क्रिकेट अब प्रेजा ब्यूरान हैंडिक्स अपने अगले ओवर के साथ आ रहे हैं नौदश मलव एक ओवर पे भारत का स्कोर तिरपन रन दो विकेट के नुकसान पर आने वाले बलेबाज तिलक वर्मा रिंकु सिंग अपनी पारी की उप्रतिक्षा में हैं दोनों ने पैड अप कर लिया है अले के अगले बलेबाज के रूपें किलक वर्मा ही आएंगे नौदश मलव दो वर्मा है भारत का स्कोर तिरपन रन है दो विकेट के नुकसान पर हैंडिक्स की अगली गेन तीसरी गेन सामने होंगे संजू सैमसन इसके बाद दोस्तों टेस्ट मैच होंगे पहला मुकाबला 26 दिसंबर से शुरू होगा और वहीं दूसरा टेस्ट मुकाबला 3 जनवरी से शुरू होगा अगली गेन्द बिरण हैंडिक्स की ओ यहाँ पर अतिरिक तुछाल आप सिटम के बाहर की गेन्द बिल्कुल चौक गये थे संजू सैमसन इस गेन्द से हलांकि बल्ला अडाने में काम्याब हुए और गेन्द गई है बैकवर्ड पॉइंट पे एक रन मिल जाएगा संजू सैमसन को भारतिये टीम को अब देखा जाए तो रनकती 6 के नीचे पहुँच चुकी है और इसी बीच बड़ा शॉट के एल राहूल ने आखिरकार एक बॉन्डरी दिलाई है शॉट पिस जलिवरी थी लेक स्टम की लाइन पुल किया इस गेन्द को गेन्द तेजी के साथ बैकवर्ड इसक्वैल लेक की दिशा पही गई शानदार चार रन के लिए तो चलिए कुछ खुशी मनाने को तो मिला भारती दर्शक तो दक्षिन अफरीका में 9.4 ओर भारत 58 दो विकेटों के नुकसान पर तो केल राहूल ने पहला चौका जड़ा है अपना आज का इन्होंने 5 गेंदों पर बना लिए हैं वहीं दूसरी चोर पे खड़े हैं संजू सैंसंग जिन्होंने अब तक 21 गेंदों पर बना हैं 11 नौद अश्मलव चार ओर पे भारत का इसकोर 58 अगली गेंद ओर की पांच वी गेंद हैंडिक्स की सामने हैं केल राहूल आपस्टम की गेंद बैक फूट पे जाते हैं इस गेंद को हलकी हाथ से डिफेंड किया है कोई रन नहीं आता हूँ इस गेंद से और मुझे लग रहाब पांच रन आ चुके हैं इस ओवर से बाकी आखरी गेंद को भी डिफेंड ही करते नजर आएंगी केल राहूल 9.5 वर भारत 58 दो विकेट के नुकसान पर आखरी गेंद हैंडरिक्स की सामने केल राहूल वरके अगली गेंद आ रही है और इस गेंद से रन नहीं आएगा जिनी सिंगल मिल चुका है आकरी गेंद पर सिंगल लिया बल्लेबाज ने गेंद को फाइनलेक की दिशा पर खेला था एक आसान सिंगल के लिए केल राहूल ने स्ट्राइक अपने पास बनाए रखेंगे दस ओवर हुए समाप लगवक छेकी रन गती के साथ रन बन रहा है 69 रन बने हैं दस ओवरों पे दो विकेट का नुकसान हुआ है भारती टीम को दोनों ही सलामी बलेबाज आउट हो गया रजट पटिदार ने सोला गेंदो पर बाइस रन तो वहीं साइच सुधर्शन ने सोला गेंदो पर दस रन मनाय थे पिलाल संजू सैंपसन और केल राहूल क्रीस पे मौझूद है आने वाले बलेबाज की सूची पे अगर नजर डालें तो आने वाले बलेबाज होंगे और मुकेश कुमार और अब देखना है अगले ओवर अगली छोर से कौन से गेंदबाज आ रहे हैं क्या लिजाड विलियम्स आएंगे जी हाँ लिजाड विलियम्स अपने अगले ओवर के साथ आ रहे हैं अब देखना है नए बल्ले के साथ क्या कुछ होता है तो चलिए पहला पावर प्ले समाप्ट हुआ है दस ओवर पे भारत का इसकोर 69 रन है दो विकेट के नुकसान पर और अब तीन खिलाडियों को मौका मिलेगा तीस गज दायरे के बाहर रहने का पंदर ओवर तक तीन खिलाडी बाहर रह सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं यारवे ओवर की पहली गेंद पर पहली गेंद और इस गेंद को केल रहुल ने कवर की दिशा पर खेला हलागी फिल्डर वहां मौझूद है और यहाँ पर कोई रन लेने का मौका उस फिल्डर ने नहीं दिया केल रहुल को कोई रन नहीं आता हुआ इस गेंद से दूसरी गेंद विल्यम्स की सामने केल रहुल और यह लिजा अंदर आती हुई गेंद पैड़ो पे लगी है शी नहीं यहाँ पर पैड़ो पे लिगेंद नहीं लगी है बल्ले से गेंद लगी है पर एक रन जरुड मिल जाएगा केल रहुल को अब स्ट्राइक स्वाप दी होनोंने वापस से संजू सैमसन के ही पास दस दश्मलव दो और हुए हैं भारत साथ रन पर है दो विकेट के नुकसान पर विलियम्स की तीसरी गेंद सामने संजू सैमसन अगले गेंद तीसरी गेंद संजू सैमसन की बल्ले बाजी विलियम्स की गेंद बाजी आपस्टम की लाइन उच्छाल मारती हुए गेंद जाने दिया इस गेंद को संजू सैमसन ने किसी तरकी छेड़ खानी नहीं की है गेंद के साथ एक और डॉट गेंद आता हुआ अब तक तीन गेंदों पर सोवर पर आहें एक राण दस दश्मलव तीन ओवर के बाद भारत साथ दो विकेट के नुकसान पर पांचवी गेंद विलियम्स की सामने के एल राहुल रंगती फिलाल पांचव दश्मलव छेतीन की चल रही है आकरी गेंद आने वाली है लिजाड विलियम्स की सामने होंगे के एल राहुल अब तक मातर दो रन आया है इस वर से आया है । वाल इस वाल उल तो चलिए आखरी गेंद से भी कोई रण नहीं, ग्यार ओवर की समापती भारत 61-2 विकेट के नुकसान पर उपिलाल अच्छी गेंदबाजी देखने को मिल रही है तो अब टेस्ट मुकाबले होने वाले हैं, जहाँ पर आपको सभी बड़े नाम देखने को मिलेंगे रोहित शर्मा दिख जाएंगे, विराट कोहली दिख जाएंगे और कौन कौन से दिखेंगे, जस्परित बुम्रा भी दिख जाएंगे दोस्तों मौम्मद सिराज, जस्परित बुम्रा, मुकेश कुमार, रवींद्र जडेजा दिखेंगे केल, राहुल, आयर, यशिश्वी, जैसवाल, विराट कोली, शुबमन गेल, रूतराज, गायकवार भी दिखेंगे इशान किशन भी स्कॉर्ट का हिस्सा थे पर पता नहीं उन्होंने क्यों अपना नाम वापस ले लिया उनके स्थान पर केस भरत को शामिल किया गया है अभी भी शान किशन का नाम वन डे मैच में होना चाहिए दोस्तों आप देख पा रहें यहाँ पर ओपनर्स बिल्कुल नहीं है, ऐसे में शान किशन जिनों ओपनी करना कापी पसंद है उनको जरूर खिलाना चाहिए था इस सिरीज में, पर भारती चैन करता, भारती टीम मैनेजमेंट क्या करती है सचमच समझ के काफी परे है तो फिलहाल आज वीवर्शिप इतनी जादा डाउन है, इतनी जादा डाउन है कि जितने भी मित्र हमारे बिना बॉट वाले हैं, वो तो बिल्कुल कुछ कर ही नहीं पा रहे है बॉट वाले तो पूरे वाचिंग ला रहे है इसे भी अगली गेंट बहुत शान्दा शॉट, कवर ड्राइव लगा दी है, संजू सैमसन ने चौका मिलेगा बहुत ही बेहतरीन चौका संजू सैमसन के बल्ले साता हुआ आगे पटकुई गेंटी, बल्ले का मुझ खोला गेंट को खेल दिया कवर की तरफ इसे पहले ओफिल्डर ने कोशिश भी की थी पर अपसोस की बात नहीं बचा पाई इस चौकी को तो काफी समय के बाद एक चौका आया है ग्यार अदश मलव दोवर होए भारत का स्कोर 67 दो विकेट के नुकसान पर संजू सैमसन और इस गेंट पर सिंगल तो ये अच्छी सोच से एक गेंट पर बॉंडरी लगा ये दूसरी गेंट पर सिंगल लेकर के बागी अपने साथी को खेलने का मौका दीजिए तो केल राहूल अब स्ट्राइक पर है 24 गेंट पर 19 रवनों की साजिदारी इस वक्त संजू सैमसन और केल राहूल के बीच बनती हुई नजर आई है तो यहाँ पर कोशिश करेंगे कम से कम एक उसके शतकी साजिदारी दोनों ही खेलाडी आपस में बनाए रन गती अभी भी अच्छा चल रहा है दोस्तों 6 के आसपास का रन रेट है अगली गेंट हैंडिक्स की सामने के लर राहूल ओर की चौती गेंट आ रही है अब तक कोई सिलिप नहीं लगा के रखा है इस गेंदबाज के लिए बायात के थे इस गेंदबाज हैंडिक्स आपस्रम की गेंद फ्रेंट फूट को आगे करके इस गेंद को खेला पॉइंट के दिशा पे हलाकि फिल्डर वहाँ पे मौजूद है डेविड मिलर ने इस गेंद को पकड़ा है और उन्होंने कोई रन लेने का मौका नहीं दिया केल रहुल को 11.4 ओवर भारत 68 दो विकेट के नुकसान पे हैंडिक्स की पाँचवी गेंद सामने होंगे केल रहुल हमारे साथ पंकज भाई जोड़ चुके हैं दानिश खान है जवाहर लाल शर्मा जी है पुषपांजली जी जुड़ गई है सवरूप पात्रा है क्रिस्टल है पंकज जी है माही है सागारिका महापात्रा भी हमारे साथ जुड़ गई है वेलकम सागारी का आपका स्वागत है और जितने मित्रों ने अब तक वीडियो को लाइक करके चानल को सब्सक्राइब नहीं किया सभी से एक अनुरोध रहती है कि आप लोग वीडियो को जरूर लाइक करें आपका नाम तो चलिए इस वक्त इस ओवर की समापती होती भी साथ रना है हें हेंडिक्स के ओवर से बार और बीद का हैं और भारत का स्कूर 68 रन है दो विकेट के नुकसान पर हमारे साथ एस सहारा जी भी जुड़ चुके हैं हमारे साथ अबदुर्रह्मान अंसारी जी जुड़ के हैं नेहा जी हैं कवीता जी हैं एफफ फ्रिंस गेमी हैं सागरिका जी तो जुड़ी ही हुई हैं साथ में जोकर भी आ चुके हैं जोना आ चुके हैं पंकज भाई आ चुके हैं तो चलिए अब बढ़ते हैं तेरह में उवर की तरफ देखना है अब यहां से किस प्रकार से खेल को आगे बढ़ाते हैं दोनों ही बलेबाज संजु सामसन स्ट्राइक पे अब गेंदबाजी पे देखना है किस गेंदबाज को गेंद थमाते कप्तान एडन मारक रांग पेजेन आचुके हैं, छेयर लेस आचुके हैं जब्बार भाई हमारे साथ हमेशा की तरह अवी भी जुदे हुए हैं नेहा है, जब्बार भाई है, पल्लपी बोरा है, अब्दुर्रहमान अंसारी जी जुड़ गए है, सत्यमान जी महतो जी जुड़ है सब का बहुत बहुत शुक्रिया तो चली इस पीच लिजार्ड विलियमस एक और ओवर के साथ आ रहे हैं लगातार इनसे गेंदबाजी कराई जारी अपने छटे ओवर के साथ आ रहे हैं पहली गेंद सिंगल लिया संजू सैम्टन ने स्ट्राइक पे केल राहूल तो हमारे एक मितर कह रहे थे कि जल्दी चौका लगाओ अब्दुर रह्मान अंसारी जी ने चौकी की मांग की है देखना है उन्हें चौका मिल पाता है बहुत बहुत धन्यवाद आपका होसला अफ्जाई के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो चलिए लिजाड विलियम्स अपने दूसरी गेंद को डालेंगे सामने रहेंगे के एल रहुल हमारे साथ पल्लबी बोरा जी बिलकुल इसमें धन्यवाद की तो कोई बात ही नहीं है आप हमारे मित्र हैं हमारे सब्सक्राइबर्स हैं और आप लोगों ने हमें एक मिलियन तक पहुँचाया है उसकी तो पार्टी देनी पड़े और ये लिजे अमरत कोली साहब जुड़ चुके हैं वेलकम अमरत भाई आपका स्वागत है पंकज भाई गुरपाल जी सबका बहुत भुत धन्यवाद मकबूल अंसारी सबका धन्यवाद बढ़ी पारी खेलने की कोशिश करेंगे तो ऐसे में कोई भी देखा जाए तो धीला शॉट नहीं लगाएंगी जब तक ये अपना अर्दशा तक पूरा नहीं कर लेते हैं तो तीसरी गेन पे सिंगल 12.3 ओवर का खेल हुआ है और भारत का स्कोर 70 रंका है विकेट के नुकसान पर अगली गेन विलियम्स की आगे पटकी ही गेन हलके हातों से इस गेन को मिडॉन की दिशा पे धकेला बल्ले बाद संजू सैंसन नहीं हलकि मिडॉन पे फिल्लर है ऐसे में डॉट रन आता हुआ इस गेन से 12.4 और भारत का स्कोर 70 रंगती है 5.5 तीन की तो शेकर सिंग का रहें कि 350 का स्कोर बन जाएगा पर अगर ऐसी बल्ले बाजी धीमी बल्ले बाजी होगी तो मुझे नहीं लगता उतना जाएगा स्कोर आले कि पिच दोस्तों बल्ले बाजी के लिए उतनी बुरी नहीं है जितनी बुरी इस वक्त रंगती के चल रहे है बस भारती टीम के साथ ये हुआ है कि दोनों ही सलामी बल्ले बाज आउट होगे है जिस कारण से यहाँ पर ये दोनों ही खिलाली थोड़े ज़्यादा सुरक्षात्मक तरीके से बल्ले बाजी कर रहे है तीन रन आये हैं अब तक के पहली पाँच गिंदों से देखना है आखरी गेंद पर क्या कोई बड़ा शॉट आएगा लिजाड विलियम्स अपने उवर के अंतिम गेन को करते हुए सामने है के लराहुल तो मुहमद शमी अब तक टेस्ट स्कॉर्ट का हिस्सा नहीं बन पाए वो भी किसी इंजरी से उबर रहे है तो देखना है क्या वो दूसरे टेस्ट मैच में भारत के साथ जुल पाते है नि उनके स्थान पर मुकेश कुमार ही आज आपको खेलते वे नजर आ सकते हैं तो चली अगली गेन लिजाड विल्यम्स की आखरी गेन सामने केल रहुल और इस गेन से वे रन नहीं आता हुआ आगे पटकुई गेन थी कोई रन नहीं और इसी के साथ ओर की समापती मातर तीन रन आईस ओर से तेर ओर के बाद भारत 71 दो विकेट के नुकसान पर तो दानेश भाई भी हमारे साथ हैं गूर्पाल सांधू जी है ताली दाश जी है विनित कुमार है अब्दूर फारुक साहब है उनका कहाना के 300 प्लस होना चाहिए ताली भाई का कहाना 300 होना चाहिए विकेश गेमिंग कहाना है 255 स्कोर होना सकता है पंकज परागी जी कहने 300 रण बन सकता है भारत का स्कोर मनिशा जी का कहना है 300 तो चली कई सारे में तर 300 या फिर 300 के उपर का स्कोर बता रहे हैं पर देखते हैं क्या होगा ये दो बल्लेबाज अगर शतक किये साजिदारी कर लें तो फिर शायद भारत तीन सो पार जरूर पहुचेगा वरना 260-270 रन तो कम से कम बनेंगे गंशाम गुपता तो 350 प्लस करें वीर सिंह करें तो 250 रन बनेंगे रामदेव भाई करें 400 रन तो नहीं बनेंगे रामदेव भाई मिश्टर ठाकूर कहाने 305, मुहमद अजर भाई कहाने 292, पंकज भाई कहाने 300 रन बनेंगे हर जोट साप कहाने 300 रन बनेंगे, गुरुदे भाई कहाने 260-70 रन बनेंगे तो चली अब गेंद बाजी पे एक बार फिट से हैंडिक्स आहल हैंडिक्स लगातार गेंद बाजी कर रहे हैं अब तक तीन दश्मलव एक वर की गेंद बाजी पर उन्होंने 16 रन दे करके एक सफलता प्राप्त की है अगली गेंद वर की दूसरी गेंद होगी 14 वर चल रहा है सामने होंगे केल रहुल 35 गेंदों पर 23 रनों की साज़ेदारी इस वक्त इन दोनों ही बल्ले बाजों की बीच केल रहुल सामना करते हैं वगली गेंद का बाहात के तेज गेंद बाज आपस्टम के बाहर की अंदर आती हुई गेंद बैक फूट प्याकर के इस गेंद को रोका है बल्ले बाजनेक और डॉट गेंद के लिए 13 दश्मलव दो वर हुए भारत का स्कोर 72 रन दो विकेट के नुकसान पर अगली गेंद लेकर के आते हुए हैंडिक्स उस गेंद को खेला है पॉइंड के छेतर पर फिल्डर माजूद मिलेगा सिंगल 13 दश्मलव दीन वर भारत का स्कोर 73 रन दो विकेटों के नुकसान पर हैंडिक्स की चौथी गेंद सामने होंगे संजू सैम्सन वर की अगली गेंद इस गेंद को सीधे बल्ले से खेलते हुए बल्ले वाज संजू सैम्सन डॉट गेंद आता हुए इस गेंद से भी 13 दश्मलव दीन वर भारती टीम का स्कोर 73 रन दो विकेटों के नुकसान पर तो आज वाशिंगेटन सुन्दर को मौका मिला है तो उस तो खेलने का अंदर बाहर होते रहते हैं चोट से काफी ज़्यादा देखा जाए तो परिशानी में रहते हैं अब देख रहा है अभी मौके मिले हैं मौके पर क्या प्रोशन करते हैं पर इसे बीच अगली गेंद पर बहुत ही शानदार शॉट संजू सैमसन ने लॉंग ओन पर शानदार स्टोक लगाया है गेंद तेजी के साथ बॉंडरी रेखा की तरफ बढ़ रही है फिल्डर दे टाइम मारी है पर नहीं पकड़ पाएंगे गेंद को मिल गया चौका शानदार चौका संजू सैमसन के बल्ले साता हुआ अगली गेंद वर की आखरी गेंद होने वाली है हैंडिक्स की तरफ से सामने हैं संजू सैमसन भारत पर नाम दक्षिन अफ्रिका के बीचे तीसरा एक दिवसी मुकाबला जो तैख करेगा कौन बनेगा इस सिरीज का विजिता आखरी गेंद और इस गेंद से कोई रन नहीं आएगा अच्छी गेंद थी इस गेंद को खेला है कवर के छेतर पर बड़ी अफिल्डिंग हुई है वहाँ पे खड़े फिल्डर ने डाइव मारते विस गेंद को रोक लिया है कोई रन नहीं आता हुआ चौदवर की सबापती के बाद भारत सततर दो विकेट के नुकसान पर तो अब यहां से देख रहा है भारती टीम क्या अपने इस रन बराने की गती को बढ़ाएंगे या फिर इसी गती के साथ रन बनता रहेगा तो चलिए आपको पूरा स्कूर कार्ड इस बीच दिखा देते हैं दोस्तों और बताते हैं आपको किस-किस खिलाडियों ने अब तक क्या स्कूर किये है भारत बनाम दक्षिन अफरीका के बीच यह मुकाबला चलता हुआ साउथ अफरीका ने यहाँ पर चुनी है पहले गेंद बाजी सभी मित्रों से एक निवेदन रहेगी कि आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करें और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तो रजत पटिदार और साई सुदर्शन ने मिलकर की थी पारी के शुरुआ थालें की दोनों ही सलामी बले बाज सस्ते में ही आउट हो गए और खास करके साई सुदर्शन जो की लगातार अच्छी पारी यां खेल रहे थे आज सस्ते में वह आउट हो गए तो चलिए एक बार जल्ली से देख लेते हैं किस-किस खिलाडियों ने क्या कुछ किया है अब तक साई सुदर्शन LBW हुए इन्हें आउट किया था हेंडिक्स ने उन्होंने 16 गेंदो पर 10 रन बनाए सन्जू सैंसन को अज नंबर 3 पर भेजा गया उन्होंने 33 गेंदो पर 26 रन बनाए वहीं केल राहूल बले बाजी कर रहे हैं 19 गेंदो पर 9 रन बना करके वहीं आने वाले बले बाज है तिलक वर्मा, रिंकु सिंग और वाशिंगटन सुंदर के साथ अक्षर पटेल और वहीं गेंदबाजी के अगर बात करें तो दक्षिन अफरीका की तरब से अब तक से गेंदबाजी करने के यहाँ पर किशव महराज को बुलाये जाएगा तो थोड़ी देर में अब 15 में ओवर की शुरुबात होगी तीसरा वंडे पारल में चलता हुआ स्ट्राइक पे है केल रहूल गेंदबाजी पर देखना है कौन से गेंदबाज आ रहे हैं प्ंकज परागी जी है गणशाम गुपता हमारे साथ जुड़े हुए है सबका बहुत भशत धन्यवाद लाइक को बढ़ाते रहीगा दोस्तों फिलहाल 439 लोगों ने वीडियो को लाइक किया है एक वीडियो पे वहीं दूसरी वीडियो पे देखा जाए तो 462 लोगों ने लाइक कर दिया है तो दूसरी वीडियो पे हम लोग काफी करीब आ चुके हैं 500 लाइक से सभी मिंतरों से रिक्वेस्ट अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है और उनकी पहली गेंद, इस गेंद को स्कौयर ले के दिशा पर खेला है बल्ले बाजने, कोई रन नहीं मिलता रॉआ वियान मुलेर की गेंद बाजी सामने है केल राहूल अगली गेंद मिडल स्टम की गेंद पे इस गेंद को रखने की कोशिश में बल्ले बाज हाले की गेंद बाजी इस गेंद को असानी के साथ रोका है केल राहूल ने तो 47 की स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर रहे है केल राहूल अब तक 21 गेंदों पर 10 रन पर है वहीं संजू सैंसन 78 की स्ट्राइक रेट से कर रहे हैं बल्लेबाजी 33 गेंदों पर 26 पर है अगली गेंद ले करके चले वयान मुल्डेर सामने होंगे केल राहूल तीन-चार खिलाडी जो कि अब तीसगाज दायरे के बाहर हो चुके हैं जिन में से दो खिलाडी एक थर्ड बैन एक फाइन लेग दूसरा लॉंग लेग और ऑफसाइड पे दूसरा बैकवर्ड पॉइंट पे डाल के रखा है कप्तान एडन मार्करब ने यानि कि बाउंसर डेलिवरी शायद आ सकते है मुल्डेर की तरप से चौथी गेन मुल्डेर की सामने होंगे केल राहूल 14.3 वर पे भारत का स्कोर 77 रन है दो विकेट के नुकसान पर तो दानिश भाई जी हैं 50 वर का मैच है चेला राम जी यहाँ पे वन्डे मैच चल रहा है चौथी गेन लेकर के मुल्डेर सामने के एल राहूल अंदराती वी गेन पज़ किया इस गेन को पॉइंट के दिशा पे डीपेक तेजी के साथ गेन जाती वी एक रन लेने का मौका मिलेगा बल्लेबाच को 14.4 वर हुए हैं भारत का स्कूर 78 रन है दो विकेट के नुकसान पे सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है लाइक करते रहें और साथी साथ चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगली गेन थर्ड मैन की दिशाप इस गेन को खेलते हुए बल्लेबाच मिलेगा सिंगल 14.5 वर भारत उन्यासी दो विकेटों के नुकसान पर 15 वाँवर चल रहा है भारती टीम का स्कूर 89 दो विकेट के नुकसान पर मुल्डेर अपने आखरी गेंद को डालते हुए सामने रहेंगे केल रहुल और इस वीच आखरी गेंद लेकरके आते हुए मुल्डेर आपस्रम की लाइन फ्रेंट फूट को आगे करते हुए इस गेंद को डीप एक्स्ट्रा कवर पे खेला है बल्लेबाच ने पर फिल्डर मौजूद मिलेगा एक रन और इसके साथ इस ओवर से बने तीन रन पंदर ओवर के बाद भारत असी रन दो विकेट के नुकसान पर अब ऐसा लग रहा है कि स्पिन गेंद बाजी कराने वाले जिया दोस्तों केशव महराज को बुला लिया जा रहा है गेंद बाजी करने के लिए तो काफी समय से लगातार तेज गेंद बाजी ही कराई जा रही थी पर अब केशव महराज को बुलाए गया है केशव महराज अपने पहला ओवर करेंगे तो लवे ओवर पे इन्हें बुलाए गया है हमारे साथ कई सारे में तरे जुल रहे हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया तो चली अगली गेन केशोब महाराज की सामने केल रहो लो बायात कुस्पिन गेन बाज है पहली गेन फ्लाइटे डिलिवरी आगे पटकी भी गेन बिल्कुल टांगों पे डाली गई गेन इस गेन को एक्स्ट्रा कवर पे खेला है डीप एक्स्ट्रा कवर से फिल्डर ने इस गेन को रोक लिया है एक रन मिलता हुआ केल रहूल को और अब स्ट्राइप पे संजू सैमसन आ जाएंगे अगली गेन्द इस गेन्द को सीधे बल्ले से रोकते हुए बल्ले बाद संजू सैमसन 15 दश्माल अग दो वर पे भारत 81 दो विकेट के नुक्सान पर सर 500 प्लस लाइक हो गया ओहो क्या बात है बताने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया पल्ले भी बोरा तो इसी बात पे बजाजते हैं आपकी पसंदीदा धुन 500 लाइक्स देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों तो बहुत बहुत धन्यवाद आप तमाम मित्रों का 500 से ज़्यादा लाइक्स देने के लिए तो चलिए अब अगली गेंद लेकर के आएंगे केशव महराज सामने होंगे संजू सैमसन यहाँ पर केल रहुने सिंगल लिया था और अब तक इस वर से तीन रन आया है और की अगली गेंद और की पाँचवी गेंद होने वाली है संजू सैमसन बल्ले बाजी पर 36 गेंदों पर 28 पर है आज इन्यार दर्शतक बनाना पड़ेगा गेंद बाजी पर हैं केशव महराज महराज अपने अगली गेंद को करते हुए अगली गेंद को खेला मिड आफ की दिशा पर मिलेगा सिंगल और इसी के साथ ओवर किसम आपती हो चुकी है इस ओवर से बने हैं चार रन सोल ओवर के बाद भारत का स्कोर 84 रन है दोवी केट के नुकसान पर अब तक देखा जाए तो डिसेंट रन रेट चल रहा है अगली गेंद केशव महराज के बाद अब देखना है कौन करने वाला है मुल्डे कर रहे हैं गेंद बाजी एक बार फिट से आएंगे मुल्डे तो चलिए मुल्डे की पहली गेंद और पहली गेंद से कोई रन नहीं आता हूँ इस गेंद को कवर की दिशा पर खेला था बल्ले बाजी ने हाले की फिल्डर महाँ पर मौजूद है रन लेने का मौकर नहीं मिल पाया और की अगली गेंद इस गेंद को कलाय के साथ मोट दिया इसक्वार लेक की दिशा पर संजू सैमसन ने एक रन मिल जाएगा और 16 दश्मलब दोवर के बाद अब भारत का स्कोर 85 रन का हो चुका है दो विकेट के नुक्सान पर मौलेर की तीसरी गेंद आने वाली है केल रहुल स्ट्राइक पर है तो दोनों ही बल्ले बाज अच्छी कोशिश कर रहे है साथी दारी को बढ़ाने का पर इस बीच एक बड़ा शॉट आ रहा है दोस्तों इस गेंद को खेल दिया है केल रहुल ने लॉफ्टेट शॉट गेंद गई है लोंगाउन के दिशा पे काफी उपर गेंद है क्या गेंद जाएगी सीमा रेखा के बाहर ठीक बॉंडी रेखा के अंदर टपकाई है शानदार चौका केल रहुल के बल्ले साता हुआ तो बहुत समय के बाद एक शानदार चौका देखने को मिला है आकरमक शॉट था काफी देर तक गेंद हवा पे थी और ऐसा लगा कि हम एक छक्का देखने वाले हैं पर गेंद सीमा रेखा से पहले जाकर के गिरी सुरक्षित रह बल्लेबाज और गेंद चारन के लिए भी चली गई सुल्लद अश्मल अब तीन ओवर भारत नवासी दो विकेटों के नुकसान पर पाच्वी गेंद मुल्डेर की सामने रहेंगे संजू संचन अभी सिंगल ले लिया है केल रहुल ने तो ये बड़िया सोच रहती दोस्तों एक बड़ा शॉट लगाने के बाद अगर आप सिंगल के लिए जाते हैं तो ऐसे में स्ट्राइक भी रोटेट होता है और जो गेंद बाज है उस पर जो बना दबाव है वो भी बना रहता है इस बीच अगली गेंद इस गेंद पर मिलेगा सिंगल केल रहुल और संजू संसन के बीच अब जो साजितारी है वो बढ़ करके दस आपके 42 रन की हो चुकी है आकरी इन इस ओवर की मुल्डेड लेकर के आते हुए सामने रहेंगे केल रहुल तो दोस्तों इसके बाद टेस्ट मैचेस होने हैं दो टेस्ट मुकाबले होंगे जिसमें आपको सभी पुराने स्टार जो भारत के बड़े खिलाडी है वो आपको वापस से खेलते हैं नजर आ जाएंगे तो चली अब एक और ओवर की समापती अच्छा और अब भारत के लिए सात रना हैं इस ओवर से 17 ओवर बीद गये भारती टीम का स्कोर इक्यानबे दो विकेट के नुकसान पर तो चली अब अगले ओवर पे एक बार फिर से में केशव महराज दिखेंगे अपना दूसरा ओवर करते हुए 17 ओवर पे भारत का स्कोर इक्यानबे रन है दो विकेटो के नुकसान पर तो स्पिन गेंद बाजी को अच्छी तरीके से खेलते हैं केल रहा हूँ और संजू समसन भी एक शांदार खिलाडी है स्पिन गेंद बाजी के देखना है बचे गेंदो को किस परकार से खेलते हैं अगली गेंद और यहाँ पर कदमों का इस्तमाल क्रीज से काफी आगे गैसे संजू समसन पिछली गेंद वो खेलने के लिए हलकी दो ही रन मिल पाया पर आकरमक शाट के लिए जरूर आगे बढ़े थे तो धीरे धीरे सेट होने के बाद दोनों बल्लेबाज अब थोड़े लॉफ्टेर शाट थोड़े रिस्की शाट लगाते वे दिख रहे हैं अगली गेंद केशव महराज की तीसरी गेंद सामने के ल रहुल अगली गेंद सीजडे बल्लेस गेंद को सम्मान जीत दिया केल रहुल ने 17.3 ओवर हुए हैं भारत बेरान बेरन पर दो विकेटों के नुकसान पर अगली गेंद इस गेंद को खेला है शाट थर्ड मैन के दिशा पर मिलेगा सिंगल अगली गेंद लेकर के आ रहे हैं गेंद बाज केशोब महराज आपस्टम की गेंद खेला इस गेंद को कवर पे और बिल्कुल चलते चलते सिंगल पूरा किया फिल्डर काफी डीप पे थे और इसमें एक आसान सिंगल लेते हुए दिखे भारती की लाड़ी गेंद अगली गेंद अब इस गेंद पे सिंगल तो चार रना है इस ओवर से अठार ओवर की समापती भारत का स्कूर पंचानबे रन दो विकेट के नुकसान पर तो चली अब देखना है उनीस में और पे कौनसे गेंद बाज आ रहेंगे इंद बाजी करने के लिए मुल्डेर कर रहे हैं और की अगला ओवर अठारा दश्मालव एक ओवर हुए है भारत का स्कूर 96 रन का है दो विकेटो के नुकसान पर तो आज भारती टीम ने दो बदलाव किये हैं अपनी एकादश पर अपनी प्लेइंग 11 पर उपर से रूतराज गायखवार्ट को नहीं लिया गया उनके स्थान पर रज़त पटिदार आए और वहीं कुल्दी पी यारव को भी आज आराम दिया गया है और उनके स्थान पर वाशिंगेटन सुन्दर को शामिल किया गया है तो चली अब अगली गेंद लेकर के आते हुए मुल्डर बल्ले बाजी पे संजू सैंसन फ्रंट फूट पर आ करके इस गेंद को सीधे बल्ले से खेला है कोई रन लेने का मौका नहीं मिलेगा अठारा दशमल अब दो वर बीट गए और भारत का स्कोर इस वक्त 96 रन है दो विकेट के नुकसान पर तो देखा जातों सिर्फ 4 रन दूर है भारती टीम 100 रन से तो स्लो खेल चल रहा है पर देखा जाये तो बीच-बीच में चौके लग रहे है और एक और चौका लग चुका है इस बार संजू सैमसन ने उच्छाल मारती भी गेंद को पुल कर दिया है गेंद तेजी के साथ स्कोर लेकर दिशा पर जाती भी चार रन के लिए शानदार चौका संजू सैमसन के बल्लिस आता हुआ अठारा दशमलव तीन उवर पे भारत एक सो रन दो विकेट के नुकसान पर तो सो रन हो गए है पूरे और उसके साथ साजेदारी भी यहाँ पर देखा जाए तो अच्छी खासी हो गए ही दोस्तों 51 रन की साजेदारी भी इन दोनों ही खिलाडियों के बीच बन चुकी है यहां बिल्कुल धुन बसते रहेगा बस आप लोगों का प्यार मिलता रहेगा तो धुन भी बसता रहेगा अगली गेंद लिग स्टम की लाइन इस गेंद को फाइनल लेक की दिशापे धकेला संजू सैमसन ने सिंगल के लिए अठारा दश्मल अब चार ओवर हो गए है और भारत का स्कोर 101 रन का है दो विकेट के नुकसान पर तो जली अगली गेंद मुल्डेर की सामने केल राहुल ओ हो हो यहाँ पर दोस्तों आउट हो जाएंगे केल राहुल जी हाँ फुलकदे के कोशिश थे एक आसान सा कैस दे बैठे विकेट कीपर को और भारती कप्तान 22 रन के नीजी स्कोर पर हो गए है कैच आउट बड़ा जटका लगता हुआ भारत को तीसरा नुकसान हुआ है केल राहुल के रूप में पैथिस गेंदो पर 22 रन बना करके केल राहुल हो गए है आउट तो इस वक्त दोस्तों भारी जटका लग चुका है केल राहुल आउट हो गए है संजू सैमसन हाना की अभी भी बने हुए है आने वाले बल्ले बाज होंगे तिलक वर्मा तो देखना तिलक वर्मा कैसा खेल दिखाते हैं थोड़े आकरमक हैं तिलक वर्मा देखा जातों और इसमें शायद उनके बल्ले से लगातार अच्छे शाट समय लगते हुए दिख सकते हैं तो पचास रन की साज़ेदारी थी टूट चुकी है मुल्डेर ने यहाँ बर सफलता दिलाई है दक्चिन अफरीका टीम को अठारा दश्मेलो पांच वर्मा हुए हैं और भारत का स्कोर 101 रन है तीन विकेट के नुकसान तर मुल्डेर की गेंद बाजी ओवर की आखरी गेंद डालेंगे सामने होंगे तिलाख वर्मा तो चलिए उनीस में ओर की समापती इस गेंद पर सिंगल लेकर के तिलाख वर्मा ने स्ट्राइक अपने पास बनाए रखा है उनीस ओर की समापती के बाद भारत 102 रन तीन विकेट के नुकसान पर तो चलिए अब देखना अगला ओवर के से सौपते हैं दक्षन अफरिकी कप्तान एडन मार करम बीसमावर और शायद केशोब महराज ही आएंगे अगले ओवर के साथ तो सभी मित्रों से रिक्विस्ट रही की दोस्तों कि आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करके चानल को सब्सक्राइब करनें अगर आपने अब तक नहीं किया है तो पुचली केशोब महराज की अगली गेंद सामने रहेंगे तिलक वर्मा पहली गेंद से कोई रन नहीं आया और दूसरी गेंद को भी डिफेंड किया प्रेंट फूट प्याकर के बाया हाथ के बल्लेबाज तिलक वर्मा ने पुनीज दश्मलव दो ओर पे भारत एक सो दो तीन विकेट के नुकसान पर अगली गेंद ओर की तीसरी गेंद केशोब महराज डालते हुए सामने है तिलक वर्मा और येलजे इस गेंद से भी कोई इनको मोड़ा है बैकवार्ड स्कॉयर लेक के दिशापे आले कि फिल्डर वहां मौजूद है और रन के लिए नहीं गया बल्लेबाज तिलक वर्मा पांच गेंदो पर एक रन पर तिलक वर्मा है वहीं 46 गेंदो पर 38 पर संजू सैमसन है और की अगली गेंद फ्रेंट फूट पर आखर के इस गेंद को रोका बल्लेबाज ने कोई रन नहीं 19 दश्मलों पांच और पर भारत 102 रन तीन विकेट के नुकसान पर है सभी मित्रों से रिक्पेस्ट है दोस्तों लाइक करते नहें और अपना प्यार दें चैनल को सब्सक्राइब भी करके तो चलिए यहां मैडन ओवर आ चुका है केश्व महराज का यह तीसरा ओवर था 20 ओवर था भारत के लिए जो की हो चुका है मैडन कोई रन नहीं आये इस ओवर से 102 रन पे तीन भारत संजु सैम्सन 38 पे वहीं तिलक वर्मा खेल रहे हैं एक रन बना करके तो चलिए मुल्डर आ रहे हैं अपने अगले ओवर के साथ अपना चौथा ओवर करेंगे ओवर दी विकेट्स आते हुए पहली गेंद के साथ इस गेंद को शॉट कवर के दिशा पे खेला है बल्ले बाज संजु सैम्सन ने फिल्डर मौजूद है वहाँ पे और ऐसे में कोई रन नहीं मिलता हुआ अगली गेंद लेकर के आएंगे मुल्डेर सामने होंगे संजु सैम्सन वयान मुल्डेर की गेंद, फुल लेंद की गेंद, इस गेंद को थड़ मैंन के दिशा पे खेला है बल्ले बाजने मिले का सिंगल 20.02 पे भारत एक सो तीम तीन विकेट के नुकसान पर तीसरी गेंद आएगी मुल्डेर की सामने होंगे दिलक वर्मा सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप लोग भी अपना प्यार दें, लाइक करके और साथी साथ चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा 20.03 और पे भारत का स्कोर एक सो तीन रन है, तीन विकेट के नुकसान पर अगली गेंद लेकर के आतर हुए मुल्डेर सामने होंगे दिलक वर्मा तो फिलहाल संजिस सामसान 48 गेंदों पर 49 रन मना करेके खेल रहे हैं, 11 रन दूर है अपने अर्दशा तक से अगली गेंद को शॉट का वर पे खेलता है बलेवाज 20 दश्मल अव चार वर पे भारत का स्कोर, अब 103 रन तीन विकेट के नुकसान पर अगली गेंद करते हुए मुल्डे तिलक वर्मा ने अब तक 9 गेंदों पर मातर एक ही रन बनाया है और ये लिए 10 वी गेंद पर भी डॉट खिल गए तिलक वर्मा रन गती अब 5 से भी नीचे आ चुकी है चार दश्मल अव नौ चार रन प्रती ओवर की उसत से रन बन रहे हैं मुल्डे की आखरी गेंद सामने है तिलक वर्मा अगली गेंद मुल्डेर की और इस गेंद पे सिंगल लिया है बल लिबास तिलक वर्मा ने स्ट्वाइक अपने पास बनाये रखेंगे की सोवर के बाद भारत का स्कोर 104 तीन विकेटों के नुकसान पर हमारे साथ विनोध प्रसाद गुपता जी जोड़ चुके हैं हमारे साथ अनु सिंग है जोकर है माही मलिक जी है गुड़ी सिंग है सबका धन्यवाद न्यूज अपडेट भी है तो न्यूज अपडेट्स कहा रहे हैं कि दक्षिन अफ्रीका के जीतने की संभावना जादा लग रही है कार्तिक वर्मा जी जोड़ चुके हैं गौरव कुमार, सुनील कुमार, राम देव मेगवाल, विकेश गेमिंग, संदीप, सब लोग 6-4 लिख रहे हैं लगता है उमीद मैं है कि शायद तिलक वर्मा उन्हें जल्द ही छका या फिर चौका दिखाएंगे तो चली देखते हैं क्या होता है अगली गेन, अगले ओवर पे क्या होगा, तिलक वर्मा ही बने रहेंगे, स्ट्राइक तो फिलहाल 21 ओवर का खेल हो चुका है और भारत ने अब तक 104 रन बना हैं तीन विकेट के नुकसान पर केशव महराज आ सकते हैं, जी हम महराज अपना चौथा ओवर करेंगे, अब तक तीन ओवर पे उन्हेंने मातर आठ रन दी हैं पहली गेंद कोई रन लेने का मौका नहीं, तिलक परमा के पास पहली गेंद से, दूसरी गेंद केशव महराज की कोई सिलिप नहीं लगा के रखा है, केशव महराज के लिए आड़न मारकरम ने, अगली गेंद आपस्टम के बाहर की गेंद, पंच किया इस गेंद को, एक्स्ट्रा कवर की दिशा पे, हाला कि लगातार अच्छी फिल्डिंग करते हैं उस शेतर पर दिख रहे हैं, डेविड मिलर कोई मौका नहीं देते हैं सिंगल चुराने का बल्ले बाजों को लगातार तेजगती के साथ गेंद को लगातार डाले जा रहे हैं और बहुत ही कम समय में अपना ओवर पूरा कर लेते हैं, रविंदर जडेजा की ही तरह केशव महाराज तो फिलाल तीन गेंदों पर कोई रन नहीं आया है, तो लगातार तिलक वर्मा काफी परिशान हो रहे हैं केशव महाराज की गेंदों पर, चौती गेंद भी डॉट के लिए गई है, तो केशव महाराज पूरी तरह से लगता भाब गए हैं तिलक वर्मा को कौन सी लेंद पर ज्यादा परिशानी हो रही है, उसी लेंद पर लगातार गेंद को डाल रहे हैं केशव महाराज 21.5 ओवर पे भारत 104 तीन विकेट के नुकसान पर महराज की अगली गेन फ्लाइटेट डिलिवरी है इस गेन को मिडॉन पे खेल दिया हमल लिबाज ने कोई रन नहीं आता हुआ तो लगातार डॉट्स पे डॉट्स खा रहे हैं तिलक वर्मा केशव महराज की गेंदों पे बिल्कुल रन नहीं बना पा रहे हैं अगली गेंद और ये लिजे एक और मैडन ओवर केशव महराज के द्वारा 22 ओवर की समापती भारत 104 तीन विकेटों के नुकसान पर बैक टू बैक मैडन ओवर डालते हुए केशव महराज दिख रहे हैं तो यहाँ पे केशादी पदम कह रहे हैं कि सैम्शन शुद प्रूव इस बैटिंग स्ट्रेंथ एंड क्वालिटी यस बहुत अच्छा मौका मिला है संजू सैम्शन को और यह मौका है कि वो अपने बल्लेबाजी के हुनर को सबके सामने प्रस्तूत करें गुड़ी सिंग है जोकर है मोमेंट है हमारे साथ जुल गई है सागारिकाजी जुली हुई है सबका बहुत बहुत शुक्रिया राखी भी है हमारे साथ तो उनका सवाल है कि आपको क्या लगता है कौन जीतेगा देखिए भीवी भारती टीम के ही जीतने की आसार जादा है देखते हैं क्या होता है क्योंकि बहुत महत्पूर्ण मुकाबला है अगर भारत इस मुकाबले को जीतता है तो सिरीज अपने नाम कर जाएगा और विदेशी जमीन पर सिरीज जीत रहा एक अलग ही बात होती है दोस्तों और भारत फिलहाल मुझे लग रहा है कि इस मैच को इस सिरीज को जरूर जीतने वाला है चलिए अब बढ़ते हैं यहाँ पर बर्गर गेंद बाजी करने के लिए आ चुके हैं इनके सामने रहेंगे तिलक वर्मा यहाँ पर संजू सैंसन है श्ट्राइक पर दोस्तों उन्होंने दो रन लिया अभी अभी और अब अबने 40s पर पहुंच चुके हैं 41 रन पर पहुंच चुके हैं संजू सैंसन 49 गेंदो का सामना किया है तो देखा जाए तो गेंद और रन के भी जादा डिफरेंस नहीं है संजू सैंसन का तो बीच में रन्स के लिए काफी भाग रहे हैं और दोस्तों आने वाले बल्लेबाज होंगे रिंकू सिंग जो की हम देख पारे डगाउट के आसपास दिख रहे हैं और फिलहाल शैडो प्रैक्टिस करते हैं नजर आ रहे हैं तो आज भारत की तरब से पारे की शुरुवात की थी रजट पटिदार ने साइस सुदर्शन के साथ पटिदार ने 16 गिंदो पर 22 रन बना है वहीं सुदर्शन ने 16 गिंदो पर 10 रन बना है 22.2 पर भारत 106 रन है तीन विकेट के नुक्सान पर अगली गेंद इस गेंद को थर्ड मैन की दिशा पर खेलते हुए बल्ले बाज मिलेगा एक रन पिलक वर्मा को तो देखिए दोस्तों 17 गेंदो पर मातर दो रन पर है स्ट्राइक रेट ग्यारह की है इनसे उम्मीदे थी कि तेजी के साथ रन बनाएंगे पर यहां पर माहौल तो कुछ और ही दिख रहा है 22.3 ओवर हो गए है भारत का स्कुर 107 रन है चार दश्मलव 7-6 लगभग 5 की रन गती के साथ रन बन रहे हैं आखरी के ओर पर ताबर तोड़ बल्ले बाजी करनी पड़ेगी वोर के अगली गेन बर्गर की तेज गेंदबाज है नांदरे बर्गर गेंदबाजी करें एक सफलता भी इने मिली थी वोर की अगली गेन आपस्टम की लाइन पर पटकी हुई गेन उच्छाल मारती हुई गेन सीधा गई है विकेट कीपर के पास कोई रन लेने का मौका नहीं 22.5 वर हुए हैं और भारत का स्कॉर 107 रन तीन विकेट के नुकसान पर तो चलिए यहाँ पे बर्गर के 5 वर 129 रना है इनके ओवर की समापती हो चुकी है 23 ओवर की समापती भारत 108 रन तीन विकेटों के नुकसान पर चलिए अब देख रहा है भारते टीम क्या स्कॉर करेगी फिलहाल जो रन बनाने के रफतार है वो काफी धीमी नजर आ रही है भारत बनाम तक्षिन अफ्रीका के बीच यह मुकाबला चल रहा है तीसरा वंडे इंटरनाशनल मुकाबला केशव महराज गेंद बाजी कर रहे है और एक बार फिर से तिलक वर्मा ही इनके सामने और लगातार हमने देखा था दो लगातार ओवरो पे मैडन खा बैठे थे तिलक वर्मा केशव महराज की गेंद उपर भारती और दक्षिन अफ्रीका के बीचे तीसरा एक दिवसी मुकाबला जहाँ पर टॉस जीता था दक्षिन अफ्रीकी कप्तान ने लगातार टॉस जीतते ही आ रहे हैं आप याद करें दोस्तों तो टीट्विंटी मैचस पर भी यही حाल था लगातार दक्षिन अफ्रिका के ही कप्तान टॉस जीत रहे तो और यहां भी लगबग वैसा है कुछ माजरा देखने को मिल रहा है 23.2 वर हुए है और भारत का स्कूर 109 का है तीन विकेट के नुकसान पर भारत बनाम दक्षिन अफ्रिका के बीच यह मुकाबला चलता हुआ इससे पर है टीट्वेंटी मैचेज खेले गए जहाँ पर हमने देखा था मैचेज जो थे जो सिरीज था वो एक-एक पर बराबरी पर रहा था सुरिकुमार यादब की कप्तानी पर खेला गया था टीट्वेंटी सिरीज और फिलाल केल रहुल की कप्तानी पर खेला जा रहा है या वन डे मैचेज की सिरीज देखना है आखिरकार अब क्या कुछ होता है तो सभी मित्रों से एक बार फिट से रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्ली से वीडियो को लाइक करें और अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चानल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजीगा केशो महराज की यह तीन चार गेंदों से अब तक दो रना है तिलक वर्मा स्ट्राइक पे हैं 23 गेंदों का सामना कर लिए और मातर चार रन बना करके खेल रहे हैं वो अगली गेंद होगी और की पांचवी गेंद केश्वम मह 라 aj की strike पर रहेंगे तिलक वर्मा और संजू सैम्सन करीब आज चुके है अपने अर्दस्शातक से सिर्फ साथ रंदूर है अपने अर्दस्शातक से और क्या लग रहा है आपको क्या इनका अर्दस्शातक आज हमें देखने को मिलेगा 23.5 और भारत 110 रन 3 विकेट के नुकसान पर संजू सम्सन को आज नमबर 3 पर भेजा गया था बल्ले बाजी करने के लिए और अब तक समल करके बल्ले बाजी कर रहे हैं अब भी 82 का बना हुआ है तो बड़े बड़े शॉट्स तो नहीं लगा रहे हैं पर रणिंग बिट्विन दा विकेट काफी अच्छी दिख रहे हैं संजू सम्सन की अगली गेंड लेकर की केशो महराज और इस गेंड से सिंगल आएगा ओवर किसम आपती हो गई है तीन रन आए हैं इस ओवर से 24 ओवर किसम आपती के बाद भारत का स्कूर 111 रन तीन विकेट के नुकसान पर हमारे साथ गुरी कान सिंग जी जुड़ चुके हैं सबसे पहले आए हैं आप आपका बहुत-बहुत अशुक्रिया लाइक जरूर कीजिएगा जितने मित्र जुल रहे हैं उन सभी मित्रों से रिक्वेस्ट आप लोग वीडियो को जरूर लाइक करें और अगर आप चैनल लाइक करें तो चैनल को सब स्क्राइब करना मत बूल येगा क्योंकि जब भी आप करते हैं चैनल को सब्सक्राइब तो स्क्रीन पर भी आपका नाम दिखाये जाता और वीडियो को लाइक करेंगे तब तो दिखाया ही जाएगा तो चलिए 24 ओर पे 111 रन बने हैं 25 में ओर की तरह बढ़ते हैं और पहली गेंद लेकर के आतो हुए नांद्रे बर्गर सामने है तिलक वर्मा लेकस्टम की गेंद इस गेंद को बैकवर्ड स्क्वार लेक की दिशा पे गेंद को खेला है डीप पे फिल्डर मौझूद है ऐसे वन्डे मैस में बना पाने में काम्याब हो पाते हैं और नहीं 24 ओर लव एक ओर के बाद भारत 113 विकेट के नुकसान पर बर्गर की दूसरी गेंद सामने होंगे संजू सैमसन तो दक्षिन अफ्रिका में यह मुगाबला चल रहा है दोस्तों काफी सुंदर ग्राउंड है वादियों की बीच पहाड भी दिख रहे हैं समंदर भी दिख रहे हैं अगली गेंद इस गेंद को कवर के दिशा पे खेला बले बाद संजू सैमसन ने कोई रन नहीं आता चौपिस दश्मल अब दो वर पे भारत 112 तीन विकेट के नुकसान पर अगली गेंद सामना करेंगे संजू सैमसन अगली गेंद को ले करके आते हुए गेंद वाज बर्गर हमार साथ अमरेश अगरवाल जी जुड़ के हैं सुनील जी जुड़ चुके हैं गुर कीरत सिंग गिल जुड़ चुके हैं सबका बहुत बहुत शुक्रिया लाइक करते रहें और लाइक को कम से कम सौ तक ज़रूर बढ़ाईगा नए वीडियो पर अगली के नॉप्स्टम की लाइन की इस गेंद को हलके हाथ से खेला है गेंद का ये पॉइंट पे खड़े फिल्डर डेविड मिलर के पास कोई रन नहीं आता हुआ इस गेंद से और ये लिजे आयूश गेमिंग ने हमें सबस्क्राइब कर दिया वेलकम आयूश आपका न 260-270 तो बनने चाहिए कांतिक वर्मा जी जुले है अंकेश यादव जी जुले है पंकरज भाई जुले है बाबा श्याम की दिवान है जोनोंने हमें सब्सक्राइब किया आपका बहुत बहुत शुक्रिया थैंकिस सो मच पर यूट सपोर्ट 24.5 वर पे भारत 113 रन तीन विगेट के नुकसान पर अगली गेंद उचाल मारती भी गेंद बाउंसर डिलिवरी डाली थी इस गेंद को खेलने के लिए जुकना पड़े गए तिलक वर्मा को आज तिलक वर्मा का दिन काफी धीमा सा दिख रहा है दोस्तों जीने भी बहुत बहुत शुक्रिया और साथ इजी हमें दीपेश चाधरी जी ने भी सब्सक्राइब करतिया वेलिकम दीपेश भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी डाम स्कीरी पर दिखायर जा रहा है 24.5 ओवर हुए हैं भारत का स्कोर 113 रन तीन विकेट के नुकसान पर बर्गर की अगली गेन आखरी गेन और ये लिजे इस गेन से रन नहीं आएगा तो एक और की फाइती गेनदबाजी करी गई है दक्षिन अफ्रीकी गेनदबाजी के द्वारा दो रन आए इस ओवर से 25 ओवर बीद गए हैं और भारत का स्कोर 113 रन का है तीन विकेट के नुकसान पर संजु सामसन ने 55 गेनदों पर 44 महीं तिलक वर्मा की अगर बात करने तो बहुत धीमी बल्लेबाजी कर रहे हैं 28 गेनदों पर 6 लन पर तिलक वर्मा हैं तो बहुत धीमया आज खेल दिखाते हैं तिलक वर्मा नजरा रहे हैं आने वाले बल्लेबाज होंगे रिंकु सिंग से एक बड़ी पारी की उमीद जरूर है तो चलिए अब केशव महराज आ रहे हैं गेंद बाजी करने के लिए इस गेंद को शॉर्ट मिट विकेट की दिशा पे खेला है बल्ले बाज ने कोई रन नहीं आता हुआ अगली गेंद केशव महराज की दूसरी गेंद होगी फ्लाइटेट डिलिवरी अंकेश यादव जी ने भी हमें सब्सक्राइब किया विलकम अंकेश भाई आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद जोडने के लिए थाएंगे सो मच फॉर यूर सपोर्ट सभी मित्रों का बहुत बहुत शुक्रिया लगातार अपना प्यार देने के लिए और इस चानल को सब्सक्राइब करने के लिए हमार साथ मांगा राम जी जुल गए हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी अगली गेंद लेकर के आएंगे केशव महाराज सामने रहेंगे तिलक वर्मा लाइक्स को बढ़ाते रहें दोस्तों एक हजार लाइक्स का टार्गेट रहेगा हमारे इस वीडियो पे अगली गेंद इस गेंद को खेला एक्स्टॉक कवर पे फिल्डर मौजूद मिलेगा सिंगल 25.3 वर हुए हैं भारत का स्कोर 115 हर रन है तीन विकेट के नुकसान पर केशोम महराज बहुत किफायती गेंद बाजी करते होँ Means 2.3-6 की एक़ोनॉमिक के साथ इन्होंने गेंद बाजी की हलाकि विकेट नहीं मिल पाया है पर बहुत ही किफायती गेंद बाजी कर रहे है अगली गेंद, चौती गेंद, सामने संजू सम्चन, एक और डॉट गेंद आता हूँ, अब तक चार गेंदों पे सोवर से दो ही रना है फ्लाइटे डिलिवरी इस गेंद को सीदे बले से खेला था बले बाज ने अगली गेंद, केशो महराज की पाँच विकेंद आएगी और अभी अभी हमें लखविंदर सिंग जी ने भी सब्सक्राइब कर दिया है, बहुत बहुत शुक्रिया लखविंदर भाई, आपका भी नाम स्क्रीन पर दिखा दिया जा रहा है सिंग इंटर्टेनमेंट जी ने भी हमें सब्सक्राइब कर दिया, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू सो मच आप तमाम मित्रों का अपना प्यार देते रहने के लिए, यू गाइस हाज अलवेज बिन ओसम फॉर मी, थैंक यू सो मच पॉर यूर सपोर्ट और की अगली गेंद, और इस गेंद से कोईला ने तीन रन आएस ओर से चप्विस ओर बीद गये, चप्विस ओरों के बाद भारत का स्कॉर 116 रन है, तीन लिकेट के नुकसान पर तो यहां ऐसा लग रहा है कि एडन मारकरम खुद आ रहे हैं गेंद बाजी करने के लिए, तो एडन मारकरम खुद गेंद बाजी करने के लिए आ रहे हैं अब तक 18 विकेट्स इनके नाम है, 69 मैचेस पर 18 विकेट्स इन होने लिए हैं पुछली आडन मारकरम गेंद बाजी पर हैं, बल्ले बाजी पर रहेंगे संजू सैम्सन पहली गेंद इस गेंद को खेला है मिडॉप की दिशा पर, खाला कि फिल्डर की ही पास गेंद गई है, ऐसे में रन लेने का मौका नहीं मिल पाएगा कई सारे मित्र और भी जूल रहे हैं हमारे साथ, उन सभी मित्रों का बहुत बहुत शुक्रिया मारकरम की गेंद बाजी चल रही है, संजू सैम्सन की बल्ले बाजी चल रही है, 26.2 वर पर भारत 116 तीन विकेट के नुकसान पर जब इस दश्मल अब तीन वर हुए हैं, भारत का स्कॉर 117 रन है तीन विकेट के नुकसान पर अगल गेंद मारकरम की चौथी गेंद सामने होंगे तिलक वर्मा अगली गेंद फ्राइटेट डिलिवरी है, इस गेंद को मिड़ान के दिशा पर धकेला वल्ले बाजने, कोई रन नहीं आता हुआ, 26.4 वर हुए हैं, भारत 117 रन पर है, तीन विकेट के नुकसान पर संजु समसन ने 62 गेंदो का सामना करते हैं, 47 रन बरा हैं, 25 पर चार चौके जड़े हैं, वहीं तिलक वर्मा की बात करें, तो 32 गेंदो पर इन्होंने 7 रन बरा हैं, तो ना एक चौका ना कोई छक्का है तिलक वर्मा के इस पारी से, और अगर तिलक वर्मा भी आउट हो ज तिलक वर्मा अभी बिलकुल मारकरम की गेंद पर बोल्ड ही हो जाते कि बच गये हैं, लेक स्टंप पर गेंद लगते-लगते बच गई हैं, और इसे के साथ ओवर की समापती हो गई है, मात्र एक रन आया है सो ओवर से, 27 ओवर के बाद भारत 117 तीन विकेट के नुक्सान तो रन गती लगातार गिरती ही जा रही है, 4.33 की अब रन गती बन चुकी है, 27 ओवर बीद का है और भारत का स्कोर मात्र 117 गन है, तीन विकेटों के नुक्सान पर तो चली अब देखना है बचे ओवरों पर क्या होगा, 28 में ओवर की शुरुवात और हैंडिक्स करेंगे यह ओवर, अब तक 4 ओवर की गेंद बाजी पर उन्होंने 21 रन देखर के एक सफलता प्राप की है, 27 ओवर बीद गए, भारत 117 पर है, तीन विकेट के नुक्सान पर अब बाय हत के तेज़ गेंद बाज हैंडिक्स आ रहे हैं, सामने होंगे संजू सैम्सन, दूसरी गेंद, पहली गेंद से कोई रन नहीं आया है, दूसरी गेंद के साथ है, हैंडिक्स, सामने होंगे संजू सैम्सन, अगली गेंद के साथ आते हुए हैंडिक्स, डाउन दिविकेट्स आ रहे हैं, इस गेंद को फिलिक किया, गेंद जारी है, डीप स्कॉार लेके दिशा पर, हलेकि फिल्डर मौझूद है, काफी समय के बाद कोई गेंद बॉंडी रेखा तक जाते हुए दिखा है, दो रन मिले हैं और संजू सैम्सन अब उन्चास पे पहुँच चुके, मातर एक रन दूर है अपने अर्द शतक से, तो चली क्या लग रहा दोस्तों हो, संजू सैम्सन का अर्द शतक क्या इस गेंद पर आएगा, तो देखना रहेगा दिल्चस्प, संजू सैम्सन के पास मौका है, एक शांदर पारी खेलने का और अब तक काफी बहतरीन बल्लेबाजी की है, अगली गेंद, आपस्टरम के बाहर की गेंद, ड्राइव क्या इस गेंद को कवर पे हलागे फिल्डर मौजूद रन नहीं मिलता हुआ, 27.3 वर हुए हैं और भारत का इसकोर, 190 रन है, तीन विकेट के नुक्षान पे हैं, ये हैं संजू सैमसन ने, तो 66 गेंदों पर 50 रन बनाया हैं संजू सैमसन ने, अपनी इस पारी पर उन्होंने चार चौका जड़ा है, तो काफी अच्छी पारी खेल गए संजू सैमसन, तो चली अगली गें, लिक्ष्टम की गेंद, फ्लिक किया इस गेंद को बल्ले बाद स्थिलक वर्माने एक रन के लिए, और अब स्ट्राइट पे वापस से संजू सैमसन आ जाएंगे, 27.5 उवर हुए हैं और भारत का स्कोर 121 रन का है, तीन विकेट के नुक्सान पर, संजू सैमसन ने 66 गिंदो पर बना ली हैं, 50 रन, क्या संजू सैमसन शतक बनाएंगे? तो चली अब हैंडिक्स आ रहें गेंद बाजी करने के लिए, 29 वे उवर की शुरुआत सामने हैं संजू सैमसन पहली गेंद, अपस्कम के बाहर की गेंद थी, इस गेंद को बैकवर्ट पॉइंट पे खेला है पर, डेविड मिलर मौजूद और डेविड मिलर काफी शांदार फिल्डर हैं दोस्तों, कोई रन लेने का मौका नहीं देते हैं बल्लेबाद जोको 28 ओर बीद गय है, भारत का स्कुर 121 रन है, तीन विकेट के नुकसान पे और इस बीच हैंडिक्स की गेंद, तिलक वर्मा ने इस गेंद को फाइलने के दिशा पे खेला है, चूक हुई है रेजा हैंडिक्स से, गेंद तेजी के साथ 4 रन के लिए जारी पर बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग, केशव महराज ने डाइव मार्त विस चौके को बचा तो चलिए 28 दश्मल अब एक ओवर पे, भारत 124 तीन विकेट के नुक्सान पी, माप किजिएगा वहाँ पे शायद संजू सैमसन थे, यह नी तिलक वर्मा ही थे, तिलक वर्मा ने तीन रन लिया और अब स्ट्राइक पे संजू सैमसन आ जाएंगे, 124 रन पे भारती टीम ह अगली गेन आडन मारकरम की, सामने संजू सैमसन अच्छी गेन, इस गेन को सीधे बलने से डिफेंड किया है, सम्मान दिया इस गेन को संजू सैमसन ने, अगली गेन के तरफ बढ़ते हैं आडन मारकरम, और की तीसरी गेन को डालेंगे, सामने संजू सैमसन है, 68 गेन दोप पच्छास रन संजू सैंसन ने बनाया उसे बीच अगली गेन आइडन मार्करम की सिंगल ने पाने में काम्याब 28.3 ओवर हो गये भारत का स्कूर 123 मिकेट के नुकसान पर इस भी चगली गेंद तदमों का इस्तमाल गेंद वापस गई है गेंद बाज के ही पास अच्छी गेंद बाजी करते हुए नजर आ रहे है अडन मार्करम 28.4 ओवर के बाद भारत 125 रन तीन विकेट के नुकसान पर सभी नाय मित्रोस अनुरोध है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कीजिएगा और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को भी जरूर लाइक करें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें चैनल को भी सब्सक्राइब तो आने वाले बले बाज रिंकु सिंग है दोस्तों और मुझे लगता है आखरी के ओर पर तावड तोड बले बाजी जरूर करेंगे रिंकु सिंग तो चलिए अड़न मारकरम ने अपने दो और पर मात्र तीन ही रन दिये हैं तो काफी छोटा स्कोर बनता हुआ दिख रहा है भारती बले बाजों की तरप से सभी मित्रों से रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं है तो जरूर कीजिएगा वीडियो को लाइक और साथ इसाथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा उचली अब तीसमें वर्पे हैंडिक्स की गेंद और आखिरकार तिलक वर्मा ने एक चौका जड़ ही दिया है बहुत ही बेहतरीन चौका तिलक वर्मा के बल्ले साता हुआ 29.2 वर्पे भारत का स्कोर अब 130 रन का है तीन विकेट के नुकसान पर यह बहुत ही घातक शांदार चौका जड़ा तिलक वर्मा ने मिड विकेट चेतर पर 29.2 वर्पे हैं भारती टीम का स्कोर 130 रन है तीन विकेट के नुकसान पर जित्ते भी मित्र जुल रहे हैं उन सभी मित्र से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग अपना प्यार देते रहे हैं लाइक कते रहे हैं लाइक नहीं रुकने चाहिए और साथ दो सब्सक्राइब भी जरूर करते रहे हैं अगली गेंद और की चौथी गेंद होगी हैंडिक्स की सामने हैं तिलक वर्मा बीच अगली गेंद इस गेंद को पुल कर दिया है गेंद जाएगी एक रन के लिए 29.4 ओर हुए भारत 131 रन पर है तीन विकेट के नुकसान पर हमार सद निर्भाई भाई हैं बहुत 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 शुक्रिया आपका निर्भाई तो चले 131 रन भारत का स्कोर इस वक्त चल रहा है तीसवा ओर चल रहा है हैंडिक्स गेंद बाजी पे हैं बल्ले बाजी पे संजू सैमसन और साथ में तिलक वर्मा है तिलक वर्मा ने धीनी शुरुआत तो जरूर की है पर अब तक पिछले ओर पे इसी ओर पे एक चौका उन्होंने लगाया है और अब आक्रमन करना पड़ेगा भारती ये बल्ले बाजों को हालकि अभी भी बीस ओर का खेल बाकी है और देखना है इन बीस ओर पे भारती टीम क्या 280 के आसपास का स्कोर खड़ा कर पाने में काम्याब हो पाती है या नहीं 29.5 वर हुए है भारत 132 रन पर है तीन विकेट के नुकसान पर हैंडिक्स के आखरी गेंद सामने होंगे तिलक वर्मा तो चलिए अब 30 ओर की समापती हो चुकी है 30 ओरों के बाद भारत का स्कोर 132 रन है तीन विकेट के नुकसान पर है अखरी के 20 ओर पर देख रहा है भारती टीम का टी 20 की तरह अगर बल्लेबाजी कर ले तो रिंकु सिंग जैसे खिलाडी है वाशंगेटन सुंदर के आने के बाद जो बल्लेबाजी है उस पर भी मजबूती मिली है कुल्दी यादव से बहतर बल्लेबाज है तो देखना भारती टीम क्या 200 असी तक पहुँच पाती है या नहीं जबीच अगली गेंद एडन मारकरम की तो केशव महराज को हटाकर के लगातार गेंद बाजी अडन मारकरम ही कर रहे है 30.2 वर हुए है और भारत का इसकोर 132 है तीन विकेट पिल अगली गेंद इस गेंद को खेला एक्स्ट्रा कवर के दिरिशाप है फिल्डर मौजूद कोई रन नहीं मारकरम गेंद बाजी करते हैं कि फाइदी गेंद बाजी कर रहे हैं और एक सफलता की तलाश में भी एससे भी जगली गेंद पर संजू सैमसन ने सिंगल ले लिया है श्ट्राइक पा जाएंगे तिलक वर्मा चोथी गेंद एड़न मार करम की सामने तिरक वर्मा पिलाल देखा जाए तो इस वक्त जो बल्ले बाजी है वो अभी भी धीमी ही चल रही है अब तक भारती टीम पांच के रन स्कोर को रन रेट को नहीं कैच कर पाया है इस भी चगली गेंद संजू सैमसन ने बड़ा शॉट मारने की कोशिश की थी कदमों का इस्तमाल करते हुए इस गेंद को मिड़ विकेट शेतर पर खेलने की कोशिश की हालाएकि मस्टाइम किये हुआ उनके द्वारा जिस कारण से सर्थ एक ही रन मिला पर इंटेंट था अपती के बाद भारत का इस्कोर 135 रन है तीन विकेट के नुकसान पर तो चली अब बढ़ते हैं 32 वे और पे देख रहा है क्या दूसरी छोर से में केशो महाराज दिखेंगे संजू सैंसन और तिलक वर्मा के बीच अब तक 73 गेंदो पर 34 रनों की साज़ेदारी हो चुकी है तो आज देख रहा है दिल्चस्प रहेगा कि भारत की गेंदबाजी कैसे दिखने वाली है संजू सैंसन ने शांदार बल्लेबाजी की है और देखा जाए तो पूरी तरह से एंकर की भूमी का में नजर आए है 75 गेंदो पर 54 रन बनाए है और देखा जाए कि जब सभी बल्लेबाज एके करके आउट होते तो ऐसे में अगर कोई एक खिलाड़ी टिकता है तो उसकी वो पारी काभी बड़ी हो जाती चाहे वो रन कितना ही को ना बनाए तो 54 रन की भले ही पारी है पर टीम के लिहाज से ये शतक से कुछ कम नहीं इस बीच अब तेज गेंद बाज मुल्डे रा चुके हैं गेंद बाजी करने के लिए अगली गेंद बड़ा शॉट खेला है गेंद हवा पर है ओहो ओहो थर्ड मैन की लाड़ी के पहले जाकर के टपक आई रिस्की शॉट था ये संजू सामसन का कैच आउट होने का यहाँ पर संभावना थी पर बच गए बाल-बाल संजू सामसन और भी कई मित्र हमारे साथ जुड़े हैं जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब ने किया सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा तो चलिए हम लोग काफी करीब आ चुकें एक हजार लाइक से 969 लोगों ने अब तक वीडियो को लाइक किया है तो जैसे एक हजार तक हम लोग पहुँचेंगे आपकी पसंदीदा धुन भी बजा दी जाएगी चलिए इसे बीच अगली गेंपिस सिंगल स्ट्राइक पे संजूस सैंसन 31 दश्मेल अब दो अर हुए हैं भारत का स्कॉर 137 रन है तीन विकेट के नुकसान पर तो पुषपांजली जी कह रहें कि 260 तो बना लो जी हां 260-270 रन कम से कम बनाने पड़ेंगे क्योंकि बहुत खराब देखा जाए तो फिछ नहीं है बल्लेबाजी के लिए पर क्यों इतना ज़्यादा परिशानी में भारती खिलाली दिख रहे हैं वो बिल्कुल समझ के पर वर्दी विकेट से मुल्डेर आते हुए इस गेंद को खेला है पॉइंट के दिशा पे मिलेगा सिंगल 31.3 वर भारत 138 तीन विकेट के नुकसान पा तो 980 लोगों ने अब तक वीडियो को लाइक किया सिर्फ 20 लाइक दूर है हम लोग 1000 लाइक से और 1000 लाइक सोती है आपक तिलक वर्मा के लिए अगली गेंद इस गेंद को खेल दिया है मिडिविकेट शेत्र पर एक रन मिलेगा बल्लेबाच को तिलक वर्मा ने काफी गेंद का आज नुकसान किया है देखा जैसो चियाल इस गेंदों पर 17 रन पर हैं काफी जादा डॉट गेंद खेल गए है और यह लिए एक हजार लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया तो इसी बात पर बजा देते हैं आपकी पसंदीदा धुन बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम मित्रों का यूगाज आर आसम तो हजार से भी जादा लाइक देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी म नुक्सान पर हमा सब मन्पृत शर्मा जी जुड़ गया है वी मन्यू सिंग जी जुड़ गया है सबका बहुत बहुत शुक्रिया अगली गेंद की तरफ बढ़ना होगा हमें दोस्तों और अब मार्करम आ रहे हैं गेंद बाजी पर प्रत्मों का इस्तमाल की है तिलक वर्माने हाला की लॉंगाउन पे गेंद गही और एक खेंद रन मिल पाएगा 32 दश्मल वे एक वर्पे भारती टीम का इस्कोर 140 रन है तीन विकेट के नुकसान पर मार्करम की दूसरी गेंद सामने होंगे संजू सैमसन 32 दश्मल अब दोवर भारत 143 विकेट के नुकसान पर मार्करम की तीसरी गेंद सामने हैं संजू सैमसन अगली गेंद लेक्स्टम की गेंद पुल किया इस गेंद को डीप पे फिल्डर मौजूद बढ़िया फिल्डिंग चौके को बचा लिया गया है मिलेगा दो ही रन 32 दश्मल अब तीन ओवर भारत अब 142 रन पर तीन विकेट के नुकसान पर तो यहां से अब 17 ओवर के आसपास का अभी भी खेल बाकी है पहली पारी की देखना है इन 17 ओवर पर भारती टीम जा 120-130 रन और जोड़ पाने में कामयाब हो पाती है या नहीं मार्करम की अगली गेंद और इस गेंद पर सिंगल आता हुआ 32.4 ओवर हुए हैं भारती यह टीम का स्कोर 143 रन है तीन विकेटों के नुकसान पर अगली गेंद और तिलक वर्मा ने बड़ा शॉट खेल दिया है कदमों का इस्तमाल गेंद सीधा अंपायर के सर के उपर से निकल गई है फॉर दी मैक्सिमम साइट स्क्रीन की तरफ जाता हुआ यह शॉट मिलेगा च्छका शांदार च्छका तिलक वर्मा के बल्ले सा आता हुआ बहुत ही बेहतरीन छे रन तिलक वर्मा के द्वार आती हुई इसी के साथ भारत 150 से मातर एक रन दूर है 32.5 वर के बाद भारत का इसकोर 149 रन तीन विकेट के नुकसान पर तो तिलक वर्मा अब धीरे धीरे अपने पुराने लह में आते हुए नज़र आ रहे हैं देखना है क्या अब अपने आपको 50 तक पहुँचा पाने में कामियाब होते हैं तो चलिए एक बार फिट से आपको मैं बता देता हूँ किस-किस खिलालियों का क्या रहा है तो चलिए यहां से अब देखा जाए तो संजू सैमसन ने एक बहुत ही समली हुई पारी खेली और भारत की लड़कडाती पारी को बहुत हद तक समाल लिया है आज तीसरे नमबर पर आये थे बल्लेबाजी करने के लिए और वहीं केल रहुल की बात करें तो उन्होंने 35 गिंदो पर 21 सरन बनाये तिलक वर्मा 48 गिंदो पर 24 सरन बना करके खेल रहे हैं इससे पहले पारी के शुरुवात रजट पटिदार ने की थी क्योंकि आज रुतुराज गाइकवाड नहीं खेल रहे हैं उनके स्थान पर उन्हें मौका मिला साइस सुदर्शन के साथ पारी की शुरुवात करने की हाला कि दोनों ही बल्लेबाज सस्ते में आउट हो गये थे हैं घजट पटिदार ने सुलह गेंदो पर 22 सरन बनाये थे वहीं साइस सुदर्शन ने सुलह गेंदो पर 10 सरन बनाये तो चली दोस्तों अब आखरी के 17 ओर बाकी है और अब देखना रहेगा दिल्चस्पिन 17 ओर पे कि अब भारती बल्लेबाज तेज गती के साथ रन बनाते हैं या नहीं हमार साथ नेपाली लोक अंमर थापा आ गए है रमेश्वर तेरा जी जुल गए है इस चानल को भी जरूड सबस्क्राइब कीजिएगा अगर आपने अब तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हुआ है तो अब भारती टीम को तेज गती के साथ रन बनाने पड़ेंगा अगर एक सम्मान जनक स्थिती पे अपने आपको पहुंचारा है तो तो चलिए अब वखेल को वापस रिजूम किया जा रहा है देख रहा है यहाँ पर कौन से खिलाली आ रहे हैं तो चलिए संजू सम्सन स्ट्राइक पे गेंदवाजी पे देखना क्या केशो महरा जा रहे हैं 82 गेंदो पर 69 रन बनाया था संजू सम्सन ने तिलक वर्मा वहीं दूसरी छोड़ पर 49 गेंदो पर 24 रन बना करके खेल रहे हैं तो चलिए यहाँ पर गेंदवाजी पर तेज गेंदवाज आते वे दिख रहे हैं नांद्रे मुल्डेर है गेंदवाज पहली गेंद संजू सम्सन ने इस गेंद को कट किया है मिलेगा एकनन स्ट्राइक पाजाएंगे तिलक वर्मा 35 दश्मलब एक ओवर पे भारत का स्कूर 153 विकेट के नुकसान पर कई सारे और भी मित्र हमारे साथ जूल रहे हैं उनसा सभी मित्रों का स्वागत है दोस्तों नय मित्रों से रिक्वेस्ट रहेंगी कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें पुराने मित्रों से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग वीडियो को लाइक करें तुमार साथ नटकट जुड़ गया है इपो इपो हजुड गया है रिश्य मंडल जी है आपका भी धन्यवाद इस बीच अगली गेंद पॉइंट के दिशा पे खेला गया शाट कोई रन नहीं मिलेगा इस बीच एक सो पचास रन पूरे हो गया है भारत के दोस्तों तो धीरे धीरे रेंगते रेंगते भारती टीम बड़े स्कोर की तरफ बड़ रही है अगली गेंद लेकर के आएंगे मुल्डेर पॉर की चोथी गेंद है सामने है संजू समसन 33.3 ओवर पॉर भारती टीम का स्कोर 152 है तीन विकेट के नुकसान पे मुल्डेर की गेंद बाजी ओवर दी विकेट से सामने है तिलक वर्मा मुल्डेर की पांचवी गेंद तिलक वर्मा के लिए 50 गेंदों पर 25 रन पर तिलक वर्मा है वहीं संजू समसन ने 84 गेंदों पर बढ़ा है 61 रन अचली अगली गेंद लेकर के आतो है मुल्डेर आकरी गेंद आने वाली है 33.5 वर हुए है भारत 152 पर तीन विकेट के नुकसान पर इसी भी स्तिलक वर्मा ने शानदार शॉट खेल दिया है और गेंद जाएगी चारण के लिए जी है स्कूप खेला गया शॉट गेंद विकेट कीपर के उपर से निकल गई है चारण के लिए शानदार चौका तिलक वर्मा के बल्ले से आता हुआ और इस चौके के साथ 34 में ओवर की समाप्ती हुई भारत का स्कूर है 156 तीन विकेट के नुकसान पर तो चलिए ये एक अच्छी बात है कि अब धीरे धीरे भारती टीम थोड़े आकरमा के अंदाज में बल्ले बाजी कर रहे हैं 34 दश्मल अब एक ओर पे भारत का स्कूर 156 तीन विकेट के नुकसान पर इस बीच अगली गेंद एडन मारकरम की मारकरम लगातार गेंद बाजी कर रहे हैं और केशो महराज को हंटा करके खुद गेंद बाजी कर रहे हैं ये अच्छी गेंद थी ये अंदरोनी हिस्सा लगा बलने का संजू सैमसन खुल-खुल लगी साबित हुए इसी बीच आयूश आफिस्चेल गेमर ने हमें सब्सक्राइब कर दिया वेल्कम आयूश आपका स्वागत है बहुत-बहुत धन्यवाद आपका सब्सक्राइब करने के लिए अगली गेंद लेकरके आते हुए आड़न मारकरम इस गेंद को सिंगल के लिए खेला बलने बाज संजू सैमसन ने 62 पे पहुंच कहा है स्ट्राइक पार चुकें तिलक वर्मा आड़न मारकरम की गेंदो का करेंगे सामना वर की तीसरी गेंद करते हुए नाए हाथ की स्पिन गेंद बाज आड़न मारकरम तो चली यहां से अब कुछ ओवर सी बाकी रहके हैं मारकरम गेंद बाजी पह सामने संजू सैमसन है और इन दोनों बल्ले बाजों ने बहुत ही बढ़िया साजिदारी अब तक निभाली है संतावर रन की पार्टनर्शिप हो चुकी इन दोनों के बीच में बाजनर्शिदेट अब दोनो चार्टनर्शों जोन थाज़न प्राटनर्श साज़न घवर सामने सी बाता है 35 ओवर की समापती की बाद भारत का स्कुवर 169 रन है तीन विकेट की नुकसान पर एड़न मार्करम की गेंदबाजी और इन्होंने अपने आकरी इन को डाला है 35 ओवर की समापती यहां से अब 15 ओवर यानिकी 90 गेंदबाजी है देख रहा है इन 90 गेंदो पर भारती टीम कहां तक पहुँच पाती है दिलक वर्मा 55 गेंदो पर 30 रन बना करके खेल रहे हैं वहीं संजु सैमसन 88 गेंदो पर 63 रन बना करके खेल रहे हैं चली अब इससी प्रकार से अगर भारती टीम खेलती है पेछले चार पांच ओवर पर देखा जातो हो अच्छे शॉट्स लगते वे नजर आए हैं बस इसी गती के साथ रन बनाने पड़ेंगे भारत को अगर सब मांजने की स्कोर तक खुद को पहुँचाना है तो चली अब बुल्डर कर रहे हैं गेंद बाजी पहली गेंद इस गेंद को ड्राइव किया है गेंद गईए है कवर के छेतर से जाती हुई डीप कवर पे मिलेगा एक रन तिलक वर्मा एंगे स्ट्राइफ पे संजू सामसन चौशट पे तिलक वर्मा तीस पे तिलक वर्मा के पास भी अच्छा मौका है अपना अर्द शतक पूरा करने का वहीं संजू सामसन अगर शतक बना जाते हैं तो चैन करताओं के लिए एक और चुनाती होगी कि अब उन् मुल्डेर सामने हैं तिलक वर्मा तो सभी मित्र से रिक्वेस्ट हैं अगर आपके भी कोई मित्र हैं आपकी तरह क्रिकेट के प्रिशन शक हैं क्रिकेट के फैन है तो उनकी साथ भी हमारे वीडियो का लिंक जरूर शेयर करें अगर आपसे हो पाए तो अगली गेंद और इस गेंद पर कोई रन ने मिलता हूँ रन की मांग कीती तिलक वर्मा ने हालाकि संजुष सामसन उन्हें मना किया है 35 दश्वल अग तीन ओवर पे भारत 163 विकेट के नुकसान पे मुल्डेर की चौती गेंद तिलक वर्मा के लिए आती हुई अगली गेंद मुल्डेर की अपील की गई है हालाकि अम्पायर ने कोई दिल्चस्पिन नहीं दिखाई इस अपील पर कोई रन नहीं मिलता हुआ और अम्पायर ने वाइड का इशारा कर दिया है कॉट बिहेंड के लिए अपील की गई थी अम्पायर ने का है वाइड एक अजिरिक तरण भारत के खाते पर जुड़ता हुआ 35.3 ओवर पर भारत 161 विकेट के नुकसान पर अगली गेंड होगी ओवर की चौती गेंड मुल्डेर की चौती गेंड सामने है तेलक वर्मा एक और वाइड लगातार दो गेंदों पे दो वाइड आये हैं अब भारत का एक स्कूर बढ़ करके हो चला है 162 रन का तो पार्टर्शिप की बात करें तो 162 रन की साजिदारी हो चुकी है इस वक्त दोनों ही बल्ले बाजों की बीचे अगली गेंड के साथ मुल्लेर सामने संजू साम्चन जी नहीं यहाँ पर पिछली गेंड पर दो रल्ले पाने में कामजाब हो गए हैं तिलक वर्मा एसमें स्ट्राइक अपने पास बनाये रखेंगे 35.4 वर हुए हैं और भारत का स्कूर अब 164 रन का है तीन विकेट पे 101 गेंडों पर दोनों ही बल्ले बाजों ने मिल करके 63 रन जोड दियें तो बहुत अच्छी साजिदारी हुई हैं दोनों ही बल्ले बाजों की बीच रिंकु सिंग लगातार अपने इंतजार में है पर टीम के लिए अच्छी बात है जितना ज़्यादा इंतजार रिंकु सिंग को करना पड़े उतना अच्छा है आखरी गेन मुल्डेर की सबने संजू सैम्सन 35.5 बाद भारत का स्कोर 165 रन का है तीन विकेट के नुकसान पर विंकु सिंग ने टी 20 मैचेज में दो मैचेज में बेरासी रन बनाया है एक अर्दश्य तक था अर्दश्य रन सबसे वे बेहतरीन इनका स्कोर रहा अब देखना है इस वन्डे मैच जो की आखरी मुकाबले हाज इन पे इनकी बल्लेबाजी कैसी होती है तो चलिए इसके साथ ओवर की सबापती होती हुई छे रना है इस ओवर से 36 ओवर भीद गया और भारत का स्कोर 165 रन का है तीन विकेट के नुकसान पर अब देखना है कुछली अब यहां से यह देखना दिल्चस्प रहने वाला है कि भारत क्या 250 तक पहुँच पाया का यहां से 14 और बाकी है अब भी और सिविच अगली गेंद वे टॉप की दिशा पर इस गेंद वो खेला है मिलेगा एक रन और यहां पर बिस फिल्डिंग हुई है दोस्तों गेंद जाएगी चार रन के लिए जी हां दोस्तों यहां पर मार्कम से चूख हुई और गेंद चली गई है चार रन के लिए शांदार चौका संजू एक मिनट दोस्तों यह संजू सब्चन ने तिलक वर्मा के बल्ले साता हुआ नारायन विथ मिनी ब्लॉगिंग ने हमें सब्सक्राइब कर दिया वेल्कम नारायन भाई आपका स्वागत है सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है अपना प्यार बढ़ाते रहें लाइक करके और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करके लिजार्ड विलियम्स की अगली गेंद आएगी सामरे रहेंगे संजू सैंसन 36.2 वर हुए हैं भारत का स्कॉर 173 विकेट के नुक्सान पर कालू वालिया जी ने हमें सब्सक्राइब कर दिया बहुत बहुत धन्यवाद आपका कालू वालिया जी स्वागत है आपका चैनल पर और साथी बच्चपन डिलाइट ने भी सब्सक्राइब कर दिया वेलकम बच्चपन डिलाइट आपका भी बहुत-बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब करने के लिए शुक्रिया इसी बीच बड़ा शॉट संजू सैमसन ने इस गेंद को खेल दिया है लोंग आउन दिशा में और गेंद गई है सीधा चौके के लिए शानदार चौका संजू सैमसन के बल्ले साता हुआ तो अब धीरे-धीरे रन्मरान की रफ्तार बढ़ती जा रही और बहुत जरूरी है इस वक्त भारत के रन्रेट पे जाफा करने की संजू सैमसन ने एक चौका जड़ा अभी थोड़ी देर पहले हमने तिलक वर्मा के बल्ले से भी चौका देखा था तो इस वर्मा की पहले तीन गेंदों सही नौर रना चुके हैं देखना अगली गेंद पर क्या होता है नरेश रथवाजी ने हमें सब्सक्राइब कर दिया वेलकम नरेश भाई आपका स्वागत है अगली गेंद ओर की चौथी गेंद लिजाड विल्यम्स की सामने है संजू सैंसन अगली गेंद और इस गेंद को खेल दिया है बैकवर्ड पॉइंट पे मिल जाएगा तीन रन क्या चौका मिलेगा जी नहीं यहां पर बहुत ही बल्या फिल्डिंग किया है केशो महराज ने तीन रन मिलता हुआ 36.4 वर भारत 117 रन तीन विकेट के नुपसान पर विल्यम्स की पाँचवी गेंद सामने होंगे संजू सामसन यहां पर बहुत बढ़िया मौका है संजू सामसन के पास शतक बनाने का कोई तिलक वर्मा भी धीरे धीरे अपने अर्द शतक के काफी करीब पहुँच चुके हैं काफी गेंदे बाकी हैं काफी ओर्स बाकी हैं तो ऐसे में दोनों ही खिलाली बड़े स्कोर तक पहुंच सकते हैं 76 रणों की साज़ेदारी दोनों ने अब तक की है 108 गिंदो पर अगली गेंद लिजाड विलियम्स की सामने होंगे तिलक वर्मा भोजपूरी आर्केस्ट्रे ने हमें सब्सक्राइब किया आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगली गेंद बाउंसर डिलिवरी सर के उपर से निकली है गेंद तिलक वर्मा लेगंपायर की तरफ देखते हुए पर लेगंपायर ने इसे नो बॉल नहीं दिया है ए ब्रित ने हमें सब्सक्राइब किया बहुत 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 शुक्रिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी मित्रों का जितने भी मित्र हमें सब्सक्राइब करें और साथी साथ वीडियो को लाइक कर रहे हैं पवन कुमार जी ने भी सब्सक्राइब किया वेलकम वर्मा ने की थी काफी अद तक मेकप किया है एक समय उनका स्ट्राइक रेट मातर 28 कतब धीरे-धीरे 62 तक पहुंच गया है अब तक उन्होंने एक छक्का तीन चौका जड़ा है संजू सैमसन की बात करने तो उन्होंने पांच चौका जड़ा है जे-ई-एस्पिरेंट ने हमें सब्सक्राइब किया वेलकम, आल दी बेस्ट फॉर अपकमिंग एक्जाम आपका बहुत बश्च शुक्रिया सब्सक्राइब करने के लिए लिजार्ड विलियम्स के साथ और से 43 रना है तो चलिए अब वापस से केशव महराज को बुला लिया गया है गेंद बाजी करने के लिए 6 और पर उन्होंने 14 रन दिये हैं तो देखा जो तो इस्पिन के लिए अच्छा यह विकेट है तो ऐसे में कुल्दीप यादव का ना होना तो भारत के लिए देखा जाए तो थोड़ा निराश करने वाला हो सकता है सैतित दश्मल अब एक ओवर हुए हैं भारत का स्कोर 189 रन है तीन विकेट के नुक्सान का है इस भीच अगली गेंद केशो महराज की फैक्टे डिलिवरी कदमों का इस्तमाल गेंग गई है केशो महराज देखना है क्या एक सफलता अपनी टीम को जिला पाते है या नि परहाल अच्छी बल्लेबाजी तिलक वर्मा और संजू सैम्सन की तरफ से होती भी 40 पर आप चुके हैं तिलक वर्मा यानि की काफी करीब हैं अपने अर्जशतक से मातर 10 रन दूर है केशो महराज अपनी गेंद को करते हुए सामने रहेंगे तिलक वर्मा इससे पहले हमने देखा था केशो महराज ने काफी परिशान किया था तिलक वर्मा को लगातार दो मैडल्स उन्होंने दे दिये थे अगली गेंद केशव महराज की पाचवी गेंद सामने होंगे संजू सैमसन आपस्टम की गेंद इस गेंद को हलके हाथ से खेला बल्ले बाजने कोई रन नहीं आता हुआ साज़ेदारी की बात करें तो 114 गेंदों पर 80 रनों की साज़ेदारी हो चुकी है इन दोनों ही बल्ले बाजों के बीच और के अगली गेंद केशव महराज की संजू सैमसन ने इस गेंद को उठा दिया है लॉप्टेट चॉट गेंद जाएगी चार रन के लिए कदमों का इस्तमाल इनसाइड आउट गेंद लॉप्ट पे गई है वन बाउंस ओवर दी रोप चार रन के लिए शाणदार चॉका सग्जू सैमसन के बल्ले साता हुआ देवानंद जी ने हमें सबस्क्राइब कर दिया बहुत बहुत शुक्री आपका सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवा जो हमें सबस्क्राइब कर रहे आपका नाम चार्ट और स्क्रीन दोनों पर दिखाया जा रहा है तो चली ओवर की समामती हो गई है, साथ रना है इस ओवर से, 38 ओवर के बाद भारत 183 विगेट के नुकसान पर दूसरी गेंद केशव महराज की, आपके लिजाड विलियम्स की, पहली गेंद पे कोई रह नहीं, दूसरी गेंद के सातार है, सामने तिलक वर्मा है, नौर अंदूर है अपने आर्जश्टक से, क्या लग रहा दोस्तों क्या तिलक वर्मा अर्दश्टक पूरा करेंगे, कितने लोगों को लग रहा है कि आज तिलक वर्मा अर्दश्टक बना जाएंगे, आप अपनी राय चाट पर ज़रूर बताईएगा, यस या फिर नो पे, और इसी बीच अगली गेंद, शानदार चौका लगा दिया तिलक वर्मा ने, शौट पेस्ट जलिवरी पुल किया है, गेंद तेजी के साथ जा रही है, स्क्वैल लेकिन इशा पे चार रन के लिए, शानदार चौका दिलक वर्मा के बल्ले साता हुआ, अब यह भी नैतिक यादव जी नहीं हमें सब्सक्राइब किया, और साथी साथ निलेश यादव ने भी हमें सब्सक्राइब कर दिया, बहुत-बहुत शुक्रिया, 38.2 वर्पे भारत 189 रन है, तीन विकेट के नुकसान पहाँ है, तो यहाँ पर मनप्रित शर्मा कह रहे हैं, यस, तिलक वर्मा अर्दश्यतक बनाएंगे, रिश्री मंडल का भी कहना है, यस, तो काफी लोग कह रहे हैं कि तिलक वर्मा के बल्ले से अर्दश्यतक आएगा, बच्पन डिलाइट कह रहे हैं, यस, माई फ्यूचर इस स्टार्ट कह रहे हैं, यस, हमार साथ यूवी आ चुके हैं, अब्दुर रह्मान अंसारी जी हैं, सुनिल पटेल हैं, कार्तिक वर्मा जी हैं, सबका बहुत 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 शुक्रिया, के एनल जीरो सेवन ने भी स सब्सक्राइब कर दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तो चलिए लिजार्ट विलियमस अपने अगली गेन के साथ, अभी अभी सिंगल लेकर के तिलक वर्मा ने, स्ट्राइक सौपी है, संजू सैमसन को देखना है, बची गेन्दो पर, संजू सैमसन कैसी करते हैं, बल सब्सक्राइब करें, ताकि आपका भी नाम डिस्प्ले पर दिखाया जा सकें, तो चलिए बढ़ते हैं अगली गेन के तरफ, और ये लिजे रितेश भाई ने सब्सक्राइब किया, और ये लिजे संजू सैमसन ने शांदार शोट खेल दिया है, गेन गई है फौर दी मैक् सैमसन ने बेरासी के नीजी स्कोर पर खेल रहे हैं, और ये लिजे पिछली गेन्द नो बॉल थी, यानि कि आने वाली गेन्द होगी फ्री हिट, क्या बात है दोस्तों, कई सारे मितर में सब्सक्राइब कर रहे हैं, MPG ने भी सब्सक्राइब कर दिया है, तो शांदार बल् एक और छक्का देखने को मिलेगा, जी नहीं, छक्का नहीं, सिर्फ एक ही रन मिल पाया है, अगली गेन्द टांगों पर पठकी हुई गेन्द थी, इस गेन्द को स्क्वैल लिक के दिशा पर खेला जरूर पर गेन्द सीधा फिल्डर के पास गई, एक रन मिलता हुआ संज इस वीच अगली गेन्द इस गेन्द से रन नहीं आएगा, यहाँ पर कोई रन नहीं आता हुआ, अब एक गेन्द बाकी इस उवर से, 49 वावर चल रहा है आखरी गेन्द वर के अगली गेन्द, लिजार्ड विलियम्स की आखरी गेन्द होने वाली है, सामने होंगे तिलक वर्मा और इस गेन्द से रन नहीं आएगा, और इसी के साथ ओवर की समापती हो चुकी है, 49 ओवर के बाद भारत का स्कोर 193 विकेट के नुक्सान पर तो चलिए अब आखरी के 11 ओवर बाकी है, 11 ओवर पर देख रहा है, भारत का स्कोर क्या होगा, और मुझे लग रहा है कि 260 बन सकते हैं क्योंकि देखें तो कई आक्रमक हिटर जो है हमारे टीम के वो आने बाकी ही है, तो चलिए अब बढ़ते आगे, लिजाड विलियम्स के बाद अब देखने, अगला ओवर किसे सौपा जा रहा है, अगली गेंद लेकर के रहे हैं, चार रंदूर अपने अर्दुश्टक से तो चलिए 49 दश्मल अब दो वर के बाद भारत का स्कोर 200 रन हो चुका है, दोस्तों सिंगल के साथ भारत ते अपने सवे रन को पूरा किया है, और कि अगली गेंद बैक फूट पर आ करके इस गेंद को खेलते वे बल्ले बाज नजर आये थे, और ये लिजे साज़ेदारी भी सौरणों की हो चुकी है, क्या आप बात है दोस्तों, तो शांदार पार्टनर्शिप होती हुई संजू सैमसन तिलक वर्मा के बीच, संजू सैमसन मातर 15 रन दूर है अपने शतक से, तो चली अब देख रहा है क्या भारती ये बल्ले बाज यहाँ पर अपना अर्दर्शिप पुरा कर पाएंगे, अगली गेंद की तरफ बढ़ते हैं, अगली गेंद लेकर के आते हुए, संजू सैमसन के लिए केशो माहराज कदमों का इस्तमाल, सी देबल असे गेंद को खेला जरूर पर गेंद वापत से केशो माहराज की ही पास आती हुई, कोई रन लेने का मौका नहीं, 49.5 वर हो गए हैं और भारत का स्कूर 202 रन है, तीन विकेट के नुकसान पर, इन 60 गिन्दों पर भारत को कम से कम 60 रन तो बनाने होंगे, अगर इस मैच को जीतना है तो है, तो बहुत अच्छी यहाँ पर साजीतारी बनती हुई, संजू सैमसन और तिलक वर्मा के बीच, और बीच में ऐसा लगा, जब तिलक वर्मा काफी ज़्यादा गेंद खा रहे तो लगा कि आज शायद उनका काफी खराब दिन है, पर बाद में अपने आपको सम्हाला और अच्छी स्ट्रोक भी लगाए, और देखिए अब काफी करीब आचुके हैं अपने अर्जश्रा तक से, 40 वर बीच गए हैं, भारत कैस्कोर 203 रन है, तीन विकेट के नुकसान पर, बर्गर ने अपने 6 वर की गेंद बाजी पर 31 रन देकर के एक सफलता प्राप्त की, यह अपने 7 वर को डालेंगे, सामने होंगे संजू सैमसन, और यह लिजे, संजू सैमसन ने छक्का जड़ दिया है, बर्गर की गेंद, गेंद की लाइन पर आए, और इस गेंद को मिड़ विकेट के उपर से खेल दिया है, फॉर दी मैक्सिमम, शांदार छक्का, संजू सैमसन के बल्ले से आता हुआ, बहुत ही बेहतरीन छक्का, मात्र अब 8 रन दूर है अपने शतक से संजू सैमसन, क्या बात है, क्या वन डे में अपता पहला शतक जड़ पाएंगे संजू सैमसन, चालिज दशमलव एक उवर पे भारत 209 रन थीन विकेट के नुक्सान पर, बहुत ही बेहतरीन बल्ले बाजी संजू सैमसन की, सभी में तुर से रिक्वेस्ट है, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं का तो जल्दी कर दे, अगली गेंद नैथन बर्गर की दूसरी गेंद, क्या संजू सैमसन के बल्लेच से एक और बड़ा शॉट आएगा, तुबर की अगली गेंद अंदरात भी गेंद को बैक फूट प्या करके खेल दिया, स्क्वाइल लेक पे पहला रन तेजी के साथ पूरा किया, दूसरे रन के लिए भाग पड़े और पूरा भी कर लिया, 211 पे भारती टीम संजू सैमसन चारानवे पे एक शॉट दूर है, एक छक्का दूर है संजू सैमसन अपने एतिहासिक शतक से, अगली गेंद बर्गर की सामने संजू सैमसन, चॉट पिश टेल लिए इस गेंद को फुल किया है, गेंद जारी स्क्वाइल लेक की दिशा पे मिलेगा एक रन, 40.3 ओवर पे भारत का स्कोर है, अब 212 रन का तीन विकेट के नुकसान पे, बर्गर की चॉटी गेंद सामने तिलक वर्मा, बायहत के तेज गेंद बाज बर्गर, सामने हैं बायहत के बलेवाज, तिलक वर्मा दो रन दूर हैं अपने अर्दश्रतक से, अच्छी गेंद इस गेंद को कट करने की कोशिश में थी, पर गेंद उच्छाल मारती हुई, निकल गई बल्ले की उपर से गेंद कई सी रहा, एंडरिक क्लासन के दस्तानों पे कोई रन नहीं आता हुआ, 40.4 ओवर पे भारत का स्कोर, 212 रन है, तीन विकेट के नुकसान पर, तो आने वाले बल्ले बाज रिंकु सिंग है, वाशिंग गटन सुन्दर है, देख रहा है उनकी बल्ले बाजी कैसे होने वाली है, 40.4 ओवर पे भारत, 212 तीन विकेट के नुकसान पर, और इसी भी जगली गेन, तिलक वर्मा ने चौका जड़ दिया है, चौके के साथ पूरा के अपना अर्दशतक, शान्दार बल्ले बाजी, तिलक वर्मा की शान्दार अर्दशतक जड़ा दिया है, 40.5 ओवर पे भारत, 212 तीन विकेट के नुकसान पर, तिलक वर्मा ने शान्दार 75 गेंदों पर बना दिये हैं, 52 रन, वहीं संजू सामसन ने 104 गेंदों पर बनाये, 95 रन, बहुत अच्छी पारी तिलक वर्मा की, बहुत ही कठिन परिष्टिती पर बल्ले बाजी की और शान्दार बल्ले बाजी की इन्होंने, आखरी गेंद है बर्गर की, सामने तिलक वर्मा, और इस गेंद को आगे बढ़ करके खेलने की कोशिश में थे, पर गेंद को कनेक्ट नहीं कर पाए और गेंद चली गए विकेट कीपर के पास, एक्तालीस ओर की समापती के बाद भारत दोस्व इलारन तीन विकेट के नुकसान पर, तो अब इंटेंट साप हो चुका है, अच्छी तेज गती के साथ बल्ले बाजी करने की कोशिश में भारती बल्ले बाज दिख रहे हैं, और अच्छी सोच है क्योंकि देखा जा तो बल्लेबाजी अभी बाकी है रिंकु सिंग आने बाकी है वाशंगेटन सुन्दर के साथ सत अक्षर पटेल भी आने बाकी है तो यहाँ पर शायद भारती टीम 260-270 रंतक बना पाने में कामयाब हो सकती है अमरे साथ सद्धू जी जुड़ चुके हैं प्रिंस गुपता हैं हमारे साथ पडोसी की आत्मा जुड़ चुके हैं गुड़ी सिंग है धर्मेंदर कुमार जी जुड़े हैं सबका बहुत बहुत शक्रिया जुड़ने के लिए और नए मित्रो से नरोद रहेगी कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो यहां से अब केश्व महराज को गेंदबाजी थवाई है गपतान एरेन मारकरम ने पहली गेंद पर सिंगल कंजू सैमसन ने सिंगल लिया है अब 96 पर पहुंच चिके हैं संजू सैमसन चार रन दूर अपने शतक से वहीं तिलक वर्मा के पास स्ट्राइक आई है जो की 52 रन पर खेल रहे है महराज की दूसरी गेंद का सामना करते हुए तिलक वर्मा जिनके इंतजार में हमारे काफी जादा सब्सक्राइबर्स थे तिलक वर्मा के शांदर पारी की समापती हुई और यहाँ पर ए 116 रन की जो बढ़िया साजिदारी थी वो तूट चुकी है तो आने वाले बल्लेबाज रिंकु सिंग तो 77 गेंदों पर 22 रन बनाया अभी अभी तिलक वर्मा ने बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी की तिलक वर्मा ने तो चलिए अब आने वाले बल्लेबाज तिलक रिंकु सिंग तो फिलाहल हम यहाँ देख पा रहे हैं दोस्तों रजत पटिदार ने सुले गेंदों पर 22 रन बनाया है साही सुदर्शन ने सुले गेंदों पर 10 रन बनाया है संजु सैमसन बल्लेबाजी कर रहे है 96 रन बना करके वहीं केल रहूल 22 गेंदों पर 35 रन बना करके आउट हुए था और अभे भी तिलक वर्मा उट हुए है 77 गेंदों पर 52 रन बना करके संजु सैमसन काफी करीब है अपने शानदार शतक से केशव महराज ने सफलता दिलाई तिलक वर्मा का विकेट उन्होंने दिलाया है तीसरी केंदी सुवर की केशव महराज की तरफ से स्ट्राइक पाएंगे रिंकु सिंग हाठ हीट और बल्लेबाज रिंकु सिंग देखना इनकी बल्लेबाज याज कैसी होती है नए मितुर से नरोध रहेगी कि लाइक करके चनल को सब्सक्राइब कर दे अबार साथ मन्पृत शर्मा जी जुड़ चुके हैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका तो चली केश्व महानाज की तीसरी गेंद सामने होंगे रिंकु सिंग अगली गेंद फ्लाइटेट डिलिवरी इस गेंद को खेला है कवर छेतर पर फिल्डर के पास जाईगी गेंद कोई रन लेने का मौका नहीं रिंकु सिंग थोड़ा वक्त लेंगे फ़र उसके बाद जब खुलेंगे तो ताबड तोड बल्ले बाजी जरूर करेंगे अगली गेंद और ये लिजिए अगली ही गेंद पर बड़ा प्रहार कर दिया है रिंकु सिंग ने पहला चौका दूसरी ही गेंद पर कदमों का इस्तमाल गेंद को लॉंक आप के दिशा पे खेला है वन बाउंस उवर ती रोप चार रन मारो महेंदर सिंग धोनी के बल्ले से जिस प्रकार से शॉट साते थे वैसा ही शॉट रिंकु सिंग ने लगाया है बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाज रिंकु सिंग एक सालीस दर्शमलव चार ओवर पे भारत दोसो एकीस चार विकेट के नुक्सान पर केशव महराज की पाँचवी गेंद सामने है रिंकु सिंग बहुत ही बढ़िया यहाँ पर चौका जड़ा रिंकु सिंग ने और चौके के साथ अपना खाता खुला अगली गेंद केशव महराज की आखरी गेंद देखना है रिंकु सिंग इस प्रकार से खेलते हैं इस गेंद को संजु सैंसंस सिर्फ चार रंदूर है अपने शतक से और उमीद है कि वो अपना शतक ज़रूर पूरा करेंगे अगली गेंद इस गेंद को हलके हाथों से खेलते हुए बल्ले बाज तो चलिए अब ओर की समापती हो चुकी है सिंगल लेकर के स्ट्राइक अपने पास बना रखेंगे रिंकु सिंग 42 ओर बीद का है भारत का इसको 22 रन है चार विकेट के नुकसान पर आखरी आठ वर बाकी है अब देखना इन आठ वर पर अगर 80 रन बन जाए तो 300 तक भी भारती टीम पहुँच सकती है तो देखना रहे का दिलचस्प भारती टीम का स्कोर क्या होने वाला है सभी मित्र सरुरोध है वीडियो को लाइक करें कई लोगों ने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा तो चलिए आखरी के आठ ओवर बाकी है बर्गर गेंद बाजी पे आ रहे हैं अपना आठ ओवर करेंगे सामने रहेंगे रिंकु सिंग तो रिंकु क्या इस ओवर पे कम से कम 15 रन बनाएंगे पहली गेंद आते भी सब्सक्राइब की सामने रिंकु सिंग आपस्रम के बाहर की गेंद कट किया इस गेंद को पॉइंट की दिशा पे गेंद गई हाला कि फिल्डर वहां मौजूद है रन लेने का मौका नहीं 42 डश्मल वेक वर पे भारत 222 चार विकेट के नुकसान पर दूसरी गेंद बर्गर की सामने रहेंगे रिंकु सिंग और ये लिज़ अगली गेंद उठा दिया है रिंकु सिंग ने फॉर दी मैक्सिमम शांदार छक्का लगा दिया है बहुत ही बेहतरीन छक्का पुल किया गेंद गई है फाइन लेग लॉंग लेग की दिशापे छक्के के लिए इस शांदार छक्का रिंकु सिंग के बल्ले साता हुआ 42 दश्मलव दो वर हुए हैं भारत कैसको 228 रन चार विकेट के नुकसान पर शांदार बल्लेबाजी रिंकु सिंग की तावल तोड़ कर रहे हैं बल्लेबाजी कोई डर नहीं कोई भै नहीं कोई खौफ नहीं बर्गर की तीसरी गेंद का सामना करते हुए रिंकु सिंग क्या एक और बड़ा शॉट आएगा और की अगली गेंद के साथ बर्गर हाने की यह अच्छी गेंद थी और नहीं मिलता हुआ तीसरी गेंद से तो बहुत ही जबरदस्त छक्का लगाया था अभी अभी यह रिंकू सिंग ने उच्छाल मारती हुई गेंद अंत तक देखा इस गेंद को और इस गेंद को ना मारने का मलाल दिख रहा है काफी निराश अपने आपसे रिंकू सिंग कट अगर करते हैं तो शायद थर्डमैन के दिशा पर यह गेंद जा सकती थी चौके के लिए बैल इस दश मेलव तीन ओवर हुए हैं भारत 228 सार विकेट के नुक्सान पर अगली गेंद लेकर के आते हुए बरगार और यह लिए लेक्स्टम के बाहर की गेंद इस गेंद को फाइन लेकी दिशा पर खिल दिया एक रन के लिए स्ट्राइक पर संजू सैंसन रहेंगे ओह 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 यहाँ पर आधी पिछ तक आ गए थे रिंकु सिंग पर मना किया संजू सैंसन ने दूसरा रन लेने से तो अब ऐसे में संजू सैंसन के पास मौका है अपना शतक पूरा करने का क्या चौका लगाएंगे संजू सैंसन बर्गर की पांचवी गेंद संजू सैंसन के लिए आने वाली है तो चली अगली गेंद की तरफ बढ़ते हैं बाए हाथ के तेज गेंद बाज आते हुए आपस्टम की लाइन इस गेंद को हलके हाथों से खेलते हुए बले बाज रन लेने का मौका नहीं पैयारिश दशमलों पांच वर पे भारत का स्कोर 239 चार विकेट के नुकसान पे संजू सैंसन मातर चार रंदूर है अपने शतक से वहे रिंकू सिंग भी आते ही आकरमा के शॉट्स खेल रहे है चौका छका सब लगा दिया है अगली गेंड बर्गर की सामने रिंकू सिंग और इस गेंड पर सिंगल ले लिया है आपके जिएगा संजू सैंसन ने सिंगल लिया है तो स्ट्राइक अपने पास बनाया रखेंगे संजू सैंसन 97 पे पहुँच चुके है तीन रन दूर आवा अपने शतक से 43 ओवर की समापती के बाद भारत 230 चार विकेट के नुक्सान पर आठर ना है इस ओवर से उदित रावस तहब हमारे से जुले है वो है रितू इंडिया है विशकेश गेमिंग है मनप्रीत शर्मा जी जुल के है सबका बहुत बहुत शुकरिया बहुत बहुत धन्यवाद जुले रहने के लिए अपना प्यार देने के लिए और की अगली गेंद आती भी और अब देख रहा है गेंद बाजी पे कौन आ रहे हैं केशोब महराज आ रहे हैं तो केशोब महराज की पहली गेंद संजू सैमसन है सामने एक ही रन मिल पाएगा पहली गेंद पर सिंगल मिला है और अब 98 पे पहुँच चुके हैं संजू सैमसन तो भारत का स्कूर बढ़ करके अब 232 का हो चुका है रिंगू सिंग ने सिंगल लिया है संजू सैमसन को सभी चाह रहे हैं कि संजू सैमसन जल से जल अपना श्रतक पूरा करें अगली गेंद लेकर करके आते होई केशोब महराज इस गेंद को मेडाउन के दिशाबे खेला है बल्लेबाज ने एक रन के लिए और एक बार फिर से संजू सैमसन के पास स्ट्राइक गई तो क्या लग रहा दोस्तों क्या अब संजू सैमसन का शतक आएगा तो संजू सैमसन के शतक के इंतजार में सभी लोग है 45.3 वर हुए है भारत 233 है चार विकेट के नुकसान पर केशव महराज अपने अगली गेंद के साथ सामने रहेंगे रिंकू सिंग और यहाँ पर एक ही रन मिलेगा यानि कि 99 पर पहुंच चुके है रिंकू सिंग एक रन दूर अपने शतक से स्ट्राइक पर रिंकू सिंग है आखरी की दू गेंदों पर बड़ाई शॉट्स के कलाश में दिखेंगे रिंकू सिंग केशव महराज अपना दसवा ओर कर रहे हैं ओर की पांचवी गेंद के साथ अगली गेंद रिवर्स करने की कोशिश आले की कनेक्ट नहीं कर पाए हैं कोई रन नहीं मिलता हुआ इस गेंद से 43.4 ओर हुए हैं भारत का इसकोर 233 है चार विकेट के नुकसान पर केशव महराज की अगली गेंद और इस गेंद पर सिंगल लेकर के वापस से स्ट्राइक सौब दी है संजू सैमसन को क्या इस गेंद पर शटक लगेगा दोस्तों संजू सैमसन अपने पहले शटक के काफी करीब आचुके हैं तो चलिए देख रहा है क्या संजू सैमसन का शटक आएगा सभी मित्रो से रिक्वेस्ट है वेडियो को लाइक करते रहे अगर आप भी चाते हैं संजू सैमसन का शटक इसी ओवर पर आए तो नए मित्रो सनूरोधे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये लिजे इसी के साथ सिंगल के साथ पूरा क्या अपना शटक शानदार शटक संजू सैमसन के बल्ले से आता हुआ बहुत ही बेहतरीन शटक जड़ दिया है शानदार संजू सैमसन के बल्ले से आता हुआ बहुत जरूरी बहुत शानदार शटक बहुत बेहतरीन पारी खेल गए संजू सैमसन बहुत बेहतरीन खिला ली है टीम से आना जाना लगा था वंडे सिरीज में मौका मिला और मौके पे चौका लगा दिया है संजू सैमसन का शानदार शतक आ गया है बहुत बेहतरीन बहुत शानदार शतक संजू सैमसन के बल्ले साता हुआ 110 गेंदों पे बना दिये है 100 रन कॉप यहां से 6 और का खेल बाकी है अब इन 36 गेंदों पर देखना है भारती टीम अपने स्कोर को कहा तक बढ़ा पाती है जित्ते में तरे जुल रहे हैं वीडियो को लाइक है जरूर करें अगर आपने अब तक नहीं कर रखा है तो साथी साथ चानल को सब्सक्राइब जरूर करें भारत बनाम दक्षन अफरेका के बीचे मुकाबला चलता हुआ तीसरा वंडे मैच है निरनाएक मुकाबला एक तरसे फाइनल मुकाबला है तो चलिए अब ब्यूरन हैंडिक को गेंद बाजी थमाई गई है अपना पहला गेंद करते हुए हैंडिक सामने रहेंगे रिंकु सिंग अब कीजिगा संजू सैम्चन और अभी अभी सिंगल लिया संजू सैम्चन ने मिड़ी विकेट की दिशा पे खेला गया शॉट एक रन के लिए स्ट्राइक पे रिंकु सिंगाएंगे 24.1 का खेल हुआ है भारत का सुआ इस्कोर 236 रन है चार विकेट के नुकसान पर 44.1 कोर पे भारत 236 चार विकेट के नुकसान पर हैंडिक सिंग की दूसरी गेंद सामने रहेंगे रिंकु सिंग लगनी गेंड ऑप्स्टम के बाहर की गेंड को खेल दिया डीप एक्स्ट्रा कवर पे एक रन के लिए बल्लेबाद से रिंको सिंग ने स्ट्राइक पे वापस से सैंसन आएंगे पहली दो गेंडों से दो सिंगल आया है एक बड़े शॉट के इंतजार में हैं हम लोग गेंड रिंको सिंग 12 गेंडों पे 15 रन बना करके वहीं संजू सैंसन 111 गेंडों पर 101 रन पर है हमारे साथ सोनू विलेजर हैं कई सारे मितर जोड़ चुके हैं बचपन डिलाइट है गुंटी सिंग युल गई है सबका बहुत बहुत शुक्रिया जोड़ने के लिए तबाम मितर सनुरोध है अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें अगर आपके कोई मितर है जो कि आपके ही तरग क्रिकेट के बड़े दीवाने हैं और क्रिकेट अपडेट्स उन्हें टीवी से पहले चाहिए तो चवालिस दश्पलव तीन ओवर पे भारत 238 चार विकेट के नुक्सान पर हैंडिक्स की गेंद बाजी चौती गेंद सामने हैं रिंकु सिंग और हालक इस गेंद से रन नहीं आ पाया है तो देखा जाये तो अब तक 10 गेंद बीद गए हैं और अब तक कोई बॉंडरी नहीं नजर आई है तो जिस प्रकार की शुरुवात रिंकु सिंग ने दिलाई थी उस पर थोड़ा सा विराम लगता हूँ दिख रहा है देखना है यहाँ पर अगला बड़ा शॉट का बात है अगली गेंद और इस गेंद पर मिलेगा सिंगल 44.5 वर बी थे भारत का स्कुर 249 चार विकेट के नुकसान पर हैंडिक्स की आखरी गेंद सामने संजू सैमसन 45 वर चल रहा है और ये लिजिंस गेंद को उठा दिया है गेंद जाएगी 40 मैकसिमम आखिरकार छक्का लगी गया शानदार छक्का संजू सैमसन के बल्ले सा आता हुआ बहाती बहती बेट इंचका तो चलिए अब आखरी के पांच वर्च बाकी है 30 गेंदों पर भारत को बना रहे क्या और 40 रन बनेंगे 30 गेंदों पर 50 रन भी बन सकते हैं अगर ऐसा होता है तो 55 रन ही क्यों ना बन जा और भारत 300 तक पहुंच जाए तो चलिए अगली गेंद की तरह बढ़ते हैं लिजाड विलियम्स गेंद बाजी पर हैं बल्ले बाजी पर रिंकु सिंग है पहली गेंद लेकर के आते हुए लिजाड विलियम्स खाला की गेंद से रन नहीं बन पाया है भारती टीम यहाँ से बड़े स्कोर की तलाश में यह गेंद थोड़ी देखा जाये तो फुल टॉस जैसी थी आने की डिप कर रही थी ऐसे में लेग अंपायर की तरफ देख रहे हैं रिंकु सिंग लेग अंपायर ने नो बॉल का इशारा नहीं किया है आने वाले बलेबाज होंगे अक्षर पटेल वाशिंग इटन सुन्दर तो ऐसे में बलेबाजी बाग की है तो दो बलेबाजों के पास लाइसेंस इस वक्त क्रीस पे दोनों ही बलेबाजों के पास किये बड़ा शॉट खेलें लॉटेड शॉट खेलें और भारती टीम को 300 के आसपास पहुँचाने की कोशिश करें अगली गेन होगी विल्यम्स की और इस गेन पर सिंगल लिया है स्ट्राइक सॉफ दी गई है संजू सैमसन को लिजाड विल्यम्स की तीसरी गेन का सामना करेंगे संजू सैमसन यह 46 ओवर चल रहा है दोस्तों इस ओवर के बाद 4 ओवर का खेल बांकी रह जाएगा तो संजू सैमसन ने आज बेहतरीन पारी खेलिए शांदार शतक बनाया है और यह लिजे संजू सैमसन ने इस गेन को उठा दिया है हाला कि आउट हो जाएंगे एक शांदार पारीकांत आता हुआ एक सो आठ के नीजी स्कोर पर संजू सैमसन हो गए है आउट बड़ा शॉट खेला था पर मिस्टाइन कर बैठे गेन्द को पकड़ लिया गया है दोस्तों रेजा हैंडिक्स ने इस गेन को पकड़ा है बहुत ही बेहतरीन पारी की समापती और हम देख पा रहे है लिजार्ड विल्यम्स हाथ मिलाते वे नजर आ रहे है संजू सैमसन से तो बहुत ही बढ़िया यहां पर क्रिकेट स्प्रिट देखने को मिल रहा है सभी दक्षिन अफरी की खिलाड़ी इस वक्त हाथ मिला रहे हैं संजू सैमसन से उनकी शांदार पारी की वज़े से तो आज बहुत ही जबर्दस्त पारी खेल गए संजू सैमसन आने वाले बल्लेबाज हैं अक्षर पटे एलड़ पैतालीस दश्मल अफ तीन ववर्पे भारत का स्कोर 245 विकेट के नुकसान पर तो एक सो आठ रन की शांदार पारी खेल गए संजू सैमसन 108 गिंदो पर 114 तो अब अगले बल्लेबाज के रूप में आ रहे हैं अक्षर पटेल तो चलिया अगले गेंद की तरफ बढ़ते हैं तो अभी अभी संजू सैमसन शांदार 114 गिंदो पर 108 रन बना करके आउट हुए हैं केल राहूल ने 22 गिंदो पर 35 रन बनाया थे तिलक वर्मा ने 52 रन बनाया रिंकु सिंग फिलहाल बल्ले बाजी कर रहे हैं 17 पर और अब उनका साथ देने आया हैं अक्षर पटेल तो चलिया अब 45 दश्मल अब 3 ओवर का खेल हुआ है भारत का स्कूर 246 है पाच विकेट के नुकसान पर अगली गेंद ओवर की चौती गेंद होगी 247 रन का देखना अक्षर पटेल क्या बड़े बड़े शॉट्स लगाएगे 45 दश्मल अब 3 ओवर के भारत 247 पाच विकेट के नुकसान पर अगली गेंद लिजाड विलियम्स की आते ही इंको सिंग के लिए कि अज़े पीशने जी नीचे चाईम जीचे जीचे हैं कि अज़ेखी देख़ सेब स्माश आब धो रहं क्ट ले ऩंवा कि अप्रोब विप्के अप्रोब इस लुटनी अगली गेंद लेकर के आतवे लिजाड विलियम्स सामने रिंको सिंग इस गेंद को बीबस को लेकर दिशा पे खेला गया शॉट मिलेगा सिंगल रिंको सिंगो स्ट्राइक पक्चर पटे लाएंगे 46 में ओर की आखरी गेंद आने वाली अब तक चार रना है देखना है इस गेंद पर क्या कोई बड़ा शॉट आता है भारत का स्कोर फिलहाल 249 रन का है पांच विकेट के नुकसान पर भारती टीम बड़े स्कोर की तरफ बढ़ती ही दिख रही है एक समय ऐसा लग रहा था जब लग रहा था कि शायद भारत की टीम 200 रन भी नहीं बना पाएगी पर बहुत ही जब अरदस्त पारी हमें संजू सैंसं तिलक वर्मा और अब रिंको सिंग की तरफ से देखने को मि 46 ओवर के बाद भारत 249 पांच विकेट की नुकसान कर रहे है तो आखरी के 4 ओवर पे देख रहा है क्या कुछ होता है और ये लिजे आख ये हैंडिक्स की पहली गेन और इस गेन पर चौका लगा दिया है रिंकू सिंग ने बेहतरीन चारण रिंकू सिंग के बलने सा आता हुआ इस गेन को खेला बैकवर्ड पॉइंट की दिशा पे फिल्डर नहीं पकड़ पाई इस गेन को शांदार चारण के लिए गेन गई है तो चलिए अब धीरे धीरे देखा जाए तो ये स्कोर अब आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है 47 वावर्श चल रहा है और भारत का स्कोर अब 253 पर पहुँच चुका है अगली गेन वाइड हो जाएगी तो जितरे अतिरिक तरण आते रहे हैं भारत के लिए उतना ये बढ़िया बात है हैंडिक्स ने 7.1 और पे 45 रन देकर के एक सफलता प्राप्ट की है भारती टीम अब देख रहा है क्या 280 तक पहुँच पाती है या नहीं अगली गेन के साथ रहेंगे हैंडिक्स आ रहे हैं सामने रिंकु सिंग हमार साथ दीपांशु कुमार ये जुड़ गया है तो ये वन्डे मैच दीपांशु भाई 50 ओवर का मुकाबला निर्भय भाई हमारे साथ हैं निर्भय भाई कहारें कि भारती टीम 300 बना लेगी ये थोड़ा मुश्किल है रितु इंडिया है हमारे साथ उधित राओ जी जुड़ चुके है सबका बहुत-बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए सबका शुक्रिया तो चलिए अगली गेन की तरफ बढ़ते हैं सभी नए मित्र सरुरोध है कि आप लोग वीडियो को लाइक करके चानल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि जब भी आप करते हैं चानल को सब्सक्राइब तो स्क्रीन पर दिखाया जाता है आपका नाम अभी अभी सिंगल लिया है रिंकू सिंग ने स्ट्वाइक अब सौम दी गई है अक्षर पटेल को हैंडिक्स की गेन अक्षर पटेल ने इस गेन को उठा दिया है पर आउट हो जाएंगे एक बार फिर से हमने देखा इस प्रकार से अक्षर पटेल कई बार आउट हुए है बड़ा शॉट लगाने की प्रयास में सीमा रिखा के ठीक पहले कैच कर लिए गए तो एक अच्छा कैच लिया गया है और अक्षर पटेल एक रन बना करके मातर हो गए आउट च्याली तरश मलव तीन ओवर पर भारत 256 विकेट के नुकसान पर तो अब आगले बल्लेबाज के रुपे वाशुंगिटन सुन्दर आएंगे देखना है क्या वो कुछ अच्छी स्टुक लगा पाते है या नहीं अप्षर पटेल तीन गेंदो पर एक रन बना करके हुए हैं आउट भारत के स्कोर 46 दश्मलग तीन ओवर के बाद 256 विकेट के नुकसान पर यह आटिकल 315 अक्षर पटेल अक्षर यही करते हुए आउट होते हैं कोशिश करते हैं पर सीमा रेखा से पहले ही उन्हें कैच आउट कर लिया जाता है तो अब तक देखा जाये तो रविंदर जडीजा के रिप्लेस्मेंट के रूपे ने देखा जा रहा है पर अब तक बहुत जाद इंप्रेस इन्हों नहीं किया है रामा कश्यप जी ने हमें सबस्क्राइब किया भी अभी आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपका नम चैट और स्क्रीन दोनों पर दिखाया गया है तो चलिए अब बढ़ते हैं अगली गेन की तरफ बढ़ते हैं ओवर की चौथी गेन है हेंडिक्स की तरफ से सामने होंगे वाशिंगिटन सुन्दर 24 वर्षी वाशिंगिटन सुन्दरा है बल्ले बाजी करने के लिए अगली गेन हेंडिक्स की पहली गेन इस गेन को कलाई के साथ स्क्राइब लेकि दिशाफे मोडा बल्ले बाजीन मिलेगा एक राने पाचवी गेन हेंडिक्स की सामने होंगे रिंकु सिंग और यह लिए एक वाइड आया है तो जितने अथिरिक्तर ना आया है उतना बोनस है भारत के लिए एक वाइड आया अभी अभी हेंडिक्स की तरप से 46.4 वर पे भारत 256 विकेट के नुकसान पर बहुत बड़ी वाइड सी दोस्तों लेक स्टंप के काफे बाहर इस गेंद को फेका था बल्ले गेंद बाजने पांचवी गेंद के साथ आएंगे हेंडिक्स सामने रिंकु सिंग थिंस वर्ड ने हमें सब्सक्राइब कर दिया है आपका धन्निवाद तो चलिए अब देखते हैं भारती टीम अब बचे तीन ओर पे कहां तक पहुंचती है यानि कि 19 गेंद मातर बाकी रह गया है 20 गेंद पे 40 रन देखते हैं क्या कुछ होता है आने वाले बल्ले बाज के रूपे हम देख पा रहे हैं आश्टिप सिंग हम नीचे आते हुए नजर आ रहे हैं डेसिंग रूम से प्रियंका सिंग जी ने हमें सब्सक्राइब किया वेलकम प्रियंका जी रामा कश्यब जी ने भी सब्सक्राइब किया था और साथे साथ फिल्म स वर्ल ने भी कर दिया हमें सब्सक्राइब सब का बहुत बहुत धन्यवाद तो चलिए हैंडिक्स की आकरी गेंद से मिलेंगे एक रन 10 रन आहें इस ओवर से रिंकु सिंग के पास जितना जादा स्ट्राइक आया उत्रा सही होने वाला है 47 ओवर की समापती भारत 269 विकेट के नुकसान पर तो अभी अभी और तर तारा मती जाधु जी ने सबस्क्राइब किया है थैंक्यू सो मच किंग सिद्धु जी ने भी हमें सबस्क्राइब कर दिया है प्रमोध कुमार सिंग ने सबस्क्राइब किया है होमवर्क बाई आरके सर ने सबस्क्राइब किया है आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगली गेंद लिजार्ड विलियम्स की पहली गेंद वर्ष्टूंगिटन सुन्दर ने सिंगल लेकर के स्ट्राइक सॉप दी है रिंकु सिंग को देखना बचे 5 गेंदों पे क्या रिंकु सिंग बड़े शॉट्स लगाएंगे 47.1 ओवर पे भारत 260 रन 6 विकेट के नुकसान पर खाना जाटते हैंने सबस्क्राइब किया विल्कम आपका स्वागत है अगली गेंद दूसरी गेंद लिजार्ड विलियम्स की सामने रिंकु सिंग 20 गेंदों पर 24 पे हैं रिंकु सिंग एक चक्का उन्होंने अब तक जड़ा है दो चौका उन्होंने जड़ा है अगली गेन पे सिंगल ही मिल पाएगा स्ट्राइक पे चले जाएगा वाशिंगे टन सुन्दर यॉरकर गेन थी इस गेन को फ्लिक किया गेन गई थी स्क्वार लेक की दिशा पे और अब सिंगल के साथ वाशिंगे टन सुन्दर मोर्चा समालते हुए अश्विन बारिया सजोरा ने हम सबस्क्राइब किया शैलजू खान ने सबस्क्राइब किया है शैजू खान ने आपका भी धन्यवाद रेखा खुशी ने सबस्क्राइब कर दिया और यह लीज imitate वाशिंगेटन सुंदर ने तो चौका जड़तिया है शान्दाद चारन वाशिंगटन सुन्दर के बल्ले साता हुआ सुन्दर के बल्ले से सुन्दर चौका आया है 47.3 ओवर हुए हैं भारत का स्कोर है 265 रन का छे विकेट के नुकसान पे भारती टीम का स्कोर पहाँ चुका है 265 पे वजए पासवान जी ने सब्सक्राइब कर दिया है वेलकम और साथी साथ मयंक गेमिंग ने भी हमें सब्सक्राइब किया आपका भी धन्यवाद और यहाँ पर अगली गेन पर बड़ा शॉट खेलने की कोशिश में थे नहीं कनेक्ट कर पाई इस गेन को वाशिंग इटन सुन्दर डॉट आता हुआ पिछली गेन से स्कूप करने की कोशिश में नजर आ रहे थे देखना अगली गेन पर क्या होता पांच भी गेन लेकर के लिजाड विलियम से सामने है वाशिंग इटन सुन्दर और यह लिजे इस गेन को वाइड के लिए खेल दिया है वाइड कर दिया है गेन बाज और सिंगल के लिए भी दॉड पड़े है बले बाज पूरा भी कर लिया सिंगल बहुत ही बहतरीन दॉड लगाई थी रिंकू सिंग ने इससे पहले की थ्रो आ पाता रिंकू सिंग पहुंच गया इस्ट्राइकर एंड पे तो दो रन मुफ्त के मिलते हुए तो चली अब स्ट्राइक पे रिंकू सिंग है दो गेंदे इस ओवर की बांकी है आदिती भाई ने हमें सब्सक्राइब किया बहुत बर शुक्रिया और साथ ही यूवी वर्मा जी ने भी सब्सक्राइब कर दिया है 47.4 ओवर पे भारत का स्कोर 268 रन है छे विकेट पे सिंगल लिया रिंकू सिंग ने स्ट्राइक पाएंगे वाशंगे टन सुन्दर देखना इस ओवर की अंतिम गेंद पे क्या करते है इस ओवर के बाद दो ओवर का खेल यानि की बारह गेंदे रह जाएंगी प्रिंकू सिंग ने तो एक ओवर पे 25 रन भी बना है देखना है क्या वैसी कुछ पारी आज खेलेंगे सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है बने रही हमारे साथ लाइक करें साथ इसाथ चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने नहीं किया हो तो अगली गेंद पर मिलेगा दो रन यानि कि स्ट्वाइक रिंकू सिंग के पास ही रहने वाला है 48 ओवर के बाद भारत 276 विकेट के नुकसान पर आखरी 12 गेंदे देखना है रिंकू सिंग क्या कुछ करते हैं तो आखरी दो उवर बांकी है देखना है इन दो उवर पे क्या ताबल तोड रन बनते दिखेंगे तो चलिए इस वक्त टीम इंडिया का स्कोर 270 रन है 48 ओवर के बाद हैंडिक्स कर रहे हैं गेंद बाजी पहली गेंद रिंकू सिंगल ही ले पाए है श्ट्राइक दे दे गई है अब वाशिंग गटन सुन्दर को आले कि बल्ला काफी ताकतवर तरीके के साथ जरूर घुमाया था पर गैप नहीं ढूड़ पाया जिस कारेंट से एक ही रन मिल पाया है अब इस स्ट्राइक पर वाशिंग गटन सुन्दर आया है देख रहे हैं सुन्दर क्या एक और सुन्दर चौका चका लगाएंगे सब मित्रों से रिक्वेष्ट दोस्तों आप अपना प्यार देते रहें लाइक करते रहें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब और ये लिजे वाशिंग गटन सुन्दर ने चौका लगा दिया है तो उम्मीदे हैं रिंकू सिंग से पर रन बरा रहे हैं वाशिंग गटन सुन्दर 275 पर अब टीम इंडिया का स्कोर पहुंच चुका है 48.2 वर के बाद हैंडिक्स की दूसरी गेंद पर शांदार चौका जड़ा है लॉंग लेक की दिशापे वाशिंग गटन सुन्दर ने 48.2 वर हो गए भारत का स्कोर 275 रंच चे विकेट पर अगली गेंद हैंडिक्स की तीसरी गेंद होगी सामने होंगे वाशिंग गटन सुन्दर तीसरी गेंद हैंडिक्स की क्या एक और बड़ा शाट आएगा वाशिंग गटन सुन्दर बिल्कुल आउट आप से लेबसा करके वेतरी बल्ले बाजी कर रहे हैं और की अगली गेंद यॉरकर गेंद बल लाडाया मिलेगा एक रहन स्ट्राइक पाएंगे रिंकु सिंग तीन गेंदे मिली है रिंकु सिंग को इस ओवर की खेलने की देखना है क्या अगली गेंद पर छकाएगा अगली गेंद हैंडिक्स की सामने हैं रिंकु सिंग और की अगली गेंद इस गेंद को खेल दिया है लोंग आउन की दिशा पर हलाकि डीप पर फिल्डर मौझूद एक ही रन मिल पाएगा रिंकु सिंग को स्ट्राइक पर वाशिंगेटन सुन्दर आएंगे पांच वी गेंद का सामना करेंगे इस ओवर की वाशिंगेटन सुन्दर 48 दश्मलव 4 ओवर भारत का स्कोर 237 अच्छे विकेट के नुकसान पर और ये लिजे वाशिंगेटन सुन्दर ने गेंद को उठागर के खेल दिया है गेंद हवापे है और आउट हो जाएंगे बड़ा शॉट खेलने की कोशिश में अपना विकेट दे बैठे वाशिंगेटन सुन्दर पुल टॉस डिलिवरी थी लॉंग ओपे खेला गया शॉट था पर बहुत ही बड़िया फिल्डिंग की गई है लॉंग ओफ पे वनना गेंद सीधा च्छके के लिए जा सकती थी अडन मारकरम का शानदार फिल्डिंग तो 14 रन बना करके सुन्दर हुए आउट 48 दश्वलों पांच वर के बाद भारत 277 विकेट के नुकसान पर अब आखरी और बाकी है दोस्तों इस गेंद के बाद और अब जाद से जादा गेंद रिंकू सिंग को ही खेलने पड़ेंगे भारत ने अब तक 237 रन बना लिये हैं 6 गेंदे बाकी हैं 7 गेंदे और बाकी हैं 9 गेंदों पर 14 रन बना करके वाशिंग का टन सुन्दर हुए हैं आउट आने वाले बल्ले बाज होंगे भारती देज गेंद बाज आश्टिप सिंग हैंडिक्स की आखरी गेंद का सामने करते हुए आश्टिप और दूसरी छोर पे रिंकू सिंग 24 गेंदों पर 28 रन बना करके खेल रहे हैं सभी में तोस्ते रिक्वेश्ट अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर दीजेगा साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और इसी बीच हम देख पा रहे हैं आश्टिप सिंग ने आते ही छक्का जड़ दिया है क्या बात है दोस्तों आश्टिप सिंग तो च्छा गए है सिंग इस किंग 49 और पे भारत का इसको 283 रन आकरी की 6 गिंदों को खेलने का मौका मिलेगा रिंकू सिंग को क्या बात है आश्टिप ने तो मजा ही दिला दिया तो चलिए अब आकरी की 6 गिंदे बाकी हैं देखना है इन 6 गिंदों पे भारती टीम का 300 तक पहुँच पाएगी तो चलिए बहुत जबरदस्त खेल आगे बढ़ता हूँ नजर आ रहा है भारती टीम करीब है अब 300 से तो चलिए अब बर्गर कर रहे है यहाँ पर आखरी ओवर सामने रहेंगे रिंकू सिंग रिंकू सिंग से उमीदे हैं कि वो बड़ी भी पारी खेल करके दिखाएं बड़े शॉट्स लगाते वे दिखें और यह लिजे रिंकू सिंग ने इस ओवर की पहली गेन पे मार दिया है चौका घुटना टिकाते वे लॉंग आपके दिशा पे शक्ति शाली प्रहार गेन गई है चार रण के लिए 49.वेक ओवर पे भारत 287 साथ विकेट के नुकसान पर बहुत ही बहुत ही बहुत ही शानदार तो यहाँ से 13 रंदूर है सिवी चगली गेन नैथनबर्गर की और इस गेंद को उठा दिया है पौर्दी मैक्सिमम छक्का लगा दिया है शानदार छक्का रिंकू सिंग के बल्ले से आता हुआ दिस इस आउसम स्कुआयल लेक के दिशापे खेल दिया है इस गेंद को गेंद सभी फिल्लर के सर के उपर से निकलती हुई उडती हुई चली गई है चखके के लिए भारती टीम का इसको 293 रं सिर्फ 7 रंद दूर है शतक तीसरे 300 रंद से भारती टीम रिंकु सिंग ने कर दिया है कमाल देख रहा है अगली गेंद पर क्या होता पहली दो गेंदों से ही दसरन बना दिया है रिंकु सिंग ने अगली गेंद बर्गर की तीसरी गेंद सामने है रिंकु क्या लगेगा एक और बड़ा शाट सबी नए मित्रों से रिक्वेस्ट है अगर आप भी क्रिकेट के बड़े शौकीन है तो हमें जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब वीडियो को लाइक करना मद भूलिएगा अगली गेंद लेकर के बरगा रोवर की तीसरी गेंद को डालने वाले हैं सामने हैं रिंकु सिंग बड़ा शौक केला था गेंद काफी देर तक ऊपर थी ऐसा लगा गेंद चक्के के लिए जाएगी पर ठीक सीमा रेखा से पहले इस गेंद को पकड़ लिया गया है अगर इस गेंद को कैच नहीं किया जानो तो गेंद छक्के के लिए ही जाती एक शांदार पारी किसम आपती भारते का स्कोर 49.3 और पे 293 रन आठ विगेट के नुकसान पर बहुत ही बेहतरीन पारी खेलेगा रिंकु सिंग 27 गेंदों पर ताबर तोल 38 रन और लगभग इस गेंद को छक्के के लिए पहुंचा ही दिया था तो पिछ दोस्तों बहुत बुरी नहीं है बल्लेबाजी के लिए पता नहीं उस वक्त केल रहुल और तिलक वर्बा ने बहुत धीमी खेल क्यों दिखाई थी तो चलिए यहाँ पर 27 गेंदों पर 38 रन बना करके आउट हो गए हैं रिंकु सिंग अब देखना आने वाले बल्लेबाज के रूप में कौन आने वाले हैं क्या मुकेश कुमार आंगे या अविश्खान आंगे अविश्खान आ रहे हैं अविश्खान अगले बल्लेबाज के रूप में आने वाले हैं देखना आखरी के तीन गिंदों पर ये जो बल्लेबाज हैं बल्ला तो घुमाएंगे बस लख पे है अगर बल्ले पे गेंद आ गई तो बड़ा शौट आप में देखने को मिल सकता है तीन सोरन बन जा तो मजा ही आजा है घंद शाम गुपता तो चली अब बढ़ते हैं अगली गेंद की तरफ सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है लाइक जरूर कीजेगा अगर आपने नहीं किया है साथ ही साथ चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा अगर आपने हमें सब्सक्राइब अब तक नहीं किया हो तो तो चली अब अगली गेंद और की चौथी गेंद लेकर के आत वे बर्गर सामने है नय बल्लेबाज आविश खान बड़ी बॉंडरी है जिस कारण से हमने देखा कि गेंद लगभग लगभग चक्का होते होते कैच आउट कर लिया गया बल्लेबाजो को वाशिंगेंटन सुन्दर अक्षर पटेल और थोड़ी देर पहले दिंकु सिंग वैसी आउट वैसी बीच अगली गेंट पर सिंगल 294 भारत का स्कोर क्या बचे दो गेंदों पर आच दिब लगाएंगे छक्का अगर छक्का लगता तो भारती टीम 300 तक पहुंच जाएगी तो चलिए अब देखते हैं अगली गेंट पर क्या होता है नेथन बर्गर की अगली गेंद और इस गेंद को खेल दिया डीप कवर पे डीप फिल्डर मौजूद मिलेगा एक रन 49.5 वर पे भारत 295 आठ विकेट के नुक्सान पर 49.5 वर पे भारत 295 आठ विकेटों के नुक्सान पर और इसी बीच आखरी गेंद और बाई पे मिलेगा सिंगल दोस्तों तो 296 रन ही बन पाया है तो चलिए दोस्तों पहली पारी की समापती हो चुकी है भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 वर पे बना लिये 296 रन और आज शांदार पारी खेली संजू सैमसन ने तो भारत बनाम दक्षिन अफरीका के बीच यह तीसरा मुकाबला खेला जा रहा है इससे पहले एक-एक दो मुकाबले हुए जहां पे दोनों ही टीमों ने एक-एक मुकाबला जीता है पहला मुकाबला भारती टीम ने वहीं दूसरा मुकाबला दक्षिन अफरीका टीम ने जीता था तो अब ऐसे में यह जो सिरीज है एक-एक से बराबरी पे आ चुकी है तो यह तीसरा मुकाबला निरनायक मुकाबला है जो तै करेगा कौन सी टीम बनेगी इस सीरीज की विजेता टीम तो आज टॉस एक बर फिट से दक्षिन अफरीकी कप्तान एडन मारकरम नहीं जीता उन्होंने टॉस जीत करके गेंदबाजी चुनी नियोता दिया भारती टीम के कप्तान को भारती टीम को पहले बल्ले बाजी करने का तो भारती टीम में कुछ बदलाव हमें देखने को मिली तो पहले प्लेइंग 11 आपको जल्दी से बता देते हैं उसके बाद आपको पूरा स्कोर कार्ड दिखा देंगे तो भारत की टीम में दो बदलाव आज किये गए हैं आज रजट पटिदार को मौका मिला है और वो आए हैं रुतुराज गायकवाट के स्थान पर वहीं वाशिंगेटन सुन्दर को आज मौका मिला है ये आए हैं कुल्दीप यादव के स्थान पर भारती टीम की शुरवात क करने के लिए आये थे एक मिनेट दोस्तों आपको पूरा स्कोर काड़ दिखा ही देते हैं रजत पटिदार और साइस उदर्शन ने की थी आज पारी की शुरुवात तो कैसा रहा आज भारती टीम की कैसी रही बल्लेबाजी जल्दी से आपको दिखा देते हैं जित्ते बे मितर जुल रहा हैं उन सभी मितर से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को जरूर लाइक करें और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मद भूलिएगा बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए शतक लगाया और अपने वंडे करियर का पहला शतक जड़ दिया है संजू सामसन ने उन्होंने 114 गेंदो पर बनाए 108 रन तो शानदार पारी खेली आज संजू सामसन ने केल राहूल ने भी एक बढ़िया पारी खेली थी हाले कि काफे धीमी पारी रही उनकी 35 गेंदो पर उन्होंने 12 रन बनाए तिलक वर्मा ने अड़ शतक लगाया गेंदो पर 7 रन और अविश्कान ने 2 गेंदो पर 1 रन बनाया वहीं गेंदबाजी की अगर बात करें तो दक्षिन अफरीका की तरप से सबसे सफल रहे थे हैंडिक्स जिन्होंने 9 वर पे 63 रन देकर के 3 सफल ताइम पर आपकी नांद्रे बर्गर को 2 सफल ताइम मिली लि देखना भारती टीम क्या दक्षिन अफरीका को 296 से के अंदर में रोक पाने में कामयाब हो पाती है या नहीं तो चलिए देखना है दोस्तों भारत की गेंदबाजी कैसी होने वाली है भारत के पाथ अच्छे एक खासे गेंदबाज हैं अगर हम भारत की गेंदबाजी पर भारती टीम ने उस मुकाबले को जीता था आज मौका करो या मरो का है क्योंकि यह निरनायक मुकाबला गर्स मैच में थोड़ी भी चूक होती तो सिरीज दक्षिन अफरीका जीत जाएगी तो ऐसे में भारती टीम हरहाल में कोशिश करेंगे इस मुकाबले को जीतने की और ह अब दक्षिन अफरीका की बल्लेबाजी भारत की गेंदबाजी शुरू होने वाली है तो देखना रहेगा दिल्चस्प आखिरकार भारती टीम किस प्रकार का खेल आज दिखाने वाली है सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है आप लोग जरूर अपना प्यार दें वीडियो को लाइक करके और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करके तो चलिए अब देखते हैं क्या कुछ होने वाला है क्या भारती टीम एक बड़ा स्कोर कर पाने में काम्याब हो पाती है या नहीं सबी मित्रों से रिक्वेस्ट है दोस्तों आप अपने दोस्तों के साथ भी जरूर साजा करें इस वीडियो को अगर आपके कोई दोस्त ने जोकि आपके यही तरग क्रिकेट के दीवाने हो तो तो चलिए दोस्तों पहली पारी की समावती हो चुकी है भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओर पे बना लिये 296 रन और आज शांदार पारी खेली संजू सैमसन ने तो भारत बनाम दक्षिन अफरीका के बीच यह तीसरा मुकाबला खेला जा रहा है इससे पहले एक-एक दो मुकाबले हुए जहां पे दोनों ही टीमों ने एक-एक मुकाबला जीता है पहला मुकाबला भारती टीम ने वहीं दूसरा मुकाबला दक्षिन अफरीका टीम ने ज प्रफटान एडन मारकरम नहीं जीता उन्होंने टॉस जीत करके गेंदबाजी चुनी नियोता दिया भारती टीम के कप्तान को भारती टीम को पहले बल्ले बाजी करने का। कि शुर्वात कैसी हुई जल्दी से आपको बता देते हैं स्कोर कार्ड पूरा दिखा देते हैं तो पारी की शुर्वात करने के लिए आये थे एक मिनट दोस्तों आपको पूरा स्कोर कार्ड दिखा ही देते हैं रजस फटीदार और साइस सुदर्शन ने की थी आज पारी की शुरुआत तो कैसा रहा आज भारती टीम की कैसी रही बल्लेबाजी जल्दी से आपको दिखा देते हैं जिते बे मितर जुल रहा है उन सभी मितर से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करें और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मद भूलिएगा तो रज़त पटिदार ने सुलह गेंद पर 22 रन बनाए शुरुवात अच्छी उन्होंने दिलाई थी तीन चौका एक शक्का लगाया था पर नांद्रे बर्गर की गेंद पर वो क्लीन बोल्ड हो गया थे साय सुदर्शन जिनके लिए पहला दो मुकाबला शांदार गया था आज मातर दसरन बना करके ही वो आउट वे वो अलबी डबली हो गये थे हैंडिक्स ने उनका विकेट लिया संजू सैम्सन को आज नंबर तीन पर उतारा गया और क्या शांदार बललेबाजी चीन होने बेहतरीन बललेबाजी करते वे शतक लगाया और अपने वंडे करियर का पहला शतक जल दिया है संजू सैम्सन prone तो शांदार पारी खेली आज स रिंकू सिंग ने काफी इंटर्टेनिंग पारी खेली 27 गेंदों पर उन्होंने 38 रन बनाये वही नीचले करम पर आते हुए अक्षर पटेल सस्ते में आउट हो गये थे 3 गेंदों पर 1 रन बना करके वाशिंग्टन सुंदर ने 9 गेंदों पर 14 रन बनाये थे आश्टिप सिं ने मातर 2 गेंदों पर 17 रन और आविश्कान ने 2 गेंदों पर 1 रन बनाया वही गेंदबाजी की अगर बात करें तो दक्षिन अफरीका की तरप से सबसे सफल रहे थे हैंडिक्स जिन्होंने 9 वर पे 63 रन दे करके 3 सफल ताइम पर आपकी नांदरे बर्गर को 2 सफल ताइ है 296 रन देखना भारती टीम क्या दक्षिन अफरीका को 296 से के अंदर में रोक पाने में कामयाब हो पाती है या नहीं तो चलिए देखना है दोस्तों भारत की गेंदबाजी कैसी होने वाली है भारत के पाथ अच्छे एक खासे गेंदबाज हैं अगर हम भारत की गेंदब हमार कामयाब हो पाते हैं नहीं हमने पहले वंडे में देखा था कि बहतरीन गेंदबाजी से भारती टीम ने उस मुकाबले को जीता था आज मौका करो या मरो का है क्योंकि यह निरनायक मुकाबलागर्स मैस में थोड़ी भी चूक होती तो सिरीज दक्षिन अफरीका जीत जाएगी तो ऐसे में भारती टीम हर हाल में कोशिश करें कि इस मुकाबले को जीतने की और हमारा साथ पूरे ही समय रहेगा भारती टीम के साथ बने रहीगा हमारे साथ थोड़ी देर में अब दक्षिन अफरीका की बल्लेबाजी भारत की गेंदबाजी शुरू होने वाली तो चलिए दोस्तों पहली पारी की समापती हो चुकी है भारत ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 50 ओर पे बना लिये 296 रन और आज शांदार पारी खेली संजू सैमसन ने तो भारत बनाम दक्षिन अफरीका के बीच यह तीसरा मुकाबला खेला जा रहा है इससे पहले एक-एक दो मुकाबले हुए जहां पे दोनों ही टीमों ने एक-एक मुकाबला जीता है पहला मुकाबला भारती टीम ने वहीं दूसरा मुकाबला दक्षिन अफरीका टीम ने ज कफ्तान एडन मारकरम नहीं जिता, उन्होंने टॉस जित करके गेंद बाजी चोनी नियोता दिया भारती टीम के कफ्तान को भारती टीम को भारती टीम को पहले बल्ले बाजी करने का, तो भारती टीम में कुछ बदलाव हमें देखने को मिली तो पहले प्लेइंग 11 आपको जल्ली से बता देते हैं उसके बाद आपको पूरा स्कोर कार्ड दिखा देंगे तो भारत की टीम में दो बदलाव आज किये गए हैं आज रजित पतिदार को मौका मिला है और वो आए हैं रुतुराज गायकवाट के स्थान पर वहीं वाशिंगेटन सुन्दर को आज मौका मिला है ये आए हैं कुल्दीप यादव के स्थान पर भारती टीम की शुर्वात क करने के लिए आये थे एक मिनेट दोस्तों आपको पूरा स्कोर काड़ दिखा ही देते हैं रजत पटिदार और साइस उदर्शन ने की थी आज पारी की शुरुवात तो कैसा रहा आज भारती टीम की कैसी रही बल्लेबाजी जल्दी से आपको दिखा देते हैं जिते वे मितर जुल रहा है उन सभी मितर से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करें और साथी साथ चानल को सब्सक्राइब करना मद भूलिएगा तो रजत पटिदार ने स्वल्ल गेंद पर 22 रन बनाए शुरुवात अच्छी उन्होंने दिलाई थी तीन चौका एक शक्का लगाया था पर नांद्रे बर्गर की गेंद पर वो क्लीन बोल्ड हो गया थे साय सुधर्शन जिनके लिए पहला दो मुकाबला शांदार गया था आज मातर दस रन बना करके ही वो आउट वे वो अलबी डबली हो गये थे हैंडिक्स ने उनका विकेट लिया संजू सामसन को आज नंबर तीन पर उतारा गया और क्या शांदार बल्लेबाजी की उन्होंने उन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी करते वे शतक लगाया और अपने वंडे करियर का पहला शतक जड़ दिया है संजू सामसन ने उन्होंने आड़ शतक लगाया, 77 गेंदों पर उन्होंने 52 रन बनाया, रिंकु सिंग ने काफी इंटर्टेनिंग पारी खेली 27 गेंदों पर उन्होंने 38 रन बनाया, वही नीचले करम पर आते हुए, अक्षर पटेल सस्ते में आउट हो गया थे, तीन गेंदों पर एक रन बना करके, व और पर 63 रन देकर के तीन सफल तायम पर आपकी, नांदरे बर्गर को दो सफल तायम मिली, लिजाड विल्यम्स को एक विकेट मिला, वियान मुल्डर को एक, केशव महराज को एक और एडन मारकरम ने 5 वर की गेंदबाजी की 19 रन दिये पर कोई सफल तायम महीं मिल पाई है तो यहां से अब भारत को डिफेंड करने हैं 296 रन, देखना भारती टीम क्या दक्षिन अफ्रीका को 296 से के अंदर में रोक पाने में कामयाब हो पाती है या नहीं, तो चलिए देखना है दोस्तों भारत की गेंदबाजी कैसी होने वाली है, भारत के पाथ अच्छे एक ख पाने में आश्टिप सिंग और मुकेश कुमार कामयाब हो पाते हैं नहीं, हमने पहले वंडे में देखा था कि बहतरीन गेंदबाजी से भारती टीम ने उस मुकाबले को जीता था, आज मौका करो या मरो का है क्योंकि यह निरनायक मुकाबलागर्स मैस में थोड़ी भी च तो चलिए दोस्तों पहली पारी की समाप्ती हो चुकी है, भारत ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 50 ओर पे बना लिये 296 रन और आज शांदार पारी खेली संजू सैमसन में तो भारत बनाम दक्षिन अफरीका के बीच यह तीसरा मुकाबला खेला जा रहा है, इससे पहले एक-एक, दो मुकाबले हुए जहां पे दोनों ही टीमों ने एक-एक मुकाबला जीता है, पहला मुकाबला भारती टीम ने वहीं दूसरा मुकाबला दक्षिन अफरीका टीम ने जीता था तो अब ऐसे में यह जो सिरीज है एक-एक से बराबरी पर आ चुकी है तो यह तीसरा मुकाबला निरनायक मुकाबला है जो तै करेगा कौन सी टीम बनेगी इस सिरीज की विजेता टीम तो आज टॉस एक बार फिट से दक्षिना फ्रीकी कप्तान एडन मारकरम न नहीं जीता उन्होंने टॉस जीत करके गेंदबाजी चुनी नियोता दिया भारती टीम के कप्तान को भारती टीम को पहले बल्ले बाजी करने का तो भारती टीम में कुछ बदलाव हमें देखने को मिली तो पहले प्लेइंग 11 आपको जल्ली से बता देते हैं उसके बाद आ पारी की शुरुवात करने के लिए आये थे एक मिनट दोस्तों आपको पूरा स्कोर कार्ड दिखा ही देते हैं रजस्पटीदार और साइस उदर्शन ने की थी आज पारी की शुरुवात तो कैसा रहा आज भारती टीम की कैसी रही बल्लेबाजी जल्दी से आपको दिखा देते हैं जित्ते वे मितर जुल रहा है उन सभी मितर से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करें और साथी साथ चैनल को सबस्क्राइब करना मद भूलिएगा तो रज़त पटिदार ने सुलह गेंद पर 22 रन बनाए शुरुवात अच्छी उन्होंने दिलाई थी तीन चौका एक शक्का लगाया था पर नांद्रे बर्गर की गेंद पर वो क्लीन बोल्ड हो गया थे साय सुगर्शन जिनके लिए पहला दो मुकाबला शांदार गया था आज मातर 10 रन बना करके ही वो आउट वे वो लबी डबली हो गये थे हैंडिक्स ने उनका विकेट लिया संजू सैमसन को आज नंबर 3 पर उतारा गया और क्या शांदार बल्लेबाजी की उन्होंने उन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए शतक लगाया और अपने वंडे करियर का पहला शतक जड़ दिया है संजू सैमसन ने उन्होंने 114 गेंदो पर बनाए 108 रन तो शांदार पारी खेली आज संजू सैमसन ने केल राहुल ने भी एक बढ़िया पारी खेली थी हाले की काफे धिमी पारी रही उनकी 35 गेंदो पर उन्होंने 20 रन बनाए तिलख वर्मा ने आडश्य शतक लगाया इसत्तर गेंदो पर उन्होंने 52 रन बनाया रिंकू सिंग ने काफी इंटर्टेनिंग पारी खेली 27 गें पर एक रन बनाया। रोक पाने में कामयाब हो पाती है या नहीं। रोक है क्योंकि या निरनायक मुकाबलागर्स मैच में थोड़ी भी चूख होती तो सिरीज दक्षेन अफरीका जीत जाएगी। तो ऐसे में भारती टीम हर हाल में कोशिश करें कि इस मुकाबले को जीतने की और हमारा साथ पूरे ही समय रहेगा भारती टीम के साथ बने रहीगा। थोड़ी देर में अब दक्षेन अफरीका की बल्लेबाजी भारत की गेंदबाजी शुरू होने वाली है। तूसरा मुकाबला दक्षेन अफरीका टीम ने जीता था तो अब ऐसे में यह जो सिरीज है एक-एक से बराबरी पे आ चुकी है। तो यह तीसरा मुकाबला निरनायक मुकाबला है जो तै करेगा कौन सी टीम बनेगी इस सिरीज की विजेता टीम। आपको पूरा स्कोर काड दिखा देंगे। भारत की टीम में दो बदलाव आज किये गए हैं आज रजित पटिदार को मौका मिला है और वो आए हैं रुतुराज गायकवाट के स्थान पर वहीं वाशिंगेटन सुन्दर को आज मौका मिला है यह आए हैं पुल्दीप यादव के स्थान पर भारती टीम की शुरुवात कैसी हुई जल्दी से आपको बता देते हैं स्कोर काड पूरा दिखा देते हैं तो पारी की शुरुवात करने के लिए आये थे एक मिनट दोस्तों आपको पूरा स्कोर काड दिखा ही देते हैं रजत पटिदार और साइस सुदर्शन ने की थी आज पारी की शुरुवात तो कैसा रहा आज भारती टीम की कैसी रही बल्लेबाजी जल्दी से आपको दिखा देते हैं जित्ते वे मितर जुल रहा है उन सभी मितर से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करें और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मद भूलिएगा तो रज़त पटिदार ने स्वलन गेंद पर 22 रन बनाए शुरुवात अच्छी उन्होंने दिलाईती तीन चौका एक शक्का लगाया था पर नांद्रे बर्गर की गेंद पर वो क्लीन बोल्ड हो गया थे साय सुगर्शन जिनके लिए पहला दो मुकाबला शांदार गया था आज मातर 10 रन बना करके ही वो आउट हुए वो लबी डवली हो गये थे हैंडिक्स ने उनका विकेट लिया संजू सामसन को आज नंबर 3 पर उतार आगे और क्या शांदार बल्लेबाजी की उन्होंने उन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए शतक लगाया और अपने वंडे करियर का पहला शतक जड़ दिया है संजू सामसन ने उन्होंने 11 24 गेंदो पर बनाए 108 रन तो शांदार पारी खेली आज संजू सामसन ने केल राहूल ने भी एक बढ़िया पारी खेली थी हाले कि काफे धीमी पारी रही उनकी 35 गेंदो पर उन्होंने 20 रन बनाए तिलक वर्मा ने अड़ शतक लगाया है 77 गेंदो पर उन्होंने 52 रन करके वाशिंगटन सुंदर ने 9 गेंदो पर 14 रन बनाये थे आश्टिप सी ने मातर 2 गेंदो पर 7 रन और आविश्खान ने 2 गेंदो पर 1 रन बनाया वहीं गेंदबाजी की अगर बात करें तो दक्षिन अफरीका की तरप से सबसे सफल रहे थे हैंडिक्स जिन्होंने 9 औ अंदरे बर्गर को दो सफलताय मिली लिजाड विलियम्स को एक विकेट मिला वयान मुल्डर को एक केशव महराज को एक और एडन मारकरम ने 5 वर की गेंदबाजी की 19 रन दिये पर कोई सफलताओं नहीं मिल पाई है तो यहां से अब भारत को डिफेंड करने है 296 रन देख अच्छे एक खासे गेंदबाज हैं अगर हम भारत की गेंदबाजी पर नजर डालें तो तीन तेज गेंदबाज हैं आश्टिप सिंग, आविश्खान और मुकेश कुमार वहीं दो स्पिन गेंदबाज आज शामिल हैं अक्षर पटे और वाशिंगेटन संदर के रूप मे तो देखना है शुरवाती विकेट्स लेपाने में आश्टिप सिंग और मुकेश कुमार कामयाब हो पाते हैं नहीं, हमने पहले वन्डे में देखा था कि बहतरीन गेंदबाजी से भारती टीम ने उस मुकाबले को जीता था, आज मौका करो या मरो का है क्योंकि यह निरना बाजी भारत की गेंदबाजी शुरू होने वाली है, तो चलिए दोस्तों पहली पारी की समापती हो चुकी है, भारत ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 50 ओर पे बना लिए 296 रन और आज शांदार पारी खेली संजू सैमसन में, तो भारत बनाम दक्षिन अफरीका के तो अब ऐसे में यह जो सिरीज है एक-एक से बराबरी पे आ चुकी है, तो यह तीसरा मुकाबला निरनायक मुकाबला है जो तै करेगा कौन सी टीम बनेगी इस सिरीज की विजेता टीम, तो आज टॉस एक बार फिट से दक्षिन अफरीकी कप्तान एडन मारकरम नहीं जीत तो भारत की टीम में दो बदलाव आज किये गए हैं, आज रज़त पटिदार को मौका मिला है और वो आए हैं रुतुराज गायकवाट के स्थान पर वहीं वाशिंगेटन सुन्दर को आज मौका मिला है, यह आए हैं कुल्दीप यादव के स्थान पर भारती टीम की शुर करने के लिए आये थे एक मिनट दोस्तों, आपको पूरा स्कोर काड दिखा ही देते हैं, रज़त पटिदार और साइस उदर्शन ने की थी आज पारी की शुरुवात, तो कैसा रहा, आज भारती टीम की कैसी रही बल्लेबाजी जल्दी से आपको दिखा देते हैं, जितने दिलाई थी तीन चौका एक शक्का लगाया था पर नाइंद्रे बर्गर की गेन पर वो क्लीन बोल्ड हो गया थे, साइस सुधर्शन जिनके लिए पहला दो मुकाबला शांदार गया था, आज मातर दस रन बना करके ही वो आउट वे, वो LBW हो गया थे, हैंडिक्स ने उन एक सो आठ रन, तो श्चांदार पारी खेली आज संजू सामसन ने, केल राहूल ने भी एक बढ़िया पारी खेली थी, हाले कि काफे धीमी पारी रही उनकी 35 गेंदो पर उन्होंने 20 रन बनाए, तिलक वर्मा ने अडशतक लगाया है, 77 गेंदो पर उन्होंने 52 रन बनाए रिंकू सिंग ने काफी इंटर्टेनिंग पारी खेली 27 गेंदो पर उन्होंने 28 रन बनाए, वही नीचले करम पर आते हुए, अक्षर पटेल सस्ते में आउट हो गये थे, तीन गेंदो पर एक रन बना करके, वाशिंगटन सुंदर ने 9 गेंदो पर 14 रन बनाए थे, आश् बर्गर को दो सफलता है मिली, लिजाड विलियम्स को एक विकेट मिला, वयान मुल्डर को एक, केशव महराज को एक और एडन मारकरम ने 5 वर की गेंदबाजी की 19 रन दिये पर कोई सफलता हो नहीं मिल पाई है, तो यहां से अब भारत को डिफेंड करने है 296 रन, देखना भारती टीम क्या दक्षिन अफ्रीका को 296 के अंदर में रोक पाने में कामयाब हो पाती है या नहीं, तो चलिए देखना है दोस्तों भारत की गेंदबाजी कैसी होने वाली है, भारत के पाच अच्छे एक खासे गेंदबाज हैं, अगर हम भारत की गेंदबाजी पे नजर डालें, तो तीन तेज गेंदबाज हैं, आश्टिप सिंग, आविश्खान और मुकेश कुमार, वहीं दोस्तिन गेंदबाज आज शामिल हैं, अक्षर पटे और वाशिंगिटन संदर के रूप में, तो देखना है शुरवाती विकेट्स ले पाने में आश्टिप सिंग औ इस मुकाबले को जीतने की, और हमारा साथ पूरे ही समय रहेगा भारती टीम के साथ बने रहीगा, हमारे साथ थोड़ी देर में अब डक्षिन अफरिका की बल्लेबाजी भारत की गेंदबाजी शुरू होने वाली है, तो चलिए दोस्तों, पहली पारी की समाप्ती हो चु इस से पहले एक-एक, दो मुकाबले हुएं, जहां पे दोनों ही टीमों ने एक-एक मुकाबला जीता है, पहला मुकाबला भारती टीम ने वहीं दूसरा मुकाबला दक्षिन अफरिका टीम ने जीता था, तो अब ऐसे में यह जो सिरीज है, एक-एक से बराबरी पे आ चु बारती टीम को पहले बल्ले बाजी करने का तो भारती टीम में कुछ बदलाव हमें देखने को मिली तो पहले प्लेइंग 11 आपको जल्ली से बता देते हैं उसके बाद आपको पूरा स्कोर कार्ड दिखा देंगे तो भारत की टीम में दो बदलाव आज किये गए हैं आज रज पारी की शुरुवात करने के लिए आये थे एक मिनट दोस्तों आपको पूरा स्कोर काड दिखा ही देते हैं रजस फटिदार और साइस उदर्शन ने की थी आज पारी की शुरुवात तो कैसा रहा आज भारती टीम की कैसी रही बल्लेबाजी जल्दी से आपको दिखा देते हैं जितने वे मितर जुल रहा है उन सभी मितर से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करें और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मद भूलिएगा तो रजत पटिदार ने स्वलन गेंद पर 22 रन बनाए शुरुवात अच्छी उन्होंने दिलाई थी तीन चौका एक शक्का लगाया था पर नांद्रे बर्गर की गेंद पर वो क्लीन बोल्ड हो गया थे साय सुधर्शन जिनके लिए पहला दो मुकाबला शांदार गया था आज मातर दस रन बना करके ही वो आउट वे वो अलबी डबली हो गये थे हैंडिक्स ने उनका विकेट लिया संजू सैमसन को आज नंबर तीन पर उतार आगे और क्या शांदार बल्लेबाजी की उन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी करतेवे शतक लगाया और अपने वंडे करियर का पहला शतक जड़ दिया है संजू सैमसन ने उन्होंने 114 गेंदो पर बनाए 108 रन तो श्रांदार पारी खेली आज संजू सम्सन ने केल राहुल ने भी एक बढ़िया पारी खेली थी हाले कि काफे धीमी पारी रही उनकी 35 गेंदो पर उन्होंने 22 रन बनाए तिलक वर्मा ने अट शतक लगाया है वाशिंगटन सुन्दर ने 9 गेंदो पर 14 रन बनाये थे आश्टिप सीग ने मातर 2 गेंदो पर 7 रन और अविश्कान ने 2 गेंदो पर 1 रन बनाया डिफेंड करने है 296 रन देखना भारती टीम क्या दक्षिन अफ्रीका को 296 से के अंदर में रोक पाने में कामयाब हो पाती है या नहीं तो चलिए देखना है दोस्तों भारत की गेंदबाजी कैसी होने वाली है भारत के पाथ अच्छे एक खासे गेंदबाज हैं अगर हम भारत की गेंदबाजी पर नजर डालें तो तीन तेज गेंदबाज हैं आश्टिप सिंग, आविश्कान और मुकेश कुमार वहीं दोस्तिन गेंदबाज आज शामिल है अक्षर पटे और वाशिंगिटन संदर के रूप में तो देखना है शुरवाती विकेट्स लेपाने में आश्टिप सिंग और मुकेश कुमार कामयाब हो पाते हैं नहीं हमने पहले वंडे में देखा था कि बहतरीन गेंदबाजी से भारती टीम ने उस मुकाबले को जीता था आज मौका करो या मरो का है क्योंकि यह निरनायक मुकाबलागर्स मैच में थोड़ी भी चूख होती तो सिरीज दक्षेन अफरीका जीत जाएगी तो ऐसे में भारती टीम हर हाल में कोशिश करेगी इस मुकाबले को जीतने की और हमारा साथ पूरे ही समय रहेगा भारती टीम के साथ बने रहीगा हमारे साथ थोड़ी देर में अब दक्षेन अफरीका की बल्लेबाजी भारत की गेंदबाजी शुरू होने वाली है तो चलिए दोस्तों पहली पारी की समापती हो चुकी है भारत ने पहले तो फिलाल सभी खिलाडी अब आ रहे हैं मैदान की तरफ यानि के अब से थोड़ी देर में खेल की शुरूआत होने वाली है तो चलिए अब देखना है दोस्तों भारती टीम की कैसी रहने वाली है गेंदबाजी यहाँ से 300 गेंदों पर दक्षिन अफ्रीगा को जीतने के लिए 297 रन और पारी के शुरुवात करने के लिए रेजा हेंडिक्स आए हैं साथे इनके टीडे जोर्जी जिन्होंने लगातार बढ़िया बल्लेबाजी दिखाई और पिछले मैच में तो शांदार शदक भी बनाया था हमारे साथ शकुंतला रुंग्टा जी आचुके हैं ऐसे रुंग्टा है क्या बात है विल्कम रुंग्टा साहब आपका स्वागत है हमारे साथ थ्री ब्रदर्स हैं, हमारे साथ रॉयल किंग हैं, सबका बहुत-बहुत शुकरिया, बहुत-बहुत धन्यवाद, मोटो आचुकी हैं हमारे साथ, मोटो ब्लैक हार्ट का स्वागत है तो चलिए टॉरी डे जोहर जी पांच मुकाबलों पे 195 रन, 65 की ओसत से उन्होंने रन बनाया और पिछले मैच पे तो शांदार शतक भी लगाया था तो देखना रहेगा दिल्चस्प यहां से अब किस प्रकार का खेला आगे बढ़ता और गेंदबाजी लेकर के आ रहे हैं भारत के मुकेश कुमार तो मुकेश कुमार पहले ओवर के साथ आने वाले हैं देखना रहेगा दिल्चस्प भारती टीम आज इस मुकाबले को जीत करके सिरीज अपने नाम कर पाने में काम्याब हो पाती है या नहीं तो बने रही है हमारे साथ दोस्तों वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया है तो जल्ली से कर लें वीडियो को लाइक क्योंकि अब पूरे ही मुकाबले का लुट्व हम लोग साथ में उठाने वाले हैं तो पहला ओवर लेकर के भारत की तरफ से आ रहे हैं भारती तेज गेंद बाज मुकेश कुमार देखना है क्या जल्ली ही हमें विकेट मिल पाता है या नहीं तो पहली गेंद मुकेश कुमार की ओवर दी विकेट से सामने है रेजा हैं रेजा हैंडिक्स एक सिर्फ किराली मौजूद आके पट कोई गेंद क्रॉस बैटर शॉट्स इस गेंद को खेला है बल्ले बाजने फिल्डर के पास जाएगी गेंद कोई रन लेने का मौका नही तो खेल की शुरुवात हो चुकी है दोस्तों जित्ते विमित्र अभी अभी आए हैं अगर आपने डिनर कर लिया है तो बने रही हमारे साथ और लुथ पुठाते हैं इस शांदार मुकाबले का कोशिश करेंगे हम लोग कि अपने टीम को सपोर्ट करें और भारती टीम इस मैच के साथ-साथ इस सीरीज को भी जीत पाने में काम्याब हो जाया है तो मुकेश कुमार की अगली गेन इस गेन पर दो रन ले पाने में काम्याब है बल्ले बाज दो गेंदों पे दक्षिन अफ्रीका के स्कोर दो रन बिना किसी विकेट के नुकसान पे मुकेश कुमार अपने अगली गेंद के साथ सामने रहेंगे रीजा हेंडिक्स अमार सत् अमन जुड चुके हैं एस अमन का स्वागत है गौरव कुमार जी का स्वागत है मिश्टर सर्विष पठेल का स्वागत है विमला यादव जी नहीं में सब्सक्राइब करते हैं वेलकम विमला जी आपका नाम स्क्रीन पर और चाट पर दोनों पर दिखा दिया जा रहा है तो चलिए बढ़ते हैं आगे अगली गेंद लेकर के आते हुए मुकेश कुमार सामने रहेंगे रिजा हैंडिक्स दक्षिन अफ्रेका को यहाँ से 297 गेंदों पर जीतने के लिए चाहिए 295 रन अगली गेंद मुकेश कुमार की सामने हैं रिजा हैंडिक्स एक स्लिप किराली मौजूद है आपस्टम की गेंद इस गेंद को सीधे बल्ले से रोका बल्ले बाजने कोई रन नहीं मिलता हुआ चार गेंदों पर साउथ अफ्रेका का स्कुर्ट दो रन बिना नुकसान के तो भारती टीम को जल्द से जल्द पहली सफलता का इंतजार रहेगा अगर शुरवात में कुछ विकेट्स मिलते हैं तो दबाव में रन गती काफी धीमी होती है विपक्ची की विपक्च को कंट्रोल पे रखने के लिए जल्द से जल्द यहाँ पर पहला विकेट लेना पड़ेगा कुमार की अगली गेंदाती भी स्ट्राइक पे रहेंगे रेजा हेंडिक्स सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी वीडियो को अपना प्यार दें चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजीगा अगली गेंद के साथ मोकेश कुमार आते हुए टी डेज जौर जी ने अब तक कोई भी गेंद नहीं खेला और आखरी गेंद से भी कोई रन नहीं तो पहली ओवर से आया है दो रन एक ओवर के बाद दक्षिन अफ्रीका का इसकोट दोरन बिना किसी विकेट के नुकसान पर तो चलिए बादते हैं अगली ओवर की तरफ दूसरे ओवर की शुरुवात होगी और ऐसा लग रहा है कि आश्टिप सिंग आने वाले हैं गेंद बाजी करने के लिए हमारे साथ टी सी जॉट जोड़ चुके मोमेंट हैं सहारा हैं सद्दू जी हैं अलपेश भाई जोड़ के हैं गुड़ी सिंग हैं सबका बहुत बहुत धन्यवाद तो आश्टिप सिंग अगले ओवर के साथ आ रहे हैं अपना पहला ओवर डालने के लिए छे मुकाबलों पे छे विकेट हैं के नाम पांच विकेट यहोने एक बार लिया है दोस्तों जो कि इस वंडे सिरीज के पहले मैच पे ही लिया था आश्टिप सिंग की गेंद बाजी देखना है शुरुवाती विकेट एक बार फिर्ट से ले पाने में काम्याब होते हैं नहीं फिल्डर मौजूद कोई रन लेने का मौका नहीं एक गेंद पे शुर्णने इस ओवर साता हुआ भारती टीम जल से जल पहले विकेट की तलाश में दिख रही है आश्टिप सिंग से एक विकेट की तलाश में भारती कप्तान के एल राहुल शुरुवात में विकेट लेने के लिए जाने जाते हैं आश्टिप सिंग तो चली देखते हैं क्या एक बार फिट से शुरुवाती जट के दिलापारे में काम्याब होते हैं अनिल शर्मा जी ने हमें सब्सक्राइब किया वेलकम अनिल भाई और के अगली गेन बहुत अच्छी गेन स्विंग होती हुई डिलिवरी कट करने की कोशिश में थे बल्ले बाज गेन के ये सीधा विकेट कीपर केल राहुल के पास एक दश्मल अब दो वर हुए हैं साउथ अफरिका काई स्कोर दो रन बिरा की सीधा के नुकसान पर तबाम इतरों से रिक्वेस्ट हैं आप लोग वीडियो को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और के अगली गेन अब स्टम के बाहर की गेन बैक फूट प्याकर के इस गेन को रोका है बल्ले बाज ने कोई रन नहीं मिलता हुआ अगली गेन के साथ आते हुए आश्दिप सिंग और ये गेन हो जाएगी वाइड लेक्स्टम के काफी बाहर वाइट का शार कर दिया है अंपायर ने एक दश्मलब तीन वर पे दक्षिन अफरीका तीन रन पे बिराकिसी विकेट के नुक्सान कर रहा है आश्दिप सिंग अपने चौती गेंद के साथ आ रहे हैं और दिविकेट से आते हैं फिर तेज गेंद बाग आश्दिप सिंग लेक्स्टम की गेंद सीदेबल इस एक बार फिट से रोकने में काम है अब लबी डबलू करने की फिराक में दिख रहे हैं आश्दिप सिंग थोड़ी फुल पिस डिलिवरी इसको डाल रहे हैं एक दश्मल अव चार ओवर भार दक्षिन अप्रिका के स्कोर तीन रन है यहां से 290 गेंदों पर इन्हें जीतने के लिए चाहिए 294 रन अगली गेंद फुल करने की कोशिश बले के बाहरी किनारे को छूते हुई गेंद चली गई है चार रन के लिए पहला चौका आता हुआ दक्षिन अप्रिकी बल्लेबाज के बल्ले से लकी शॉट माना जाएगा दोस्तों इंटेंशनल खेला गया शॉट नहीं था यह तो चली अब अगली गेंद की तरब बढ़ते हैं आश्टिप सिंग की अगली गेंद हो जाएगी वाइड़ एक दश्मेलों पांच उवर हुए हैं दक्षिन अफ्रिका का स्कोर आठन बिना किसी नुक्सान के अगली गेंद आश्टिप सिंग की आखरी गेंद ले करके आते हुए सामने हैं डी जॉर जी बाएहाथ के बल्ले बाज हैं बाएहाथ के गेंद बाज का सामना करते हुए आकरी गेंद ओ ये अच्छी गेंद थी आपस्टरम की गेंद और यहां से देखा जा तो बीट हुए है बल्ले बाज गेंद गई है एक बार फिर से केल रहूल के पास दोवर की समयापती दक्षिन अफ्री का आठ रन बिना किसी नुकसान के रन गती है फिलहाल छे की और रिक्वाइड रन डिट शाहिए छे की और जो करन्ट रन बनाने की गती है वो है चार की दोवर के बाद साथ अफ्रीका का स्कोर आठ रन है बिना किसी विकेट के नुकसान पर तो 296 रन भारत में बना है और देखा जाए तो भारती बल्लेबाजों को काफी परिशानी हुई थी मिडल ओर्डर पर बल्लेबाजी करने के वक्त देखना है क्या वैसी कुछ समस्या अब यहाँ पर इन्हें मिल पाती है या नहीं दक्षिन अफरीकी खिलाडियों को मुकेश कुमार अपने दूसरे ओवर के साथ आ रहे है पहली गेंद और इस गेंद से कोई रन ही आता है वर स्ट्राइक पे है रेजा हेंडिक्स दूसरी गेंद मुकेश कुमार की होगी सामने होंगे रिजा हेंडिक्स और लिगस्टम के बाहर की गेंद चली गई है वाइड के लिए हलकी अपील कर रहे थे केल राहुल हाला कि गेंद पूरी तरह से वाइड है एक अतिरिक तरण दक्षिन अफरीका के एक हाते पर जुड़ता हुआ दो दश्मला वेक ओवर के बाद साउथ अफरीका का स्कोर है नौरन बिना किसी विकेट के नुकसान पर आने वाले गेंद बाज के रुपे हमें आविश्खान दिखने वाले हैं वाशेक एंडर सुन्दर को आज टीम का हिस्सा बनाया गिया है कुल्दी पियादव के स्थान पे तो वो भी जल्द ही गेंद बाजी करते वे दिख सकते हैं इससे पहले हमने देखा था उन्हेंने कई बार ओपनिंग की थी टी ट्वेंटी मैचेस में जब भारत के लिए पहले खेरा करते थे चोट से पहले अगली गेंड ड्राइव करने की कोशिश बल्ले के बाहरी किनारे को छूते छूते रहगे गेंद बीट हुए हैं रिजा हेंडिक्स मुकेश कुमार की गेंदों पे अच्छे खासे परिशान दीख रहे हैं रिजा हेंडिक्स दो दश्मल अब दो वर हुए हैं सावत अफरीका का इसकोर नौरन है बिना किसी विकेट के नुकसान पर सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है लाइक जरूर करें और साथी साथ अपना प्यार दें चैनल को सब्सक्राइब करके तो चली डैडी कॉलिंग हमारे साथ जुड़े हैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुडने के लिए मुकेश पंडित जी जुड़ चुके हैं आपका भी स्वागत है सागरिका महापात्रा है मोटो है घंशाम गुपता है तो लक्ष दोस्तो संतानुवे का है फिलहल दसरन बन चुके हैं भारत को पहले विकेट की तलाश है अगली गेन लेकर के मुकेश कुमार चले सामने है डी जॉर्ची और ओपिशली के नो बॉल थी दोस्तों आने वाली गेन फ्री हिट हो जाएगी तो यहाँ पर इतने देर के बाद ये डिसीजन आया है नो बॉल का ऐसे में केल राहूल काफी ज़्यादा गुसे में है अगली गेन हो जाएगी वाइड तो दोस्तों लगातार देख जाए तो वाइड और नो बॉल आ रहे हैं तो ऐसे में केल राहूल थोड़े निराश दिख रहे हैं अपने गेन बाद से दो दश्मलव दोवर भारत सावत अफर और ये लिज़े पिछली गेन भी नो बॉल है जो गेन अभी अभी वाइड हुई वो भी नो बॉल है यानि दो लगातार नो बॉल डालती है मुकेश कुमार ने आने वाली गेन फ्री हिट रहेगी ओवर स्टेप कर बैठ हैं लगातार दो बार यानि कि आने वाली गेन एक बार फिट से फ्री हिट डिलिवरी होने वाली है वर की तीसरी गेन मुकेश कुमार की सामने डी जॉर्जी यह फ्री हिट डेलिवरी एक बार फिट से और ये लिजे इस गेन पर चौका लग चुका है इस जिस बात का डर था वैसा ही होता हुआ नज़र आ रहा है चौका खा गय है मुकेश कुमार दो दश्मल अव तीन उवर हुए हैं साउथ अफरीका के स्कुर 16 रन है बिना किसी नुकसान के तो इस उवर पे तीन एक्स्ट्राज आया हैं दोस्तो अंदुरूनी हिस्सा लगा था बल्ले का और गेन फाइनले के दिशा पे चली गई चार रन के लिए मुकेश कुमार के पहले ओवर से काफी समस्या में रहे थे बल्ले बाज काफी परेशान हुए थे पर इस ओवर पे देखा जाये तो मातर तीन गेंदों पे ही आठ रन आ चुके हैं दो दश्मलव तीन ओवर वहें और की चौती गेंद लेकर के आएंगे मुकेश कुमार सामने रहेंगे टीडे जॉर्जी और की अगली गेंद लेकिस्टम की लाइन इस गेंद को स्क्वेर लेक की दिशा पे खेलते हुए बल्ले बाज जॉर्जी हाला की फिल्डर वहाँ पे मौझूद है और कोई रल लेने का मौका नहीं मिल पाया है आस्ट्रेलियन आदक्षिन अफरीकी बल्ले बाज को दो दश्मलव चार ओवर पे साउथ अफरीका का स्कोर 16 रन है बिना किसी विकेट के नुकसान पर अगली गेंद पाच्वी गेंद मुखेश कुमार की जॉर्जी के लिए आत हुई तो यहां से दोस्तों साउथ अफरीका को बनाने है और 281 रन 284 गेंदों पर करंट रन बनाने की गती है छे की रिक्वाइड रन रेट जो चाहिए अफरीका को वो है 5.94 का 16 गेंद पर 16 रनों की साजिदारी अब तक हुई है हैंडिक्स और जॉर्जी के बीच मुकेश कुमार अगली गेंद के साथ अपना पाँच्वा गेंद को डालने वाले हैं जॉर्जी के लिए यह गेंद आने वाली है ओहो इसी भी जगली गेंद पे चौका लग चुका है दोस्तों ओवर का दूसरा चौका शाट पिस डिलिवरी पुल किया गेंद गई है स्क्वैल लेके दिशा पे बहुत ही बहतरी इंचारन के लिए अलेकि हमने देखा रजट पठीदार ने काफी कोशिश की थी इस गेंद को चौके जाने से रोकने के लिए पर जब तक वो डाइव मार करके आ पाते तब तक गेंद सीमा रेखा को टच कर गई और चौका मिल चुका है जौर्जी को तो महगा और अब तक पांच गेंदों से ही बारह रन आ चुके हैं यह साजेदारी भी बढ़ती ही जा रही है सतरह गेंदों पर बीस रवनों की साजेदारी हो चुकी इस वक्त दोनों ही खिलाणियों के बीच ओवर की अगली गेंद लेकर के आते वे मुकेश कुमार ओवर की आखरी गेंद है और इस गेंद पर सिंगल मिलता हुआ 13 रन आ गए हैं इस ओवर से 3 ओवर की समयापती साफ अफरिका 21 बिना किस विकेट के नुकसान पर तो चलिए अब देखते हैं अखला ओवर आश्टिप सिंग का क्या हमें एक विकेट दिला पाएगा तो आज भारत की तरप से संजु सैमसन की तरप से शांदार शतक आया है उन्होंने 114 गेंदों पर 108 रन बनाए वहीं तिलक वर्मा ने आज 87 गेंदों पर 52 रन बनाए रिंकु सिंग ने भी बहुत ही महत्वपूर्ण पारी खेली थी तो चली आज तिप सिंग अपने दूसरे ऊवर के साथ आ रहे हैं इनके सामने हैं जौर जी पहली गेंद इस गेंद से रन नहीं आता हूँ गेंद सीधा उच्छाल मारती भी चली गई है विकेट कीपर केल राहूल के पास और की दूसरी गेंद करते हुए आश्टिप सामने रहेंगे जौर जी दोसो एक्यासी गेंद बांकी हैं साउट अफरिका को जीतने के लिए दोसो चियतर रन चाहिए हमारा साथ मोटो ब्लैक आर्ट जुड चुकी ही आई निवर गिव अप है रोकालिया जी है सैडी कॉलिंग है सबका धनिवाद जुडने के लिए मिश्टर स्चैडो भी आ चुके हैं सागा औरी का महापात्रा भी आ गई है क्या बात है सबका बहुत बहुत धनिवाद और आउट हो सकते थे तीन दर्श मलब दोवर हुए हैं साउथ अफरीका बाइस बिना किसी नुकसान के भारत को पहले विकेट की तलाश है और जल्द से जल्ब विकेट लेना पड़ेगा अगर शुरुवात में दबाव बनाना है तो अगली गेंद आश्डिप लेकर के आएंगे ओवर की चौती गेंद है सामने है रेजा हैंडिक्स दक्षिन अफरीकी सलामी बले बाज तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों अभी 100 लाइक्स पूरे हुए है नए वीडियो पे और जिते भी मित्र पुराने वीडियो पे जुले हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्ली से करेंगे और साथ यसाथ चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपने नहीं किया हो तो इस बीच अगली गेंद लेकर के आते हुए आश्टिप हमारे साथ रीतु इंडिया है नठखट हैं सबका बहुत-बहुत शुक्रिया जुडने के लिए जबार अनसारी सहब भी जुड़ चुके हैं आपका भी बहुत-बहुत शुक्रिया हिमानशु भाई भी हैं वेलकम और येली जगली गेंद और इस गेंद पे बड़ा शौट आ रहा है आश्टिप सिंग की गेंद पे करारा प्रहार गेंद गई है पॉइंड के उपर से व पे साउथ अफरीका का इसकोर 26 बिना किसी विकेट के नुकसान पर अगली गेंद लेकर के आश्टिप सभी मित्रों से एक और रिक्वेस्ट है कि आप लोग जिस भी वीडियो पे बने हैं आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा तो हमारे साथ हसनात प्रसाद जी जुड़के है विपलब जी मैथी जुड़के है राज शास्त्री जुड़के है मनोच कुमार त्रिपाठी जी जुड़के है अरविन कुमार जी ने सबस्क्राइब किया है बहुत बहुत शुक्रे अरविन भाई आपका थैंक्यू सो मच अगली गेन आश्टिप सिंग के आखरी गेन और इस गेन से कोई रन नहीं आता हुआ बाउंसर डिलिवरी थी और किसी तरह इस गेन और वाइड का इशारा आगिया है दोस्तों बड़ी बाउंसर फेक दी आश्टीप सिंग ने अमपायर ने वाइट का इशारह कह दिया है किसी तरह इस गेंद को रोका है केल राहुल ने 3.5 वर पे ही साउथ अफरीका का इसकोर 27 रन है साथ के उपर की रनगती चल रही है भारत को जल्द से जल्द एक विकेट तो कम से कम निकालनी पड़ेगी क्या इसी गेंद पर निकालेंगा आश्टीप और ये लिजा आखरी गेंद हाला कि इस गेंद से कोई रन नहीं आया है एक सिलिप खिलाडी लगाय रखा था इस गेंद के लिए केल रहूल ने गेंद को कवर के दिशा पे खेला था रेजा हेंडिक्स ने हाला कि फिल्डर के पास सीदी गेंद गई है वाशिंगिटन सुन्दन ने गेंद को पगड़ा छे रना है सोवर से चार ओवर की समाप्ती साउथ अफरेका का इसकोर 27 बिना किसी नुकसान के चार ओवर हुए समाप्त और अब यहां से बचे 276 गेंदो पर साउथ अफरेका को जीतने के लिए बनाने हैं 270 रन अगला ओवर लेकर के मुकेश कुमार आ रहा है अपना तीसरा ओवर करेंगे इनका पिछला ओवर अच्छा नहीं गया था उस ओवर पे 13 रनाय थे देखना है अब अपने इस ओवर पे क्या कुछ करते हैं पहली गेंद और यहां पर आविश खान को बुला लिया गया दोस्तों तो चली अब देखते हैं आविश खान के गेंदों पे क्या हम ऐसे फलता मिल पाई यह पहली गेंद आप स्टम के ऊपर से स्विंग होती भी डिलिवरी चली गई है केल रहूल के पास कोई रन लेने का मौका नहीं जिवीच शांदार चौका लगा दिया है जौरजी की लगातार आकरमख हो करके खेल रहे हैं पूरे ही स्ट्रिंग खला में और इस मैच पे भी खुल करके खेलते वे शांदार चौका लगा दिया आविश खान की गेंद पर अपस्रम की लाइन थी इस गेंद को खेला डीप एक्स ट्रा कवर पे चारण के लिए इस बीच अगली गेंद इस गेंद पर सिंगल दे पाने में कामयाब बले बाद जौरजी जौरजी ने अब तक 16 गेंदों पर 19 महीं हैंडिक्स ने 13 गेंदों पर 7 रन बना है चार दश्मल अब तीन ओर के बाद साउथ अफरिका का स्कोर है 32 रन बिना किसी विकेट के नुकसान का तो दोस्तों इस मुकाबले के बाद लगभग चार दिन का गैप है पाचव दिन यागी 26 तारिक से अब टेस्ट मैच की शुरुवात हो जाएगी और उन सभी मैचेस पर आपके साथ हम लोग जुड़े रहेंगे तो आने वाले समय में कई सारे क्रिकेट के मैचेस होने है भारत और दक्षिन अफरिका के बीच दो टेस्ट मुकाबले खेले जाएगे उसके बाद जब भारती टीम स्वदेश आएगी भारत आएगी तो 3 T20 मैचेस खेले जाने है सामने अफगानिस्तान की टीम रहेगी और तो उसके बाद इंगिलैंड की टीम जब भारत दौरे पर आएगी तो चार टेस्ट मुकाबले खेले जाएंगे, फिर मुमन्स प्रिमियर लीग आएगा, इंडियन प्रिमियर लीग आएगा, तो काफी कुछ होने वाला है दोस्तों, काफी ज़्यादा क्रिकेट का लुट्फ जल्द यहाँ पर हेंडिक्स और जौर जी किस जोली को तोड़ना पड़ेगा, हमारे साथ पूजा कुमारी जी जुड़ गई है, शिवानी चोहान है, गनपत भाई है, सबका बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए इस भी चगली गेन, और एक और अच्छा शॉट ये भी ओवर महंगा साबित होता हुआ, लौटेट शॉट था, इन फिल्ड को क्लियर करते हुए हैंडिक्स ने लगा दिया है एक और चौका ओवर का, पांच ओवर भीद गए, साउथ अफरिका 36 पर बिना किसी नुकसान के, तो इस वक्त काफी तेज गती के साथ शॉट्स लगा रहे हैं दक्षिन अफरिकी बल्लेबाज, भारत को जल्द से जल्द इस ओपनिंग स्टैंड को तोड़ना पड़ेगा, वरना कहीं देर न हो जाए, पांच ओवर की समापती, साउथ अफरिका का स्कोर 36 रन बिना किसी विकेट के नुकसान पर, तो अविश खान को और हम देख पारें दोस्तों काफी तेज हवा चल रही इस वक्त दक्षिन अफरिका में, जहां पर मुकाबला चल रहा है, तो चलिए अब अगला ओवर लेकर के आएंगे आश्रिप सिंग, सामने है टी डे जौर जीना, तो चलिए मुकेश कुमार को दूसरी चोरती आने की यहां पर, साइड को चेंज किया गया है, मुकेश कुमार से ही गिंद बाजी कराई जा रही है, यह भी अच्छा मूव, भारती कप्तान के द्वारा, अगली गेन मुकेश कुमार लेकर के आते भे, देखना है किस प्रकार से आज, मुकेश कुमार का खेल चलने वाला है, पांच दश्मेल अब दो वर हुए हैं, साउथ अफरीका का स्कोर 36 रहन हैं, बिरा किसी विगेट के नुकसान पर, अगली गेन मुकेश कुमार की सामने हैं, टीटे जौर्जी, ओह, ओह, एक और बड़ा शॉट, एक और चौका लग चुका है, यहाँ पर ये दो खिलाडी को जल्द ही आउट करना पड़ेगा, हमने पिछले मैच पे भी देखा था, भारती गेन्दबाज पूरी तरह से, मैच से बाहर दिखे थे, और इस मैच में भी फिलाल बहुत ही अच्छी शुरुबात, दक्षीन अफरी की गेन्दबाजो ने दिला दी है, तो चौका लग चुका है, एक और इस ओवर पे, दिखना अगली गेन्दबाज भारती गेन्दबाज के उपर, तो यहां मुकेश कुमार ने जिस प्रकार की गेन्दबाजी हमें T20 मैचस में करके दिखाई थी, उसके विफरित कर रहे हैं गेन्दबाजी, बिल्कुल वो धार नहीं दिख रही है, इंडियन ने हमें सब्सक्राइब किया, विल्कम आपका स्वागत हैं इंडियन जी, आपका क्रिकेट के इस चानल पर स्वागत है, अगली गेन्द लेकर के आते पे मुकेश कुमार, भारत को जल से जल एक विकेट की तलाश है, अगली गेन्द लेकर के मुकेश कुमार आखरी गेन्द होगी, सामने हैं जौर जी, तो फिल्हाल कप्तान के साथ बाचित करते हुए मुकेश कुमार, एक नई स्ट्राटेजी के साथ अगली गेन्द के साथ आ रहे हैं, ओ ये अच्छी गेन्द लेकर कोई रन नहीं मिलता हुआ, शेवर की समापती साथ अफरीका का स्कूर 46 बिना किसी विकेट के नुकसान पर, अनन्द इकाजी ने हमें सब्सक्राइब किया, आपका नाम स्क्रीन पर दिखा दिया गया, बहुत बहुत शुक्रिया अनन्द इकाजी सब्सक्राइब करने के लिए, तो चलिए अब अगले ओर पे आश्टिप सिंग आ रहे हैं, साथ वे अवर की शुरुवात, और ऐसा लग रहे हैं कि शायद इस ओर पे हमें विकेट मिल जाएगा, पहली गेंड लेकर के आश्टिप सिंग अपने तीसरे वर की शुरुवात में हैं, सामने रहेंगे रिजा हेंडिक्स, पहली गेंड और इस गेंड को उठा दिया, गेंड काफी देर तक हवाँ पे थी, पर दोस्तों, मिड ओन के फिल्डर के पास मौका नहीं था, इस गेंड को खेलने का, रोकने का, ऐसे में बाल बाल बचे बले बाज, वन्हा कैच आउट होने की सम्भावना जरूर थी, अगली गेंड आ रही है, आज तिप सिंग की दूसरी के इंद होगी, सामने रहेंगे रिजा हैंडिक्स, उचुब रूस्ट मिला तेख बाल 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 आज कि दूसरी की से स्थाइब रहेंगे रहेंगे, बाल आज यज के बाल आगेंगे, झाले, और कि तीसरी गेंद आश्टिप सिंग ले करके आते हुए सामने है हैंडिक्स और ये लिजे यहाँ पर आश्टिप सिंग को भी चौकल लगा है जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था दोस्तों इस फिच फिच जान नहीं है गेंद बाजों के लिए और पता नहीं हमारे बल्लेबाज इतनी धीमी बल्लेबाजी क्यों कर रहे थे देखें कितनी आसानी के साथ बल्लेबाजी हो रही है और यहाँ पर साथ ओवर भी नहीं हुए हैं साउथ अफ्रिका ने पचास रन पूरे कर लिए हैं तो भारत को डिफेंड करने के लिए बहुत ज़्यादा रन नहीं है मातर 245 रन ही अब बनाने हैं दक्षिन अफ्रिका को 261 गेंदों पर अगली गेंद आश दिप लेकर के आते हुए और इस गेंद पर सिंगल लिया है विभी बल्लेबाज ने आश दिप सिंग गेंद बाजी पर और इस गेंद पर भी सिंगल आता हुआ 6.5 और साथ अफ्रिका चमवन बिना किसी नुकसान के यहां से 269 गेंद बाजी जीतने के लिए चाहिए 243 रन टो यहां पर जाया है वाशिंग्टन सुन्दर को बुलाना सही रहेगा क्योंकि नई गेंद के साथ अच्छी स्पिन गेंदबाजी कर लेते हैं वो और चूंकि अब तेज गेंदबाज के लिए कुछ जादा दिख नहीं रहा है इस सदह पर इस पिछ पर तो ऐसमें एक दो वर उनसे करा देनी चाही क्योंकि भारत अगर इस जोड़ी को जल्द नहीं तोड़ता है तो फिर जीतना तो काफी मुश्किल हो जाएगा कई ऐसा नहों कि समय निकल जाए और चली हम बात कर रहे था और बिल्कुल वैसा हुआ वाशिंग्टन सुन्दर को बुला लिया गया है तो यहाँ एक अच्छी सोच देखने को मिली केल राहुल की तरफ से वाशिंग्टन सुन्दर जो की स्पिन गेंदबाजी के साथ ओपन भी कर चुके हैं भारत के लिए खरेंगे गेंदबाजी सामने हैं जोड़ी पहली गेंद लेकर के वाशिया आते हुए सामने हैं टीजे जोड़ी बाया हाथ के बल्ले बाजेल एक्स्टम की लाइन इस गेंद को खेल दी आहमिड विकेट शेतर पर एक रन मिलता हुआ स्ट्राइक पैंग हैंडिक्स साथ दश्मलब एक वर पे साउथ अफ्रीका पच्पन बिना किसी नुकसान के तो चली अगली गेंद दूसरी गेंद इस गेंद पे हैंडिक्स ने अब सिंगल ले लिया है साथ दश्मलब दो वर वे साउथ अफ्रीका पच्पन हैं बिना किसी नुकसान के तो अगली गेंद वाशिमितन सुंदर किया ते हुई तीसरी गेन कोई रन नहीं आता वा इस गेन से तो स्पिन गेंदबाजी के दबाव में आ सकती है दक्षिन अफरीकी टीम हमने कई बार देखा है स्पिन गेंदबाजी को बहुत अच्छी तरीके से नहीं खेलते हैं अभी अभी फिल्डिंग मिस्टेक भी हुए थी जहाँ पर हमने देखा ये दो रन नहीं मिलनी चाहिए थी पिछली गेंद पर जो दो रन हमने देखा बनता हुआ सुन्दर की अगली गेंद सामने है जौर जी तो अब तक पांच गिंदों पर चार रना है वाशिंगिटन सुन्दर के ओवर से तो देखा जा तो काफी हद तक इन्हें बुलाना असरदार साबित हुआ पांच वाट ओवर की समाप्ती साउथ अफरीका का स्कोर अंठावन रन बिना किसी विकेट के नुकसान कर रहा जहाँ से 252 गेंदे बांकी हैं और साउथ अफरीका को जीतने के लिए बनाने है 249 रना तो चली अब आश्टिप सिंग पहली गेंद और ये गेंद एक बार फिट से उठती भी निकली है बांसर डिलिवरी अंपायर ने इसे भी करार दे दिया है नो बॉल तो चली अब आश्टिप सिंग अपने अगली गेंद को करते हुए पहली गेंद से कोई रन नहीं आता है दूसरी गेंद लेकर के आश्टिप बाय हाथ के गेंद बार सामने है दाय हाथ के रिजर हेंडिक्स पहला विगेट भारत का मिल चुका है आश्टिप सिंग ने आखिरकार सफलता दिला दी है बहुत बेहतरीन बहुत ही शानदार रेजर हेंडिक्स हुए आउट उनीस रन बरा करके आट दश्मलव दो वर्पे सौथ अफरीका उनसट एक विगेट के नुकसान पर तो चलिए अब रैसी वेंडर डूसेन नए बल्लेवाच के रूप में है तो चलिए अब एक और विगेट की तलाश में भारती ये गेंदवाच इस वक्त अविश्खार आश्टिप सिंगे भी बाचीत हो रही है इससे पहले हमने पहले एक दिवसी मुकाबले पर देखा था दोनों ने शांदार गेंदवाची की थी इससे रही है चलिए आश्टिप सिंग अपने अगली गेंद को करते वे सामने है नए बल्लेवाज रैसी वेंडर दूसेंग अगली गेंद आश्टिप सिंग लेकर के आते हुए सामने वेंडर डूसें पहली दो गेंदों का सामना किया है नोने खाता अब तक नहीं खुलाए इनका खाता खुलने से पहली ना आउट कर दे तो मजा ही आ जाए आश्टिप सिंग अगली गेंद लेकर के आते हुए ओवर दिविकेट से तो चली दो एक स्रिफ खिलाडी मौजूद है अगली गेंद आपस्टम की गेंद को डिफेंड किया है बल्ले बाजने 246 गेंद बागी हैं साउथ अफरीका को जीतने के लिए पचाहिए 238 रन तो चली ये इस ओवर से हैं मातर एक रन और एक सफलता भी मिली है शानदार गेंद बाजिया आश्टिप सिंगी नौवर के समामते के बाद साउथ अफरीका का स्कोर है उन्सट एक विकेट के नुकसान पर यहां से अब 246 गेंदे बागी हैं और इन 246 गेंदों पर साउथ अफरीका को जीतने के लिए पराने हैं 238 रन तो एक मिलियन सब्सक्राइबर्स तक पहुँचाने के लिए हमारे मॉडरेटर्स का और सभी सब्सक्राइबर्स का बहुत-बहुत शुक्रिया आप लोगों के सहयोग से ही हो पाया है उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद तो चली वाशिंगे टन सुन्दर आ है अपने दूसरे उवर के साथ सामने है टी डे जौर्जी जौर्जी को भी आउट करना पड़ेगा दोस्तों आकरमक खिलाडी है और जित्मी देर रहेंगे उतने देर तक बड़े सरदर्द साबित होंगे भारती टीम के लिए तो इनका विकेट जल्द ही हासिल करना पड़ेगा प्रचन ये वाशिंग्टन सुन्दर गेंद भारता अबाजी पर अपनी पांचवी गेंद के साथ सामने हैं जौर्जी 241 गेंद जीतने के लिए चाहिए 235 राना वाशिंग्टन सुन्दर अपने अगली गेंद भारता अगली गेंद आकरी गेंद और इस गेंद से कोई रन नहीं आता हूँ 23 रना है इस ओवर से ओवर की समाप्ती 10 ओवर के बाद साथ अफरीका 62 रन एक विकेट के नुकसान थे ूख यजी बार इसमयन थे को कईूार एक बार्टन हे इस अवर्चिण Benton तो चलिए अब वाशिंग्टन सुन्दर के बाद आश्टिप सिंग आ रहे हैं अगले उवर के लिए पहली गेन आश्टिप सिंग के द्वारा सामने हैं जौर्जी और इस गेन से कोई रन नहीं मिलता हुआ अंदर आती हुए गेन दी फ्रंट फूर्ट प्या करके इस गेन को पंच किया है कवर के दिशा पे फिल्डर मौजूद है रन नहीं मिलता हुआ और के दूसरी गेन आश्टिप की सामने हैं जौर्जी अपना पांचवा और करें आश्टिप सिंग बायाद कथे जिए गेन बाज आते हुए लेक्स्टम की लाइन बैक्फूट प्याकर के स्कुएले की दिशा पे जिए जिए रहा है बल्ले बाजने मिलेगा एक राइन जिए कर दो चलिए यहां पर रेखा राजपूत जी ने हमें सब्सक्राइब किया है आपका बहुत बरशुक्रिया रेखा जी स्वागत है आपका चैनल पर अर्ष्टिप सिंग अपने पांच मवर की चौथी गेंद को करने वाले हैं सामने है रासी वेंडर दूसन अंदर आती भी गेंद सीदे बले से खेला इस गेंद को गेंद गई एक्स्ट्रा कवर पर फिल्डर के पास कोई रन नहीं आता हुआ इस गेंद से फिलाद आश्टिप सिंग रुके है लगता है कुछ परिवर्थान चाह रहे हैं फिल्डिंग पे दस दश्मालों पाच वर हुए हैं साउथ अफरीका का इसकोरती रिसटर है एक विगेट के नुकसान पर जातव अमेटिकर जीने हमें सब्सक्राइब के आपका बहुत बहुत शुक्रिया जितने भी नए मित्र हमें सब्सक्राइब करने, स्क्रीन पर आपका नाम दिखाया जा रहा है और साथी साथ आपको शाउट आट भी दिया जा रहा है जो चली अगली गेन आज तिबकी हो गई है यो वाइड इतना समय लेने के बाद अगली गेन आ रही है वाइड हो जा रही है तो चलिए आश्टिप के बाद अगला ओवर कौन कर रहा है अब आपके ये आश्टिप की आखरी गेंदी इस गेंद पर कोई रन नी आता हुआ 11 ओवर के बाद साथ अफरीका का इसको 64 रन है दो विकेटो के नुकसान पर तो चलिए अब अगला ओवर देख रहे हैं कौन करता है और क्या हमें दूसरी सफलता दिलाता है या नहीं इस बीज़ बाद बादस डिलीजर येज़ रहेसे हैं तो चलिए वाशिंगिंटन सुन्दर आ रहे हैं अपने तीसरे ओर के साथ सामने हैं जौजी तो चलिए यहाँ पर देखा जाए तो वाशिंगिंटन सुन्दर को लाने के बाद रनकती पे तो काफी गिरावट जरूर हुई है पर भारती टीम को एक सफलता की जरूरा थे इस वक्ते सुन्दर की गेंद बाजी अपना तीसरे ओर कर रहे है वाशिंगिंटन सुन्दर दो दश्मलब चार ओवर की गेंद बाजी पे आठ रन दिया इन्होंने कोई सफलता मिली नहीं है एक मातर सफलता आश्टिप नहीं दिलाई थी रेजा हेंडिक्स को किया था आउट पूल्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्टल रिवर्स स्वीप हाले की थर्ड मैन पे बढ़िया फिल्डिंग कराए गई है बार ओवर के बाद साउत अफरीका के स्कुर 65 एक विकेट के नुकसान पर यहां से अक्षर पटेल को बुला लिया गया है दोस्तों अगले ओवर के लिए देखना है अक्षर पटेल क्या हमें दिलाएंगे सफलता अगली गेन अक्षर पटेल किस गेन को उठा दिया है जौर्जी ने और लगा दिया है छक्का अक्षर पटेल की पहली गेन पर छक्का पड़ चुका है तो यहां पर अक्षर पटेल लेखना अगली गेन को किस प्रकार से डालते हैं तो फाम्ये थे खाम्ये थे अल्येखन प्यान अपक्रेश़ से जाथ घखनोंगे बिन नतीन चलिए अक्षर पटेल के अगली गेंद पहली गेंद पे छक्का खाने के बाद बागी की तीन गेंदों पे मातर एक ही रंदिया हिनों ने अपना आखरी गेंद करेंगे सामने हैं वेंडा डूसन तो अक्षर पटेल ने पहले गेंद पे छक्का जरूर खाया पर बाद के बागी की पांच गेंदों पे मातर एक ही रंदिया हिनों ने तो चलिए अब बढ़ते हैं चौद अब हैं ओवर की तरफ यहां से अब बचे 222 गेंदों पर साउथ अफरीका को जीतने के लिए बनाने हैं 225 रं तो यहां से दो टेस्ट मैंसे जौर बागी दोस्तों पहला मुकाबला 26 दिसंबर से होगा और वहीं दूसरा मुकाबला 2 जैनवरी से होगा आढ़ा ही यहां से जसे होगा यहां से लिए यहांसे हो पाज़ दोस couch अजिए 15 कैन। अब हैं बच्चर मोप opin Diane तेरा दश्मलब तीन ओर पे सौथ अफ्रिका के सको तेहत्तर रहने वाशिंग टन सुंदर की गेंद बाजी चल रही है सामने वैंडर ड्यूसन है तेरा दश्मलब चार ओर हुए और की पांच भी गेंद वाशिंग टन सुंदर करते हुए अब तक काफी किफायती गेंद बाजी की है इन्होंने आकरी गेंद वाशिंग टन सुंदर की तो चलिए अब वाशिंग टन सुंदर ने काफी किफायती गेंद बाजी करते हुए अपने चौथे ओर की समापती की उन्होंने चार ओर पे मातर एक जार हरन दिये हैं और काफी हद तक दबाव में डाला है दक्षिन अफरी की बल्ले बाजी को आले की विकेट नहीं मिल पाया और इस वक्त विकेट की तलाश में दिख रहे हैं वाशिंग टन सुंदर और के प।स्प खायए अपना दोओड़ अचल सबPC की समा दोने ऐर विकेट राएख दोनेंगे हैं य wond अथ यस्वी को पायए विकेट की डाहए है गक्ता तलाएब यस्वी क अविक बली दोने ख़गे हैं तो चलिए अब अक्षर पटेल आ रहे हैं दूसरे छोर से अक्षर पटेल ने अगली गेंद पर बोल्ड कर दिया है वेस्ट रेसी वेंडर जूसन को क्या बात है दोस्तों बहुत ही बेहतरीन बहुत ही शानदार 14.4 ओर पे साउथ अफरीका चियत्तर दो विकेट के नुकसान पर तो चलिए यहाँ पर वेंडर जूसन को आउट करने में काम्याब हो चुके हैं अक्षर पटेल अब देखना है अगले बल्ले बाज कप्तान मारकरम को कितनी देर में आउट करते हैं भारती गेंद बाज यहाँ से 212 गेंद बागी हैं साउथ अफरीका को जीतने के लिए चाहिए 221 रन यहाँए गुपी भाजब मार के कार अणीव τव यहाँ़ बाया अगली गेंद लेकर किया अक्षर पटेल साब ने है मार्क रम इससे पहले अभी बोल्ड कर दिया था इन्होंने लक्षिन अफरी की बलेबाज रैसी वेंडर डूसेन को अच्छर पटेल ने अब इस ओवर पे सिर्फ एक रन दिया है और एक शांदार विकेट भी लिया है पिछली अब सोले मेंवर की तरफ बढ़ते हैं अगली छोर से शायद वाशंगिटन सुन्दर यहां में दिख सकते हैं वाशंगिटन सुन्दर आ गए हैं गेंद बाजी कने के लिए बहुत की फाहिती रहें अगर एक विकेट ले जाएं तो शांदार रहेगा मढी टाहिती बाच वैट में इसार घ्डिए की सुन्दर यहां सत receive सुन्दर अपने दूसरी गेंद को डालते हुए 208 गेंद बाकी हैं यहां से जीतने के लिए चाहिए 220 रग कई सारे मित्र और भी जूल रहे हैं हमारे साथ उन सभी मित्रों का बहुत-बहुत धन्यवाद तो मैस थोड़ा सा देखा जै तो स्लो है तो कमेंटरी पे वो जोश भी नहीं आ पा रहा है पर देखते हैं भारती टीम के गेंद बाज हमें जल्दी सफलता दिलाते हैं आना 15.4 वर साथ अफरीका उन्यासी दोविकेट के नुकसान पर तो यहां से अब 204 गेंद उपे साथ अफरीकों के जीतने के लिए चाहिए 217 हरन वाशिंगिटन सुन्दर ने 5 ओवर पे मातर पंदर हरन दिये हैं साचेदारी है इस वक्त 4 रनों की मार्क रम और टीडे जौरजी के बीच जौरजी बहुत ही शांदार खिलाडी साबित हुए दक्षेन अफरीका के लिए और मुझे लग रहाँ टेमबा बवुमा के लिए थोड़ी बहुत सरदर्द होने वाली है क्योंकि दोना ही सलामी बलेबाज रेजा हेंडिक्स और जौरजी शांदार बलेबाजी करते हुए आ रहे हैं इसमें टेमबा बवुमा को लिमिटेड ओवर्स पे अपना जगा बनाने में यहाँ पे अब थोड़ी मुश्किल तो जरूर होगी तो सुन्दर ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की है इस ओवर्स से चार रना है और उनने पाच ओवर पे मातर 15 रन दी है स्वोल लवर के बाद साउथ अपरीका का स्कोर 80 रन है दोविकेट के नुकसान पर तो चली अब अक्षर पटेला रहे हैं गेंदबाजी पे एक स्लिप खिलाडी इनके लिए लगा दिया गया है पहली गेन अंदर आते हुए गेन को बैक फूट प्या करके पंच के हमें डॉप के दिशा पर एक रन मिलेगा इस ट्राइक पे जौर जी आ जाएगे उन चास में एक रन दूर अपने अर्दर शटक से क्या अर्दर शटक से पहले वाशिंगे टर्ट सुनर उन्हें आउट कर पाने में काम्याब हो पाते हैं या नहीं अगली गेंड इस गेंड को फेरा है पॉइंट के दिशा पर फिल्डर मौजूद कोई रन नहीं मिलता हुआ और इसे भी सिंगल लेकर के अपना दुश्चा तक बूरा कर दिया है जौर जी नहीं तो लगातार बढ़िया प्रोटेशन ने इनका पहले मैच में भी इन्होंने अच्छी बल्लेवाजी दिखाई थी और उसके बाद दूसरे मुकावले पे तो शांदार शतक लगाया था सोल्ला दश्मेलों पाच ओवर के बाद साथ अफरीका का स्कोर बेरासी रन है दोविकेट के नुकसान पर पक्षर फटेल के इस ओवर से हैं तीन रन अगला ओवर आने वाला है वाशिंगेटन सुन्दर कर सकते हैं अगला ओवर साथ अफरीका तेरासी दोविकेट के नुकसान पर चबवन के इंदो फटेलों पारी खेली टॉनी डे जोर जी ने शांदार इनका प्रदर्शन रहा सभी नए मित्र सरुरोध है पहली बार अगर आप हमारे चैनल पर जुड़े हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक करके सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले हर एक मैच पे हम और आप साथ मिल करके लुथ उठा पाएं आप मैध कर देंगाँ वाले आकैनल वाले हिए पहले वाले आप मैध कर दोड़ पात्राइब कर दो अप तो छाह वह बहाहित को अप्रोगोब निप्स जा टोजिए है कई द blender तो चलिए अब अक्षर पटेल के बाद देखना है अगला वर कौन करेगा 17 वर हो गया है साथ अफरीका का इसकोर 83 रन है दो विकेट के नुकसान बर तो दो टेस्ट मैच की सिरीज होगी दोस्तों भारत बनाम दक्षिन अफरीका में इस के बीच इस मुकाबले के बाद पहला मुकाबला खेला जाएगा 26 तारीक से लेकर के 30 तक जो की भारत और दक्षिन अफरीका के बीच का पहला टेस्ट मुकाबला जिसे बॉक्सिंग देगे टेस्ट भी कहेंगे और वहीं दूसरा मुकाबला दो जनवरी से शुरू होगा तो चली अब ड्रिंक्स ब्रेक की समापती हो गई है और अब नए वर की शुरुवात देखना है कौन करने वाला है तो चली अब वाशिंग्टन सुन्दर आ रहे हैं अपने छटे वर के साथ सामने है अडन मारकरम अठारे में ओर की योगी शुरुवात यहाँ से 190 बेगिन बाकी है जीतने के लिए दक्षिर अपरिका को चाहिए 214 रन तो चली दोस्तों अब अगली गेन लेकर के वाशिंग्टन सुन्दर और की तीसरी गेन है सामने है टीडे जौर्जी सत्रा दश्मल अब तीन ऊवर हुए हैं साथ अफरीका के स्कोर 87 रहे हैं दो विकेट के नुक्सान इस गेन को लेक्स्टम पे रखा है इस गेन को इसको अलेकर शापे खेला जौर्जी ने सिंगल के लिए स्ट्राइक पर कप्तान मारकरम को दिया है स्ट्राइक अमार साथ मांसा सेटी है छोटा गेमिंग पंडित जी है सबका बहुत बहुत शुक्रिया अमार साथ बने रहने के लिए अगली गेन लेकर के वाशिंगेटन सुन्दर अपने अंतिन गेन को डालेंगे सामने रहेंगे जौर्जी भारत को अगर मुकाबले को जीत रहा है तो जल्द ही एक विकेट निकालना पड़ेगा आखरी गेन और इस गेन से कोई रन नहीं आता हूँ और ठारावर की समापती हो चुकी है साथ अपरीका के स्कूर अठासी रन है दो विकेटो के नुकसान पर तो अब तक किफायती गेन बाजी हुई है वाशिंग्टन सुंदर की तरब से दो विकेट्स लेने में कामयाब हुई है भारती ये टीम देखना है अगला विकेट कौन से गेन बाज को मिलता है मारकरम ने पहली गेन पे दो रन निकाल ली है और कि दूसरी गेन करते हुए अक्षर पटेल आएंगे जामने रहेंगे अड़न मारकरम अगली गेन इस गेन को कवर की दिशा पे खेलते हुए बल्ले बाज मिलेगा सिंगल 18.3 ओवर हुए है सवत अप्रिकाई के आन बेरान है दो विकेट के नुक्सान पर अगली गेन अक्षर पटेल लेकर के आते वे जॉर्जी के लिए प्लाइटे डिलिवरी मिड़ॉन पे खेला गया शॉट मिलेगा एक रन 18.5 वर हुए है साउत अफरीका का इसकोर बेरान बेरान है दो विकेट के नुकसान पर निर्भाई बाई का स्वागत है अगली गेन अक्षर पटेल की यह अची गेंदी बल्ले के बाहरी किनारे को तो जरूर लगी पर सुरक्षित हैं बल्लेबाच 19 वर की समापती हो गई है इस वर साहें चार रन 19 वर के बाद साउत अफरीका का स्कोर है बेरान बेरन का दो विकेट के नुक्सान पर यहाँ से 186 के इंदी पर साउत अफरीका को जीतने के लिए बनाने हैं 205 रन टार जारीका के लिए डाटा टीका के लिए ज बनाने हैं तो अब मुकेश कुमार को वापस से बुलाया जा रहा है गेंद बाजी करने के लिए तीन ओवर पे 25 रन इन्होंने दी हैं देखना है इन्हें क्या सफलता मिल पाती है या नहीं मुकेश कुमार जीरों ने इससे पहले पहले के सिरीज पे काफी ज़्यादा प्रभावित किया था पर इस सिरीज में इस वन डे सिरीज में कुछ खास प्रजेशन इनके द्वारा नहीं देखी गई है पहली गेन पॉइंट के दिशा पे खेला गया शौर्ट बहुत ही बड़ी अफिल्डिंग कोई रन लेने का मौका नहीं बल्लेबाज के पास इस वक्त डी जौर जी बहुत ही शांदार बल्लेबाजी कर रहे है पॉर के अगली गेन को में टॉप के खेलते पे बल्लेबाज एक रन आसानी के साथ पूरा कर लिया है 19 दश्मल अफ दो वर हुए हैं सावत अफरीका का स्कूर 93 रन है दो विकेटों के नुकसान पर अगली गेन देपे सिंगल 19 दश्मल अफ दीन ओवर पे सावत अफरीका का स्कूर 94 रन दो विकेट के नुकसान पर मुकेश कुमार अपना चौथा ओवर कर रहे हैं और उमीद है कि हमें अभी एक सफलता जरूर दिलाएंगे पर के अगली गेन मुकेश कुमार ले करके आते हुए अपस्टम की लाइन की गेन इस गेन को खेला है मिडॉप पे मिल जाएगा सिंगल 19 दश्मल अफ चार वर पे सावत अफरीका के स्कूर 95 रन दो विकेट के नुकसान पर मुकेश कुमार की गेन बाजी सामने एडन मार्क रम और की पाचवी गेन के साथ आ रहे हैं मुकेश कुमार आखरी गेन मुकेश कुमार लेकर के आते हुए अब तक तीन रन आहे हैं इनकी पाच गेन्दों पर देखना अन्तिम गेन्द पर क्या होता है 20 मेंवर की आखरी गेन्द आने वाली है 180 गेन्द बाखी जीतने के लिए चाहिए 202 रन इस गेन्द को खेला है कवर पे फिल्डर मौजूद कोई रन नहीं 20 वर की समापती 95 पर दो दक्षिन अफ्रीका यहां से 180 गेन्द जीतने के लिए चाहिए 202 रन अगला गेन्द बाज अक्षर पटेल के रूप में अपने पाच पर बोर को डालेंगे अक्षर पटेल अपनी अगली गेन्द को यहां पर दोस्तों कुल्दीप यादव की कमी खल रही है क्योंकि मुझे अगली गेन्द बड़ी अपील की जा रही है अलबी डेबलू के लिए पर बहुत बड़ी दिल्चस्पी नहीं दिख रही है गेन्द बाजी की तरफ से बहुत अच्छी गेन्द बाजी की थी अभी अभी अक्षर पटेल ने अगली गेन्द इस गेबर गेन्द बल्ले के किनारे को छूती भी चली कही है थर्ड मैन की दिशा पे आश्टिपसी ने इस गेन्द को थ्रो किया वापस से विकेट कीपर की तरफ इस वक्त इस बीच दो रन लेने का मौका मारकरम को मिल चुका है 20.3 ओवर पे साथ अफरिका 98 दो विकेट के नुकसान पे तो काफी परिशान कर रहे हैं उक्षर पटेल अपनी गेन्दों से दक्षिन अफरीकी बल्ले बाजो को चौथी गेन्द सिंगल लेकर के मारकरम ने स्ट्राइक सौब दी है वर जौर जी को 20.4 ओवर हुए हैं और साथ अफरिका का इसको 99 रन है दो विकेट के नुकसान पर करेंट रन बनानी की गती 4.7 नौकी है रिक्वाइट रन रेट है 6.75 का यहां से 176 गेन्दों पर साउथ अफरिका को जीतने के लिए 99 रन बनाने यहां से अगर एक विकेट मिलता है खास करके जौरजी का अगर विकेट मिल जाये तो भारत की बल गेन्दबाजी के लिए कापी अच्छी बात रहेगी क्योंकि ऐसे में भारत के गेन्दबाज नहेंगे बल बाजों पर दबाओ बनाने में काम्याब रहेंगे और भारत के तेज गेन्दबाजों ने कुछ खास नहीं किया ऐसे में अविश्खान के पास कई सारे ओवर समाक की हैं वो आगर के गेन्दबाजी कर सकते हैं अगली गेन आखरी गेन होगी अक्षर पटेल की सामने है मार्करम आखरी गेन पर सिंगर लेकर के स्ट्राइक अपने पास बनाया रखेंगे आडन मार्करम में की सुवर की समामती के बाद साउंस अफरीका का स्कूर 101 रन है दो विकेट के नुकसान पर जितने लोगों ने अब तक वीडियो को लाइक नहीं कि आपसे अनुरोद रहेगी कि आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करें और 2000 लाइक्स होती ही आपकी पसंदीदा धुन भी बजाएंगे जली अक्षर पटेल के बाद अब अगले वर को लेकर के आविश मुकेश कुमार आ रहे है पहली गेंद लेक्स्टम पे रखी हुई गेंद को खेल दिया मेडविकेट शेतर पर फिल्डर गेंद को पकड़ने की कोशिश पर गेंद तेजी के साथ निकल गई है चार रन मिल जाएंगे बहुत ही बढ़िया कोशिश की गई थी रजट फटिदार की तरब से बॉन्डरी रेखा पर या गेंद चली गई चार रन के लिए 21.1 अब एक उवर पे साथ अफरीका का स्कोर 105 है दो विकेट के नुकसान पर यहां से साथिदारी की बात करें तो 49 गेंद उपर 29 नुकी हो चुकी एज़ौर जी मार्करम लगातार अच्छी बले बाजी करें मुकेश कुमार बहुत ही जादा धीली गेंद बाजी करते हुए दिख रहे हैं हाले के अच्छी गेंद बाज जरूर है पर पूरा ही सीरीज उनका कुछ खास नहीं गया है अगली गेंद इस गेंद को खेला है मिटॉप पे कोई रन नहीं आता हुआ तो सभी मितोर से रिक्वेश्ट है दोस्तों अगर आपने हम तक लाइक नहीं किया तो जल्ली से लाइक कर लें और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा 21.3 वर के बाद साथ अफरीका का स्कोर 116 रन है दो विकेट के नुकसान पर अगली गेन का सामना करते हैं मुकेश कुमार की गेन का सामने है जोर जी और ये लिए जिस गेन को उठा दिया है जोर जी ने गेन हवा पे है क्या गेन के नीचे खिलाडी है जी नहीं यहाँ पर बाल बाल बचे हैं बल्लेबाज गेन लॉंगाउन के दिशा पे गई थी और उस दिशा पे कोई भी फिल्डर मौजूद नहीं थे दोरन मिलता हुआ बल्लेबाज को 21.4 वर पे साउथ अफरीका 108 दो विकेट के नुकसान पर अगली गेन मुखेश कुमार की सामने जौर्जी अपस्टम की लाइन कट किया इस गेन को बैकवर्ड पॉइंट पे फिल्डर मौजूद है कोई रन नहीं आता हुए 21.5 वर हुए साउथ अफरीका के स्कोर 108 दो विकेट के नुकसान पर और इसी बिच अगली गेन मिड़ुकेट शेतर से जाती हुए चार रन मिल जाएंगे 22.5 विकेट के नुकसान पर मुकेश कुमार के इस ओवर से 11 रन आ चुके है तो काफी एकतरफा मुकाबला चल रहा है मुझे लग रहा है दक्षिन अफरीका शायद इस मुकाबले को जीत लेगा क्योंकि अब तक बिलकुल घातक नहीं दिख रहे हैं भारती गेन बाज दो किसी तरह भारती टीम को मिली है पर उसके बाद एक अच्छी खासी साज़ेदारी बन रही है जोरजी मारकरम के बीच दोनोंने मिलकर के अब तक 36 रन जोड लिए 44 गेंदो की साज़ेदारी है मुकेश कुमार ने काफी निराश किया है इस पूरे ही सिरीज में हाले कि उनका चैन टेस्ट मैचेस के लिए भी हुआ है अब देखना है उन्हें मौका मिल पाता है कि उन टेस्ट में मुकाबलों का हिस्सा बनने का वैसे जस्पृत बुमरा मौहमद सिराज की भी वापसी हो रही है तो चली अब अगला गेंदबाज देखना कौन होगा अक्षर पटेल ही कर सकते हैं गेंदबाजी 22 ओर पे साफ्ट अप्रिका का स्कोर 112 दो विकेट के नुकसान पर फिलाल बल्लेबाज को किसी तरह की समस्या हुई है जिस कारण से फिज्जियो को आना पड़ गया है जाए जोर जी को तोड़ी समस्या हो रही है और क्रैंप लगता है उन्हें आ रहा है अगली गेंद अक्षर पटेल की अपना चठा वर कर रहे है पहली गेंद ड्राइब करने के कुशिश गेंद गई है मिडाउन के छेतर पर डीपे फिल्डर मौजूद है मिलेगा एक रन स्ट्राइक पर आजाएंगे टी जोर जी 22.2 वर हुए है और साउथ अफरीका का स्कोर 114 रन है दो वी केट के नुकसान पर पहली दो गिंदव पर दो सिंगल्सा है ओह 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 यहां पर दोस्तों कैच आओट का की समभावना हुई थी वापस थ्रो करने के क्रम में गें सीधा जाकर के जोड़ जी के कंधे पर जा लगी है जौरजी चोटिल हो गया है दोस्तों अविष्खान ने थो किया था रनाउट की कोशिश की थी यe अविष्खान नी थे ये कोई और खिलाडी थे पर गेन सीधा जाकर कि कंधे पर जा लगी जौरजी की वे घायल हो गया है अब देखिना ये चोट कितना गहरा है साइज सुदर्शन ने बत्रो मारा था और अब फीजियो यहाँ पर आये है क्या यहाँ पर कंधे का कंधे पर ज्यादा समस्या तो नहीं हो रही है जौर्जी को 22 दिश्मेल अलब दो वर पर साफ अफरीका का स्कॉर 104 रन है दो विकेट के नुकसान पर तो बिल्कुल जॉइंट पर जो शोल्डर जॉइंट होता वहीं पर जाकर के उन्हें गेंद लगी है तो ऐसे में कधर्द में काफी ज़ादा होंगे 22 दिश्मेल अब दो वर हुए हैं साफ अफरीका का स्कॉर 114 रन है दो विकेट के नुकसान पर 22 दिश्मेल अब तीन ओवर हुए हैं साफ अफरीका का स्कॉर 114 दो विकेट के नुकसान पर जब तक की रिंकु सिंग का थ्रो आपाता दो रन ले पाने में कामियाब आडन मार्क रम यहां से 162 गेंदों पर साफ अफरीका को जीतने के लिए बनाने है 182 रन सिंगे अवरीका के अवरीका के अबוד मैं मावाण था रे यहां अवराइब रमियादा विके र हीतने मेंर्व League Strong 23 ओवर साउत अपरीका 116 दोविकेट के नुकसान पे अब मुकेश कुमार को एक और ओवर दिया जा रहा है यह मुझे लगता आखरी ओवर दिया जा रहा है अगर यहाँ पर भी मुकेश कुमार बिल्कुल प्रभावशाली नहीं नजर आएंगी तो शायद दूसरी छोर से हमें दूसरी ओवर पे अगले ओवर पे इन्हें हटा करके किसी और गेंदबाज को लगाए जा सकता और तिलक वर्मा से भी कुछ गेंदबाजी करानी पड़ेगी क्योंकि मुझे लगता है कि शायद मुकेश कुमार अपने गेंद का पूरा कोटा ना कर पाएं 23 दश्मल अव एक ओर पे साफ्ट अफरीका 116 रन पे हैं दोविकेट के नुकसान पे हैं अगली गेंद लेकर के आते हैं वे मुकेश कुमार सामने रहेंगे टीडे जोर्जी और इस गेंद पर एक रन के लिए खेलते हुए टीडे जोर्जी ने एक रन लेकर के स्ट्राइक सौपी हम मारकरम को 23 दश्मल अव दोवर के बाद साफ्ट अफरीका का इसकोर 117 रन दोविकेट के नुकसान पर मुकेश कुमार की तीसरी गेंद सामने होंगे मारकरम दोनों के बीच की साज़दारी इस वक्त हो चुकी है 41 रनों की 52 गेंदो पर तो ये साज़दारी काफी लंबी चली जा रही है भारत को जीत रहा है तो जल से जल दो तीन विकेट्स निकालने पड़ेंगे कम से कम इस साज़दारी को तुरंथ ही थोड़ना पड़ेगा वर की अगली गेंद फ़र्ड मैन की दिशा पर गेंद गई है डारेक्ट थ्रो लगा है यहाँ पर क्या रन आउट होंगे जी नहीं अंपायर ने दिल्चस्पिन नहीं दिखाई टीवी अंपायर की तरब इशारा नहीं किया है तुचली एक बर फिर से मुकेश कुमार गेंद बाजी के साथ वर की पांच भी गेंद को डालेंगे इस गेंद को बैकबड पॉइंट पे खेला है अच्छी फिल्डिंग वहाँ पे खड़े फिल्डर के द्वार कोई रन लेने का मौकान नहीं मिला है जौर्ची को 23.4 वर पे साथ अफरीका 118 दो विकेट के नुकसान पर यहां से अब 189 रन चाहिए साथ अफरीका को जीतने के लिए 158 गेंदों पर तो अब भी भी आविश के पास 9 वर का की गेंद बाजी बागी अब तक एक ही वर कराई गई थी आविश खान से गोर की अगली गेंद पॉंट की दिशा पे खेला गया शॉट जब तक थ्रो आपाते हैं एक रले पाने में काम्याब बल्ले बाज स्ट्राइक पे मारकरम आएंगे 23.5 वर हुए हैं साथ अफरीका का इसकोर 119 रन है दो विकेट के नुकसान पर मुकेश कुमार की आखरी गेंद सामने है डेद मारकरम रखरी गेंद लोगवान की चेट पर इस गेंद को कहला है बल्लेबाज ने एक रन मिलता हुआ बल्लेबाज को और इसे के साथ 24 ओर की समापती हो चुकी है और साउथ अफरीका का स्कूर 120 रन का है दो विकेट के नुकसान पर कि आज 156 गेंदे बागी जीतने के लिए 177 रन दक्चन अफरीका को चाहिए इसी बीच अगली गेंद अक्षर पटिल की पहली गेंद को उठा दी आइडन मारक रब ने फॉर दी मैक्सिमम छक्का लगा दिया है काफी समय के बाद एक छक्का देखने को मिला है 24 दश्मल लवेक ओर के साथ अफरीका 126 दो विकेट के नुकसान पर अगली गेंद अक्षर पटिल की आने वाली है सामने है टीडे जोर जी पहली गेंद पर छक्का लगा है और ये लिजी एक बार फिर से इस गेंद को उठा दी है इस बार जोर जी ने उठाया है पर एक ही रन मिलेगा रिवर स्वीप किया गया था गेंद हवा पे और हो मुकेश कुमार की हाथ पर गेंद आने के बाद छूट गई एक सफलता मिलते मिलते रह गई कैच ड्रॉप हुआ है दोस्तों मुकेश कुमार से आज मुकेश कुमार का दिन बहुत खराब तो मुकेश कुमार से चूँख हुई दोस्तों आज मुकेश कुमार का बिलकुल दिन नहीं है नहीं गेंद बाजी अच्छी और नहीं फिल्डिंग अच्छी अच्छी समावर चल रहा अक्रिगेंद करते पर अक्षर पटेल सामने है जौर जी ओ हो हो एक बार फिट से बड़ा शॉट इस बार जौर जी ने मा रहा है च्छका पहली गेंद पर मार क्रम और ये लिजे आकरी गेंद पर जौर जी ने च्छका लगा दिया है पचीस ओर की समावति के बाद साउथ अफरीका का स्कोर 135 रन है दो विकेट के नुकसान पर यानि कि आधा खेल हो चुका है दूसरी पारी का आधे खेल बाकी है यानि कि पचीस ओर पे उन्हें अब जीतने के लिए 162 रन चाहिए पचीस ओर पे साउथ अफरीका 135 है दो विकेट के नुकसान पर वाशिंगिंटन सुन्दर की पहली गेंद और इस गेंद पे भी बड़ा प्रहार पूरी तरह से हावी होते जा रहे है दक्षिन अफरीकी बल्लेबाच पहली गेंद पे मारा चौका से पहले हमने देखा था अक्षर पटेल की गेंदों पर प्रहार हुआ तब 15 रन आयथू सोवर पे और वाशिंगिंटन सुन्दर ने सोवर की शुरुवात की है पहली गेंद पर चौका लग गया है पूरी तरह से आक्रमक इंटेंट पे दिख रहे हैं दक्षिन अफरीकी बल्लेबाच और कफ जितने भी मित्र हमारे साथ अभी बने हैं आप सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है अगर आपको भी क्रिकेट से लगाव है क्रिकेट के आप बड़े दीवाने हैं तो इस चानल को कीजिएगा सब्सक्राइब जहाँ पे आपको क्रिकेट सम्मधी सभी अपडेट दे दिये जाते है जब भी आप करेंगे चानल को सब्सक्राइब स्क्रीन पे और चाट पे आपका नाम लिखाय जाएगा बस इस बात को देखीगा कि आपने कहीं अपने यूट्यूब प्रोफाइल को प्राइविट ना किया हो क्योंकि प्राइविट प्रोफाइल के नाम हम नहीं दिखा पाते है बागी सभी लोगों का नाम चाट और स्क्रीन पर दिखाय जा सकता है पर प्राइवेट अकाउंट का रही है आखरी गेंद वाशिंगेंटन आपके चौती गेंद वाशिंगेंटन सुन्दर की आने वाली है स्ट्राइक पे कप्तान दक्षिन अफरीका के आड़न मार्करम शांदार बल्ले बाजी कर रहे है एक चक्का दो चौका भी लगाया है अगली गेंद फ्लाइक डिलिवरी इस गेंद को कट किया है गेंद गई है कवर के छेतर पर जौर जी पहुंच गे 75 पर 25 रंदूर अपने शतक से पिछले मुकाबले पर भी शतक जड़ा था ही लोने 25 दश्मल अव तीन वर के बाद सौथ अफरीका 141 दो विकेट के नुकसान पर जीते वे मित्रा में सब्सक्राइब करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगली गेंद वाशेकिंटन सुनर क्या पील की जा रही है इस गेंद पर और ऐसा लग रहा है आउट हो जाएंगे जी हाँ दोस्तों कैच आउट हो गए बड़ी सफलता मिली है कफ्तान एडन मारकरम को वाशेंगेटन सुनर ने कर दिया है चलता तो चली आकिरकार एक सफलता मिली है और बड़ी साज़िदारी ठूटी है दोस्तों 67 गेंदों पर 65 रनों की साज़िदारी हो चुकी थी मारकरम और जौरजी कभी जो अब टूट चुकी है तो 65 रनों की साज़िदारी अब टूट चुकी है विकेट लिया है वाशेंगेटन सुन्दर ने आउट की आडन मारकरम को 36 रनों मना करके मारकरम हुए आउट यहां से क्या मोमेंटम भारत के पक्ष पे आएगा अब जल्द ही अगर क्लासेन का भी विकेट ले लिया जाए डेविड मिलर का भी विकेट ले लिया जाए तो फिर भारती टीम इस मुकाबले को जीत सकती है तो हैंडिक क्लासेन आए है अगले बल्लेबाज के रूप में विकेट कीपर बल्लेबाज है अब तक देखा जाए तो शांदार बल्लेबाजी करते हुए आरे हैं विश्व कब भी इनका शांदार रहा था देखना है अब इनकी बल्लेबाजी इस मुकाबले पर कैसी होती ह 54 मुकावलों पे 1702 रन इनके नाम है 6 अर्दशतक है 4 शतक है इनके नाम तो बड़ी पारी खेलने के लिए जाने जाते हैं और आकरमक तरीकी से भी खेलते हैं इनका जो स्ट्राइक रेट है वो 115.5 का है तो चली अब देखते हैं आने वाले गेंद बाजों को किस परकार से खेलते हैं हैंडी क्लासेन और जोर्जी जोर्जी लगातार अच्छी बल्ले बाजी कर रहे हैं 75 गेंदों पर 75 रन की पारी में हैं जल्द सी जल्द इन दो खिलारी को ग्राउट कर दिया जा और फिर डेविड मिलर का भी विकेट ले लिया आजा तो भारती टीम जरूर मुकाबले को जीत जाएगी वाशिंगे टन सुन्दर गेंद बाजी करते हुए सामने होंगे हैंडी क्लासेन आकरी गेंद कोई रन नहीं आता हुआ तो बहुत ही शांदार ओवर रहा है छेरन आये जरूर इस ओवर से पर एक सफलता मिली है बहुत ही महत्पूर्ड सफलता एडन मारकरम के रूप में मिली है 26 ओवर के बाद सौथ अपरी का 141 तालिस तीन विकेट के नुकसान पर पिछली अब नय ओवर के शुरुवात अक्षर पटेल की गेंद बाजी हो रही है पहली गेंद इस गेंद को बैक फूट पर आ करके स्क्वैले की दिशाबर खेला है बल्ले बाजने हालेकि फिल्डर वहाँ पर मौजूद है रलनेने का मौका नहीं अगली गेंद लेक्स्टम के बाहर की गेंद अमपायर ने शारख किया हवाइट का 26 दश्मेलब दोवर पर साउफ्ट अफरीका का स्कोर 142 रन है अगली गेंद ओवर की तीसरी गेंद होगी अक्षर पटेल की गेंद बाजी सामने हैं जौर जी इस गेंद से कोई रन नहीं आता हुआ अगली गेंद लेकर के आदव अक्षर पटेल सामने हैं एंडी क्लासें झाली आता है अगली गेंद अक्षर पतेल की आखरी गेंद होगी सामने है जौर जी तो चलिए अब अक्षर पतेल के इस और से मातर तीन ही रना है 27 ओर के बाद साथ अफ्रिका 143 विकेट के नुकसान पर अगली गेंद वाशिंगे टर्न सुन्दर कर रहे हैं अगला ओर डाल रहे हैं अपता आठ्वा और पिछले ओर पर उन्हें सफलता मिली थी वाशिंग्डन सुन्दर गेंद बज़ फे अपनी दूसरी गेंद लेकर के आते हुए हैंडी क्लासर ने सिंगल लिया श्ट्राइक पर जाएंगे जौर जी वाशिंग्टन सुन्दर ने शांदार गेंद बाजी की है अब तक काफी इकनोमिक गेंद बाजी की है तीन दश्मलव 6-5 तीन दश्मलव 7-8 की रन गती के साथ उन्होंने रन खर्च की है 29 रन देकर के एक सफलता प्रापकी है ओहो यहाँ पर मिस फिल्डिंग हुई है खराब कीपिंग हुई है चार रन मिल जाएंगे बल्ले बाज को 27 दश्मलव 5 वर साथ अफरीका का स्कूर 151 विकेट के लुक्सतान पर आश्टिप सिंग से वहाँ पर चूक हुई थी विकेट कीपर से नहीं बलकि आश्टिप सिंग से चूक हुई थी हैंरी क्लासेन और जॉर्ज जी की जोड़ी इस वक्त क्रीस पर माजूद है वशिंगिंटन सुंदर ने अपने आठ फेंवर की समापती की है आठ फेंटीस रन दे करके एक सफलता उन्होंने प्राप्त की है तो चली अब क्या अक्षर पटे ली दिखेंगे जी नी आविश खान को आखिरकार याद कर लिया गया है आविश खान आ रहे हैं गेंद बाजी करने के लिए पहला ओवर इन्होंने डाला था नो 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 ने दिया था पर उसके बाद काफी समय तक गेंद बाजी नहीं कराई गई थी इनसे 28 दश्मलव एक और पे साथ अफरिका का स्कोर 153 विकेट के नुकसान पर अपने गेंद बाज के साथ लगाजार गेंद बाजी करते हुए दिख रहे हैं आविश खान अपने बाजी करते हुए बाजी करते हैं तो जली आविश खान लगातार अच्छी लाइन और लेंद के साथ इस ओवर पे गेंद को डाल रहे हैं पहली दो गेंदों पर सिर्फ एक रनाया है तीसरी गेंद करते हुए सामने हैं हन्री क्लासे हैं पिछली गेंद पर मिलेगा सिंगल अविश खान गेंद बाजी पर बल्ले बाजी पर हैं जौर्जी उन्यासी पर पहुँच चुके हैं और अब तक भारती गेंद बाज इन से छुटकारा नहीं दिला पाए हमें अठाइश दश्मलव चार अवर पे साफ्ट अफरीका 155 तीन विकेट के नुकसान पर यहां से 128 केंद बाजी हैं और साफ्ट अफरीका को जीतने के लिए चाही 142 रन और यह जगली गेंपुल करने की कोशिश सफल रहे मिलेगा चौका तो अवरिश खान ने जिस प्रकार का स्पेल पहले ओडियाई में डाला था बिलकुल उसके विफरित आज गेंद बाजी कर रहे हैं 29 और किसमापती साफ्ट अफरीका का स्कौर 169 रन है तीन विकेट के नुकसान पर यहाँ पे 126 गेंदो पे जीतने के लिए चाही 138 रन दक्षिन अफरीका को खारती टीम को जल्द से जल्द साथ विकेट निकालने पड़ेंगा तीन विकेट विकेट आफरीका को बाज़ेंगा अब देखने हैं अंगले छोर से किस गेंदबाज को लगाते हैं गेंदबाजी पे केल राहूल तो आश्टिप सिंग को बिला लिया गया है सारा दारंदार इस वक्त आश्टिप सिंग के उपर अगले गेंद लेकर के आश्टिप सिंग है सामने जोर जी एक और शतक की तरब बढ़ते जा रहे हैं जोर जी तो चलिए अब भारत क्या इस मैश पे बना है दोस्तों क्या लग रहा है दोस्तों लाल यहाँ पर 22 गेंदों पर 20 रनों की साज़ेदारी क्लासे नौल जोर जी के बीच बन गई है आश्टिप सिंग अपना छटा वर डाल रहे हैं अब तक 4.55 की औसत से उन्होंने रन दिये हैं 25 एक सफलता मिली है अगली गेंद आश्टिप सिंग की तरब से अपील की जा रही है पैडों पे लगी गेंद पे बड़ी अपील मुझे लग रहा है रिव्यू लेंगे अमपाईर ने कहा है नौट आउट पर रिव्यू ले सकते हैं जी हाँ रिव्यू ले लिया है केल राहूल ने रिव्यू ले लिया गया है टीवी अमपाईर की मदद ली जा रही है तो चलिए देखना दिल्चस्प रहेगा क्या यह रिव्यू भारत को एक और सफलता दिला पाएगा और जौर्जी के लिए अपील की गई थी तो ऐसे में सिट बल्लेबाच को अगर आउट कर पाने में काम्याब हो जाएं तो दोस्तों मजा ही आ जाएं तो यहां पर गेन पैड पिल जाकर के लगी है अब देखना बॉल की ट्रैजेक्टरी कैसी है क्याल भी डेबलू दे पाएंगे अंपाइर इन है तो चलिए यहां पर पिचिंग इल लाइन इंपक्ट इल लाइन विकेट हिटिंग आउट हो जाएंगे बल्लेबाच आश्टीप से ने दिला दिया बहुत ही जरूरी विकेट शांदार गेंदबाजी आश्टीप सिंग की तो सेट बल्लेबाच जरूर्जी हो गए है आउट आने वाले बल्लेबाच होंगे डेविड मिलर क्या एक और सफलता दिला करके वापस भारती टीमस मुकाबले पर वापस आपाती है या नहीं तो शांदार बल्लेबाची करके आउट होए अभी टीडे जरूर्जी 87 गेंदों पर बहतरी निक्यासी रन उन्होंने बनाया है तो यहां से 122 गेंदों पर साउथ अफ्रीका को जीतने के लिए 136 रनों की आवशकता है और उनके पास 6 विकेट्स और बाकी है तो चलिए अब डेविड बिलर अगले बल्लेबाच की रूप में आ रहे हैं अंदर 29.4 और पर साउथ अफ्रीका का स्कोर 171 है चार विकेटों के नुकसान पर आश्टिप सिंग गेंद बाजी पे हैं और की पाँचवी गेंद को डालेंगे स्ट्राइक पे हैं डेविड मिलर डालेंगे बालेंगे लडे लुकसान वेड़ी अगली गेंद आश्टिप सिंग की सामने बल्लेबास डेविड मिलर ड्राइव किया गया यह शाट मिलेगा एक रन स्ट्राइक पर आजाएंगे हैंरी क्लासेन 29.5 वर के बाद सौथ अफरीका का स्कॉर 162 रन है चार पिकेट के नुकसान प्राइद जितने में तरे जुल रहे हैं वीडियो को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगली गेंद बैकवर्ड पॉइंट पे गेंद गई है मिल जाएगा इस गेंद से एक रन चार रन है इस ओर से एक सफलता मिले यह बेहतरीन ओवर रहा आश्डिप सिंग का 30 ओर के बाद सौथ अफरीका का स्कॉर 163 रन है चार विकेट के नुकसान पर उस सभी क्रिकेट के फैंस पता नहीं कहां चले गए हैं बिल्कुल दिल्चस्पी नहीं दिखा रहे हैं दक्षिन अफरीकी सिरीज में अविश्कान वापस से गेंदबाजी पर आया है अपना तीसरा ओर कर रहे है पार्टनर्श्रिफ है दो गेंदों पर दो रहनों की सावत अफरीकाओं को 119 गेंदों पर जीदने के लिए 133 रहन कर्रेंट रन डेट पाल दश्मलव 4-4 का है रिक्वाइट रन डेट चाहिए 6 दश्मलव 7-1 का और की अगली गेंद लेकर के आते हुए अवश्खान सामने डेविड मिलर 30-2 वर हुए हैं सावत अफरीका का इसकोर 164 रन है चार विकेट के नुकसान पर अवश्खान भी विकेट दे दे तो मजा ही आजाए गेंद बाजी पर आवश्खान बले बाजी पर डेविड मिलर तो सभी में तो से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग भी अपना प्यार दे इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके जब भी आप करेंगे चैनल को सब्सक्राइब स्क्रीन पर दिखाया जाएगा आपका नाव अगली गेनाविश्खान लेकर के आते वे सामरे रहेंगे हैंडि क्लासेन पाच्वी गेनाविश्खान की स्ट्राइक पे हैंडि क्लासेन अच्छे तान्शी शॉट्स तरहें में सब्सक्राइब कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल शॉट्स अविश्खान की आखरी ये नाएगी सामने है डेविड मिलर दीख्षा सागर जी ने हमें सब्सक्राइब किया वेलकम दीख्षा थैंक इस सो मच पर दी सब्सक्रिप्शन और आपका स्वागत है चैनल पर 30.5 ओर हुए हैं सावत अफ्रिका का स्कूर 179 रन है चार विकेटों के नुकसान पर मास्टा समान सब्सक्राइब protocols वेको बिल्व में घ्पटूदियों है। वाय कि अधके लड़ीज़ दिल्व में झाऍज़ एक इन भालीज खने में लटूएबाओ जह हम पालीज़ कि रवें बोगाद हैं लुट은 इस नदाली नुट अधके लिएकोंगे पालीज़ कि लिए्ट कि शेपुआगे हैं तो चली 31 सोवर का खेल हो चुका यहाँ से अब 19 सोवर का खेल बाकी है यानि कि 114 गेंदे बाकी है और इन 114 गेंदों पर दक्षिन अफरिका को जीतने के लिए बनाने हैं 128 रन इनके पास अब इच्छे विकेट्स बाकी है आश्टिप सिंग आ रहे हैं अपने साथ में वर को लेकर के पिछले वर कोई भी एक सफलता दिलाई थी इन्होंने देखना है क्या एक और विकेट हमें दिला पाते हैं 31 दश्मनलव एक और पे साथ अफरिका का स्कोर 179 रन है चार विकेटों के नुकसान पर अगली गेंद इस गेंद को खेला है एक स्ट्रक कवर पे फिल्डर माजूद अक्षर पटेल ने गेंद को पकड़ा है मापकेजी का साइस सुदर्शन ने गेंद को पकड़ा है कोई रन नहीं मिलता हूँ इस गेंद से दो गेंदों पे दो डॉट्स आये तीसरी गेंद पे देखना है क्या होता है 31 दश्मलव दो वर्पे साफ्त अफरीका का स्कोर 179 रन है चार विकेट के नुकसान पे अगली गेंद आश्दिप सिंकी सामने होंगे हैंरी क्लासेन कवर पे खिला गया शाट कोई रन ने मिलता हूँ 31 दश्मलव दो तीन वर्पे साफ्त अफरीका 179 चार विकेट के नुकसान पर आश्दिप से ही अपने अगली गेंद को डालते हुए अच्छी गेंद हो हो बल्ले को छूते छूते रहके गेंद बीट हुए हैं बल्ले बाज शांदार गेंद बाजी आश्दिप सिंकी आश्पार बल्ले आश्छी आश्दिप से बाज़ झांदार प्ड़ली आश्छी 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 तो चली दोस्तों यहाँ पर आखरी गेंद आश्टिप सिंग लेकर के आते हुए सामने हैं यहाँ पर आखरी गेंद पर सिंगल आए बहुत ही लाजवाब रहा है यह और मात्र एक रन आए हैं इस ओवर से 32 ओवर भीद गए साउथ अफरीका एकसो सतर चार विकेट के नुकसान पर तो चली यहाँ से 18 ओवर बाकी है और दक्षिन अफरीका को 108 गिंदों पर जीतने के लिए चाहिए 127 रन कर दो चाहिए अविश्खाना आ रहे हैं अपने चाहते वर को ले करके अगली गेन पर चौका पड़ गया है दोस्तों काफी समय के बाद एक अच्छी बॉंडरी देखने को मिली है दक्षिन अफरीकी बल्ले बाजू के द्वारा और इसी भी चगली गेन और आउट हो गए है दोस्तों हैंडी क्लासेन का विकेट दिल आ दिया है आखिरकार आविश्खान ने शांदार गेंदबाजी अविश्खान की बाहरी किनारा और बहुत ही जबरदस्त कैच लिया है दोस्तों साइज सुदर्शन ने जितनी अच्छी गेंदबाजी उससे कहीं अच्छी फिल्डिंग देखने को मिली है हाला कि टीवी अंपायर की तरफ इशारा गया है इस कैच को जाच करेंगी टीवी अंपायर पर जबरदस्त कैच पकड़ा है अभी साइज सुदर्शन ने अब मैच पर वापसी कर रहे है टीम इंडिया कर लेकि अिल्ड़ा झाच है पूल तर लेंडरा की ले टाचतार है ठीवीा का उना है ये बड़ा है वापसी को आपसी अंपायर फुश्त उने इ संप्ड़ा है इस्टार प्राफ झाच पन एंगर बड़ा है 32.2 वर साउथ अप्रीक 174 पांच विकेट के नुकसान पर क्लास एन का विकेट अभे भी लिया है अब इश्खान ने देखना है अब क्या भारती टीम बचे पांच विकेट को ले पाने में काम्याब हो पाता है या नहीं 32.2 वर साउथ अप्रीक 174 पांच विकेट के नुकसान पर तो चलिए अब देखना है कौन से बल्लिबा जा रहे हैं एंडिक क्लासेन के बाद कौन बच गए हैं अब केशव महराज लिजार्ड विलियम्स या फिर नांद्रे बर्गर तो चलिए अब मुल्डे रहे हैं दोस्तों वियान मुल्डेर वियान मुल्डेर अगले बल्लिबाज के रुपए हैं अब इश्कान की चौती गेन सामने वियान मुल्डेर गौती ऑराज बच्टा अ करेंग मुल्डेर लिगान जाओ इज अब वियान मुल्डे मुल्डेर गजाँ पुम्स अथिड़ लिग्लाए्ट ऑूती टीजंधों ऑष्टा वियान मुल्डेर 32.4 वर साउत अफरीक 75 पांच विकेट के नुकसान पर वर की अगली गेंद आपस्टम के बाहर की गेंद को ड्राइव किया है गेंद गेंद गई है डीप कवर पे एक रन मिलता हुआ बाले बाच को स्ट्राइक पाएंगे डेविड मिलर तो चली अगली गेंद अगनतिम गेंद अविश्खान की आती भी अभी भी बराबरी का मुकाबला चल रहा दोस्तों कोई भी टीम जीत दर्ज कर सकती है अगर एक और विकेट जल्दी ही मिलता है भारत को तो मुकाबला लगबग लगबग भारत के पक्ष में आ जाएगा दोनों ही नए बल्ले बाच है इरें आउट करना जादा मुश्किल नहीं होगा 23 सोर बीद गहें साथ अफरीका 176 पांच विकेट के नुकसान पर सातरो वर का खेल बागी है 102 गेंदे बागी है और दक्षिन अफरीका को इन 102 गेंदों पर जीतने के लिए बनाने होंगे 121 रन तो चलिए अब देखना है कौन सब भारती गेंदबाज होते हैं जो निकालेंगे अगला भी केट है एक बार फिट से स्पिन गेंद बाजी देखने को मिलरी वाशिंगेटन सुन्दर आ चुके हैं एक सिलिप इनके लिए लगा दी गई है पहली गेंद कवर की दिशा पर खेला गया शाट मिलेगा एक रन मिलर को स्ट्राइक पहेंगे मुल्डर इस भी चगली गेंद बड़ी अपील की जा रही है लबी डबलू के लिए फर अमपायर ने कहा है नौट आउट क्या रिव्यू लेंगे केल राहूल केल राहूल बड़ी अपील कर रहे हैं अमपायर से बात्चित कर रहे हैं अपने खिलाडी से बात्चित कर रहे हैं क्या रिव्यू लेंगे दो रिव्यू बाकी है ओ जी हाँ रिव्यू ले लिया है केल राहूल ने रिव्यू ले लिया है तो चलिए अब देखना है टीवी अमपायर क्या हमें एक और सफलता दिला फाएंगे रिव्यू लिया गया था अब यहाँ पे देखना है कि क्या बल्ले और गेंद का हिस्सा आपस में संपर्क में रहा है कि नहीं तो चलिए अब यहाँ क्या स्टंपिंग के लिए अपील की गई या फिर कैच आउट के लिए एक हाल क्या पील की गई थी अल्ट्रा एज को जाचा जाएगा ओह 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 ऐसा लग रहा है कि शायद बल्ले का कुछ हिसा है और ऐसा लग रहा आउट हो जाएंगे दोस्तों जी हाँ दोस्तों बल्ले और गेंद के बीच में संपर्क है यानि कि कैच आउट हो जाएंगे मुल्डेर एक और सफलता मिल सकती है भारतिय टीम को बहुत ही बेहतरीन लिकेट कीफिंग देखने को मिली है केल रहुल की तरफ से एक और सफलता के काफी करीब भारतिय टीम और जी हाँ दोस्तों डिसीजन आ चुका है आउट हो गए है बल्ले बाज भारत को मिली काफी ज़रूरी सफलता बहुत ही बढ़िया रिव्यू लिया केल रहुल ने 33 दश्मलव दोवर पे साउथ अफरीका 117 चे विकेट के नुकसान पे प xuह है मुक आपुरूर motorist विके में Prof문 दोरीका है अईंगी की जच है ओूर्ड़ूरूरूरूरूच आप चुब्हां दोफ्वी बढ़र्ड़ defensive तो चलिए आने वाले बल्लेबाज होंगे केशव महराज तो पूरी तरह से अब देखा जाये तो बल्लेबाजी खुल चुकी है दक्षिन अफ्रीका की यहाँ पर बड़ा मौका है भारती गेंदबाजों के पास भारत को एक जीत दिलाने की वो भी ओवर्सीज पर जाकरके विदेशी जमी पर जाकरके अगर सीरीज जीत जाते हैं केल राहुल तो इनके काप्टरिंचिप स्कोर कार्ड पे बहुत ही बड़ा इजाफा होगा चबालिस मैचेश दोस्तो 24 रन बेस्ट इनका 40 का है अब भी बहुत दूर है दोस्तों अक्षिन अफ्रीका की टीमें 120 रन दूर है और सिर्फ चार विकेट्स भारत को निकालने हैं यहाँ पे बड़ा मौका आ सकता है भारत के पास अगर इस बीच अगले दो से तीन ओर पे एक और विकेट्स निकाल जाए खास करके डेविड मिलर को अगर आउट कर जाए तो भारती टीम जरूर इस मुकाबले को जीतेगी सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है अगर आप भी क्रिकेट सम्बंदित सभी अपडेट्स को चाहते हैं टीवी से भी पहले देखना तो हमारे चैनल को जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब और के अगली गेन फ्लाइटेट डिलिवरी है इस गेन को एक्स्ट्रा कवर के दिशा पे खेला वल्ले बाज केशो महराज ने दो रन मिल जाएगा इन्हें 33 दश्मलब चार वर हुए है साउथ अपरिका का इसको 180 रन का है छे विकेटों के नुकसान पर कि अगर आप तो सभी में तो से रिक्वेस्ट है आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करते रहे हैं अगर आपने नहीं किया है साथ साथ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा जब भी आप करते हैं चैनल को सब्सक्राइब तो स्क्रीन पर दिखाये जाता है अपकरा वाशिंगिंटरन सुंदर का नवा ओवर अब समाप्त होता हुआ समातर 37 रंदेकर के दोस्ट सफल ताइप राप्त की है आज बेहतरीन गेंद बाजी कर बैठा और दोस्तों अगर कुल्दीप यादब होते तो शायद अब तक दक्षेन अफरीके की टीम ओल आउट भी हो सकती थी तो 34 सोवर के बाद साथ अफरीका का स्कोर 180 रं है छे विकेट के नुकसान पे यहाँ से 96 गेंदे बागी साथ अफरीका को जीतने के लिए चाही 177 रं पिचले अगली ये ना विश्खान की अपना पाँचवावर डाल रहे हैं एक सफलता हिने मिली है महली गेंद केश्व महराज ने सिंगल लेकर के स्ट्राइक सौपी है डेविड मिलर को डेविड मिलर किलर मिलर का अगर विकेट मिल जाए तो भारती टीम मुकाबले को जीत जाएगी अगली गेन अविश्खान की और ये लिजिस गेन पर दोरन के लिए भाग पर विकेट मिलर को जाएगी अपड़ है डेविड मिलर पूरा भी किया है यहां से अब 94 गेन दे बांकी है साउथ अफरीका को जीतने के लिए चाहिए 114 रहों अचली देखना रहेगा दिल्चस्प क्या भारती टीम 40 ओबर से पहले साउथ अफरीका को अल आउट कर पाती है या नहीं अविश्खान देखना हमें क्या एक और से वज़दा दिला पाएंगे अगली गेन हो जाएगी वाइट दोस्तों लेकिस्टम के बाहर की गेन अबपायर ने इशारह किया है वाइट का सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा अविश्खान की चौती गेन सामने हैं डेविड मिलर अविश्खान के सुवर के तीन गेनों पर अगर एक सफलता मिल जाए तो मज़ा ही आ जाए अगली गेन लेकर के आते हैं राविश्खान अपस्टनम की गेन ड्राइब के इस गेन को कवर के दिशा पर बल्ले बाज गये हाले कि फिल्टर मौजूद है कोई रैल लेने का मौका नहीं कि चलिए अविश्खान अपने आखरी गेन को करते हुए 34.5 उवर साउध अप्रिका के स्कोर 186 चे विकेट के नुकसान पर तो चलिए विश्खान की आखरी गेन इस गेन से रन नहीं आता हुए 35 उवर बीद गए 35 उवर के बाद साउध अफ्रिका का स्कोर 186 रन चे विकेट के नुकसान पर तो पंदर उवर का खेल बाद की है अनिकि 90 गेंदों पर अब दक्षिन अफ्रिका को जीतने के लिए 114 रन चाहिए इनकी पास चार विकेट्स बाकी है भारती टीम इस वक्त मजबूत दिख रही अगर एक भी विकेट गिरता है यहां से दक्षिन अफ्रिका का तो पूरी तरह से खुल जाएगी दक्षिन अफ्रिका की बल्लेबाजी और हो सकता है भारती टीम बहुत जल्दी इस मुकाबले को जीत जाएगी वाशेंगिंटन सुन्दर अपने दस्वें उवर के साथ आ रहे हैं अब तक 37 रंद दे करके दो सफलता इन्होंने प्राप्त किये है तो चलिए सुन्दर की गेंदबाजी स्ट्राइक पर है केशव महराज च आक एंद आएगार में आएगार की आएगार के तक 40 बद्सद्सिक्वशने कि गिए्ट करता है पुचली स्वीच अगली गेन पर सिंगल ले लिया है वल्लिवाज ने 35.5 वर हुए है सौथ अपरिका का स्कोर 187 रंच चे विकेट के नुक्सान पर आकरी गेन लेकर के आते वेवाशिंगेटन सुन्दर स्ट्राइक पे हैं डेविड मिलर मिलर कोशिश करेंगे कि अंत तक टीके रहे हैं और अपनी टीम को जीत दिलाएं एक सिलिप के लाड़ी मौजूद है परणफूट के आकर किस गेन को रोका है वल्ले बाज ने कोई रन नहीं आता हुआ सिर्फ एक रन आये हैं इस ओवर से शांदार गेन बाजी वाशिंगेटन सुन्दर की 36 सुवर की समापती हुई है साउथ अफरीका का स्कोर 187 रन का है छे विकेट के नुकसान पर यहाँ से 84 गेंदों पर अब साउथ अफरीका को जीतने के लिए बनाने है 110 रन तो चली अब आविश्खान आ रहे हैं अपने च्छटे वर के साथ पहली गेंद इस गेंद को ड्राइब करने की कोशिश में केश्व महाराज हाने की बीट हुए है गेंद गई सिधा विगेट की बर के बाद 37 दश भलव एक उवर हुए है साउथ अफरीका का स्क्वार 187 चे विगेट की नुकसान पर एक विगेट की तलाश में आविश्खान एक विगेट की तलाश में टीम इंडिया अगली गेंद इस गेंद को पॉइंट की दिशा पे खेलते वे बल्लिवाज केशव महराज स्ट्राइक पर आते वे डेविड मिलर आविश्खान के इन चार गिंदो पर अगर एक विगेट बस डेविड मिलर का मिल जाए तो मजा ही आ जाए बहुत ही शांदार बल्लिवाज है डेविड मिलर हमने इने गुजराच टाइटन्स को कई मौके पर उबारत हुए देखा है देखना के वैसी पारी कुछ यहां ना खेल जाए अविश्कान की चौथी गेन सामने है केशब महराज अब तक पहले तीन गेन दो पेस ओवर से दो रना है अविश्कान की अगली गेन आ रही है बाउंसर डिलिवरी गेन गई है सीधा विगेट कीपर के पास कोई रन नहीं मिलता हुआ आकरी दो गेन बागी इस ओवर से असी गेन पे सवतफरीकों को बराने है 108 रन आठ दश्मलब एक शुनी का रिक्वाइड रन डेट जाता हुआ कर्रेंट रन की गती है पांच दश्मलब एक पांच की विष्खान की गेंद बाजी बल्ले बाजी पे केशव महराज अब स्टम की गेंद यॉरकर गेंद इस गेंद को खेला है कवर के छेतर पर फिल्डर मौजूद है रन नहीं मिलता हुआ 36.5 उवर साउथ अफरीका 186 विकेट की नुकसान पर आखरी गेंद लेकर के आते हुआ विष्खान और बहुती बेहतरीन फिल्डिंग लगातार साई सुदर्शन दिखाते वे नजरार है टीम के लिए चार रन कम से कम रोका है उवर की समामती तीन रन मातरा है उवर से बचे 13 उवर यानि की 78 गेंदों पर अब जीतने के लिए चाही दक्षिन अफरीका को 107 रन केश्व महराज 14 गेंदों पर 8 रन बना करके वहीं डेविड मिलर 16 गेंदों पर 10 रन बना करके खेल रहे हैं मुकेश कुमार को बुला दिया गया है गेंदबाजी करने के लिए मुकेश कुमार अपने अगलोवर के साथ इन से एक अच्छे स्पेल की उम्मीद है देखना है कैसा यह प्रोदर्शन करते हैं और की पहली गेंद आत भी मुकेश कुमार की तरफ से सामने है केशव महराज ड्राइब करने के कोशिश बीट में बलवाज गेंद गई सीधा विकेश कीपर केल राहूल के पास कोई रन नहीं आता हुआ तो जरूरी रन रेट जो है वह अब आठ दश्मलव तीन चार की पहुँच चुकी है ऐसे में दबाव अगर बनता है तो जल्दी ही भारती चीम को विकेट मिलेगा लूरी कि वाइब अगर आईब पास कीवा इवा आएब को लेकेश मिलेगा विकेश प्वान चार कीवाइब आएब को ते रहाइब पास कीवाइब कीवाइब बाईब आएब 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 एड़ब के। तो चलिए अब अगली गेंद की तरह बढ़ते मुकेश कुमार की गेंद बाजी है सामने है डेविड मिलर क्रवे शरगी बाल्प वढ़ शर्म hon के तरह बाल अटates ऑने है क्ञलप बाल कि की तरह बाली है क्ट. तो जली इस अब तक इस ओवर से सिर्फ एक ही रन आया है मुकेश कुमान अच्छी गिन डाल रहे हैं स्ट्राइक पर है डेविड मिलर 37 दश्मलव 4 ओवर हुए हैं साउथ अफरीका का स्कॉर 192 रन है 6 विकेट के नुकसान पर मुकेश कुमार की पांच वी गेंद आती ही सामने डेविड मिलर विड़ॉन पर खेला गया शाट कोई रन नहीं आता हुआ सब मित्र से रिक्वेस्ट है जितने भी नए मित्रा है आप लोग अपना प्यार ज़रूर दीजिएगा इस वीडियो को लाइक करके और चानल को सब्सक्राइब करके 38 अवर चल रहा ओवर की आकरी गेंद यह ओवर काफी अच्छा जा रहा है मुकेश कुमार की तरप से एक ही रना है इस ओवर से देखना आकरी गेंद पर अगर विकेट ले जाए तो सोने पर हो जाएगा सुहागा अगली गेंद लिक्स्तों के बाहर की गेंद वाइड हो गई है दोस्तों ऐसे समय पे एक-एक अतिरिक तरण सरदर्द हो सकता है 37.5 वर हुए हैं साथ अफरीका का स्कुल 192 रन है छे विकेट के नुकसान पे साथ अफरीका को जीतने के लिए 73 गेंदों पर चाहिए 105 रन और ये लिजे इसे बीच आखरी गेंद बल्ले का बाहरी किनारा और विकेट मिल चुका है बहुत ही जरूरी विकेट डेविड मिलर का विकेट मिल चुका है शांदार गेंद बाजी मुकेश कुमार की बहुत ही बेहतरीन बहुत ही खास बहुत ही जानदार विकेट निकाल लिया है मुकेश कुमार ने और अब भारत पूरी तरह से पकड़ बनाने में काम्याब हो चुकी है इस मुकाबले पर सिरीज पे सिर्फ तीन विकेट निकालने हैं एक सो पाचलन अब भी भारत दक्षिर अफरीका पीछे हैं तो ऐसा लग रहा है कि भारत बड़ी जीत की तरफ बड़ रही है दोस्तों तो चलिए यहां से देखना रहेगा दिल्चस्प अब अगले बल्लेबाज के रुप में कौन आ रहे हैं डेविड मिलर अभी अभी हुए हैं आउट किलर मिलर भी कुछ खास नहीं कर पाया और अखिरकार मुकेश कुमार को मुस्कुराने का एक मौका तो मिला है आने वाले बल्लेबाज देखना है कौन होते हैं लगता है बर्गर आ रहे हैं क्या क्या नांद्रे बर्गर होंगे अगले बल्लेबाज अनी ब्यूरन आ रहे हैं दोस्तों करने के लिए करने के लिए बेश्चिन का तीन रंका है तो देखा जब पूरी तरह से खुल गई है बल्ले बाजी और कोई भी खिलाडी अब प्रोपर बल्ले बाज नहीं है प्रोपर क्या है आधे बल्लेबाज भी नजर नहीं आ रहे तो भारत के पास बहुत बड़ा मौका है याँ पर जीत दर्च करने का अब इश्कान कर रहे हैं अगला ओवर अगला ओवर तो यहां पर अक्षर पटिल को सौंप दिया गया है अगला ओवर देखना है क्या नीचले करम के बल्ले बाद जो कुछ सस्थे माउंट पाएंगे तो चली ओवर की पहली गेन अक्षर पटिल लेकर के आतो वे पहली गेन पर सिंगल मिल चुका है अगला ओवर की दूसरी गेन अक्षर पटिल की यह अपना नवा ओवर करने है और पुछले बल्ले बाजु को आउट करने में माहीर है अक्षर पटिल देखना है अपने फिरकिक के साथ किस प्रकार से बानते है और यह जगली गेन पर पैड़ो पहला की गेन पर अपील की जा रही है क्या उठ होंगे जी नहीं हम पाएने का है नॉट आउट और रिव्यू नहीं लिया गया क्योंकि गेन शायद लेग स्टम को मिस कर रही थी तीसरी गेन अक्षर पटेल की सामने रहेंगे बल्लेबाजी पे हंडिक्स नहीं बल्लेबाज को आउट करना आसान रहता देखना है क्या इस ओवर पे एक और सफलता भारती टीम दे पाती है दो स्लिप खिलाणी लगा दिएगे हैं एक लेग स्लिप पे तो एक पहली स्लिप पे खड़ा है 38.3 वर साउथ अफरीका 194 साथ विकेट के नुकसान पर अक्षर पटेल की गेन दवाजी अंदर आती विगेन बैक फूट पा करके इस गेन को डिफेंड की है बल लिवाज ने रन नहीं मिलता हुआ तो रिक्वाइड रेडिट लगभग 10 के आस पास पकी पहुंच चुकी है 9.1 एक तीन रन प्रती ओर की उसत से रन बनाने है तो पूरी तरफ से दवाव में आती जा रही है दक्षिन अफरीका की टीम आकरी गेन अक्षर पटेल की तरफ से स्ट्राइक पर रहेंगे ब्यूरन हैंडिक्स तीन बतिन सक्षर ताल कंषो mentality हुड़किन और प्यबसपटे की अनना में हम फॉबदट बन्पोराइक्टो से दिसWow तो चलिए अब 49 ओर बीद गए आने कि यहां से 11 ओर का खेल बाकी है 66 गेंदे बाकी हैं और इन 66 गेंदों पर दक्षिन अफ्रिका को जीतने के लिए बनाने हैं 102 रन तो चलिए मुकेश कुमार गेंद बाजी पर पिछला ओर बहुत ही शांदा रहा था एक बड़ी सफलता उन्होंने दिलाई थी कर रहे हैं अपना आठमा ओवर इनके सामने रहेंगे ब्यूरन हैंडिक्स अजार एकाश में बाएब हैं आठमार ऋकाश मेंड़ी अपनाने। 49 दश्मल अब दोवर साउत अफरीका का स्कूर 196 विगेट के नुकसान पर तो दोस्तों क्रिश्मस आने वाला है और उसके बाद अगले ही दिन क्रिस्मस के मुकाबला शुरू होगा भारत बनाम दक्षन अफरीका का टेस्ट मुकाबला फिर नुई यर आएगा दोस्तों और उसके बाद नए साल पे भारत बनाम दक्षन अफरीका के बीच दूसरा टे लुकेश कुमार की पाँच वी गेन सामने होंगे हैंडिक्स लुकेश कुमार की इस गेन को खेला स्कुमार की दिशा पे बल्लेबाज हैंडिक्स ने दो रन मिल जाएगा 61 गेन बाकी जीतने के लिए चाहिए 99 रन रिक्वाइड रन डेट अब धीरे धीरे दस के आसपास पहुंचते हुई दिख रही है इस अब्सक्राइड की ने थरहे हैंडिक्स 40 ओवर की समापती साउथ अफ्रीका का इसकोर 198 रन साथ विकेट के नुकसान पर यहां से आखरी के 10 ओवर पे इनहें जीतने के लिए चाहिए 99 रन विकेट के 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 विकेट अक्षर पटेल वापस आ गया है गेंद बाजी करने के लिए तो चलिए अब अक्षर पटेल अपने आखरी और को डालेंगा और अक्षर पटेल के पास यह मौका है इन आखरी के तीन गेंदों पे एक और सफलता दिरा देने की अगर एक और विकेट ले जाते तो भारती टीम इस मुकाबले को ज़रूर जीट जाएगी चालिश दश्मेल अब चार वर हुए है दक्षेन अफरिका का इसको दो सरन हो चुका है अगली गेंद पे हलकी अपील की जारी और ऐसा लग रहे है कि आउट हो जाएंगे जी हाँ दोस्तों आउट हो गए है केशव महराज और यह आउट नहीं हुए है पर रिव्यू लिया गया है तो ओन फिल्ड अंपायर नाउट दे दिया है दोस्तों यहाँ रिव्यू लिया गया है पर ओन फिल्ड अंपायर का इशारा आचुका था उटका क्या बात है दोस्तों बहुत ही शांदार बहुत ही बेहतरीन तो यहाँ देखना रिव्यू क्या उन्हें बचा पाएगा तो यहाँ पर बल्लेबाज जी ने रिव्यू तो लिया है पर ऐसा लग रहा है कि गेंद पहले जाकर के पैड पर लगी फिर जाकर के बल्ले पर लगी और अगर गेंद पहले पैड पर लगी तो LBW हो जाएंगे बल्लेबाज जी हाँ दोस्तों यहाँ अब शायद मुश्किल में केशव महराज अगर ऐसा होता है तो पूरी तरह से भारत के शिकंजे में मुकाबला आ जाएगा क्योंकि अब भी बहुत जादा रनमा की यह 97 रन पीछे है दक्षिन अफरीका की टीम तो चलिए देखना आकरी अब डिसिजन क्या आता है अमपायर की तरफ से तो चलिए अब यहाँ गेंद सीथा पैड पे लगी है तो ऐसे में बॉल की टाप्षिन ट्रेजिक्ट्री जाजेंगे अमपायर लगातार टीव अमपायर जाजते हुए तो चलिए इंपक्ट आउट साइड आफ है बच जाएंगे बल्लेबाज दोस्तों तो रिव्यू ने बचा लिया केशव महराज को वापस से इन्हें नौट आउट का इशारा कर दिया गया है बाल बाल बचे केशव महराज 40.5 ओर पे साउट अफरीका का स्कूर 200 रन है साथ विगेट के नुकसान पर पचपन गेन बांकी जीतने के लिए चाहिए संतान बेरानी अगली गेंद अच्छी गेंद बैकफूट पाकर के इस गेंद को डिफेंड किया बल बाज ने और इसी के साथ अक्षर पटेल ने अपना दसमा ओर पूरा कर लिया है दस ओर के बाद अक्षर पटेल का स्कूर 48 एक विगेट के नुकसान पर तो आखरी के नौवर्स बाकी हैं अब इन नौवरों पर देखना है क्या कुछ होगा चबन गेंद बाकी जीतने के लिए चाहिए संतान बेरान मुकेश कुमार आ रहे हैं अपने नवे उमर के साथ तो चलिए देखते हैं क्या मुकेश कुमार यहां पर हमें सफलता दिलाते हैं एक स्लिप खिलाडी मौजूद है पहली गेंद ड्राइव करने की कोशिश में हैंडिक्स बीट हुए हैं गेंद गई हैं विकेट कीपर के पास कोई रन नहीं आया पहली दो गेंदो से क्वेश करने की कुमारे लेखते हैं क्या हैं अगली गेंद मुकेश कुमार की होने वाली ही सामने है हेंडिक्स और यहाँ पर दोस्तों चौका लग गया है इस गेंद को लॉंग आफ के दिशा पर खेला है मिस्स फिल्डिंग हुई है मिड ओफ फिल्डर से गेंद कई चार रन के लिए काफी समय के बाद एक बॉंडरी आती हुई दिखी है मुकेश कुमार नाखुष है मिड ओफ फिल्डर से बिडॉन फिल्डर से तो चलिए अब 51 के इंद मांगी जीतने के लिए चाहिए 13-90 41.3 ओवर का खेल हुई है साउथ अफ्रिका के स्कोर 204 रन का है साथ विकेट के नुकसान पर 41.4 ओवर का खेल हुई है साउथ अफ्रिका का इसको 204 रन का है साथ विकेट के नुकसान पर और इसी बीच हम देख पार एक और चौका लग चुका है ओवर का दूसरा चौका मुकेश कुमार को अब पुछले बल्लेबाज भी चौके लगा रहे हैं आठ रना चुका है दोस्तों आखरी गेंद पर विकेट लिका दिलाएंगे मुकेश कुमार खाल गोग फशन आहे होहहाँ विका अ रखरा क्युमार下 फिलिध प्रीफ डिलाएंगे पार ही। लोगे टाखरिव मेरा कर लंएंगे थाँ विकाष प्रोगल और वैहाँ एटता नहीं आएंगा उन उन्य हैं आपकेशश चार्चारो左स इसी अरud सब्सक्राइब प्रिकेट के नुकसान पर तो अब आखरी के आठ और बाकी है देखना इन 48 गिंदों पर भारते ठीम दक्षिर अफ्रीका को का किरकार कब आल आउट कर पाती है तो 26 दिसंबर को अगला मुकाबला भारत बनाम दक्षिर अफ्रीका का होगा जो की टेस्ट मुकाबला होगा और उन सभी मैचेस पे हम और आप साथ मिलेंगे और पूरे ही मैचेस का लुटुफ उठाएंगे तो चलिए अब आश्टिप सिंग आ चुके हैंगे इंदबाजी करने के लिए अपने आठ प्यूमर के साथ बैल इस दश्मेल अब एक वर साथ अफरीका का स्कूर 209 रण है साथ विकेट के नुकसान पर वाझ रिए अजूमर विकेट के लोट कि लिए प्यूमर के लिए प्यूमर केट विकेट अविकेट लिए बधर इंदेगो कि अभराएंगे अगली गेन लिग के साथ आ रहे हैं आश्टिप वो बाउंसर डिलिवरी जुकना पड़ गया है बल्लिबाज को अपने सर को बचाने के लिए 42 दश्मल अब दोवर पे साथ अफरिका 207 विगेट के नुकसान पे अबस्ट्वल्ट अपने सकत हैं लुब आपको अबस्तिमें लुकादस प्रिका के लुब ऑफरिकार्व तो चलिए अब अगली गेन की तरह बढ़ते हैं दोस्तों आज सिपसिंग की गेन बाजी है बल्ले बाजी पे हैं हैंडिक्स तो चलिए अबे रन भारत ने बनाए फिलाल 209 रन दक्षिन अफ्रीका का बन चुका है चबालीस गेन दें बागी हैं दक्षिन अफ्रीका को चाहिए 88 रन जीतने के लिए वहीं भारत को निकालने हैं तीन विकेट्स और और यहली जगली गेन आशुदिप सिंग के इस गेन को ठा दिया बल्ले बाजने हालागी सुरक्षित हैं गेन काफी देर तक हवा पे थी पर कोई फिल्डर गेन तक नहीं पहुंच पाया थर्ड मैन के दिशा पे गेन गई थी मिलेगा एक रन भारत को जल्दी ही एक और विकेटर निकालना पड़ेगा अगली गेन आज दिप सिंग एक बार फिट से इस गेन को ठा दिया और आखिरकार विकेट मिल ही गया दोस्तों बड़ा रन लेने की फिराक में थे केशव महराज गेन गई है सीधा डीप मिल्ड विकेट पे रिंकु सिंग ने बिना कोई गड़बड़ी किये यह कैच पकड़ लिया है बहुत ही बेहतरीन बहुत ही शानदार यानि कि सर्फ दो विकेट जीत से दूर है दक्षिन अफरिका बर्गर और विल्यम्स बजगे हैं तो चली अब देखना है अगला खिलाडी कौन आता है बर्गर आएंगे या फिर विल्यम्स आएंगे नांद्रे बर्गर लिजाड विल्यम्स दो आखरी बल्लेबाज भारती टीम सिरिज को जीतने ही वाली है तो लिजार्ड विलियम्स आ हैं दोस्तों अगले बल्लेबाज के रुप में सामना करेंगे आने वाले ओरों का 43 ओर पे साउथ अपरीका का स्कोर 210 रहने आठ विगेट के नुक्सान पे 42 गेंदे बाकी हैं जीतने के लिए चाहिए 87 रना कुली अभलाई कुली आजी आवने घजाएस साउड़ना करेंगे अविश्खान आ है गेंदवाजी पे अगली गेंद उठा करके इस गेंद को खेला है मिलेगा दो रन जीने तीन रल ने पारे में काम्याब हो गया है है हैंडिक्स स्ट्राइक पारिंगे विलियम्स अविश्खान की दूसरी गेंद सामने हैं विलियम्स अविश्खान की दूसरी गेंद तो कर दो दो खेला है था कर दो आपरिंगे विलियम्स 24-8 विकेट के नुकसान पर अविश्खान गेंद बाजी कर रहे हैं बल्ले बाजी पर हैंडिक्स सोलर रन बना करके हैंडिक्स भारत को चाहिए और दो सफलता राउंड दी विकेट से ओहो हो कैच ड्रॉप हो गया है बाहरी किनारा लगा था गेंद केल राहूल तक नहीं पहुंची थी गेल राहूल ने कोशिच भी कीती पर ड्रॉप हुआ है कैच 43.4 और पे साउथ अफरीका 216 आठ विकेट के नुकसान पर ओहो ये कैच ले लेना चाहिए था केल राहूल को कैच ड्रॉप हुआ है भी अभी कि अगली गेंद अवश्कान की होने वाली है सामने रहेंगे हैं हैंडिक्स के लुआ है अवा है जबाली सुवर की सबापती हो गई है साउथ अफरिका का इसकोर 200-100 अलर रन है आट विकेट के नुक्सान पे तो यहां से अब आखरी के छे वर्स बाकी है 36 गेंदे बाकी साउथ अफरिका कुछाई क्या सी रन देख रहा है अगला गेंदबाच कौन होता है जो निकालेगा दक्षिन अफरिका की अगले विकेट्स को तो यहां अब आशदिप सिंगा रहे है अगली गेंद अपील और आउट हो गए है लिजाड विल्यम्स अल बी डब्लियो हो गए आउट चलिए बहुत ही बेहतरीन बहुत ही शांदार तो जीत से बस एक विकेट दूर है भारती टीम चबालिस दश्मल अब एक ओर पे साउथ अफरिका ने अपना नवा विकेट गिरा दिया दोस्तों और यह लिजे रिव्यू लिया गया है बैटिंग रिव्यू ली गई है देखना है यह रिव्यू क्या बचा पाएगी लिजाड विल्यम्स के विकेट को चबालिस दश्मल अब एक ओर पे साउथ अफरिका दोस्तों सोलर अर नव विकेट के नुकसान पे और पूरी तरह से दोस्तों गेंद विकेटों पे ही जा रही है तो चली आखरी डिसीजन आचुका है आउट का शारा आचुका है तो चली अब आखरी विकेट नाधन नांद्रे बर्गर आ रहे है और इन्हें भी जरूर आउट अगर कर लेते हैं आश्टिप सिंग तो पांच विकेट हॉल हो जाएगा इनका तो ये अच्छा मौका है आश्टिप सिंग के पास दूसरी बार पांच विकेट हासिल करने का पहले एक दिवसी मुकाबले पर पांच विकेट लिया था और अब बारी है तीसरे एक दिवसी मुकाबले पर एक बार फिर से पांच विकेट लेके भारत को जीत दिलाएं और स साथ ही साथ भारत को सीरीज विक्टरी भी करा दें अधरे बर्गर आश्रीप सिंग की गेंद बाजी पांच गेंद इस ओवर से बांकी है क्या इन पांच गेंदों पर ही मुकाबले को खदम कर पाएंगे अच्छा ये हैट्री गेंद है दोस्तों आश्रीप सिंग की पिछले ओवर की आखरी गेंद पे विकेट लिया, इस ओवर की पहली गेंद पे लिया है, हैट्रिक गेंद पर हो, इस हैट्रिक गेंद को नहीं बदल पाए, हैट्रिक पे, अच्छी गेंद थी, गेंद उच्छाल मारती हो गई विकेट कीपर के पास चवाली दश्मलब दो और हुए हैं साउत अप्रिका दोस्त सोलहरन नौ विकेट के नुक्सान पर बर्गर और हैंडिक्स इस वक्त मैदान पर मौजूद है क्रीस पर मौजूद है आखरी विकेट है और भारती टीम बहुत ही शानदार खेल दिखाते हुए चब सिरीज को जीतने की बिल्कुल मुहाने पर आ चुकी है अगली गेंद आश्दिप सिंग की सामने बर्गर अगली गेंद आश्दिप सिंग लेकर के आ रहे हैं सामने है बर्गर कवर की दिशा पर खेला गया शाट कोई रन नहीं आएगा 44.4 ओवर हुए साउथ अफ्रीका का इसकोर 216 रहन है नौविकेटों के नुकसान पर है आज संजु साब्स ने शादार बल्लेबाजी की है और उन्होंने अपना पहला शतक भी लगाया है वहीं बहुत अच्छी गेंदवाजी हमें आश्टिप की तरफ से देखने को मिली है उन्होंने चार विकेट्स हासिल कर ली है अपने पांचवें विकेट की तलाश में दिख रहे है अगली गेंद आश्टिप सिंग की आखरी गेंद सामने बर्गर ओ यॉरकर गेंद बहुत ही अच्छी गेंद बाजी विकेट मैडन ओवर ओवर की समापती हो गई है भारत को अब भी एक विकेट की तलाश 45 ओवर के बाद साउथ अफरीका का स्कोर 268 रन नौ विकेट के नुकसान पर एक्यासी रन जीत से दूर दक्षर अफरीका भारती टीम मातर एक विकेट जीत से दूर 45 ओवर के साउथ अफरीका 268 रन पर है नौ विकेट के नुकसान पर तो सभी बड़े स्टार खिलाली दोस्तों भारत के आपको वापस लोटते हुए दिखेंगे 26 तारिक से जहाँ पर भारती टीम पहला टेश्ट मुकाबला खिलने वाली दक्षर अफरीका के विरूद और टेश्टम की स्कॉर्ट पे रोहित चर्मा, विराट कोली, जस्प्रेद दुम्रा, रविचांदर अनश्वेंट, रविंदर जडेजा सभी बड़े खिलाडी नज़राजाएंगे केल राहूल, श्रेश आयर भी नज़राएंगे वर्के अगली गेंद पे मिलेगा सिंगल 45 दश्मल अब दोबर में, साथ अफरीका 217 नौविकेट के नुकसान पे आधरी विकेट की तलाश में टीम इंडिया, देखना है वह आखरी विकेट क्या हमें अविश्कान दिलाएंगे या फिर आश्टिप सिंग आते अब अपना पाच्वाँ विकेट ले करके वह आखरी विकेट दिलाएंगे एक सिलिप खिलाली माजूद है अंदराती गेंद को दिशा दी बैकवर्ड पॉइंट पे मिलेगा एक रन 45.4 वर पे साथ अफरीका का इसको 218 रन है नौव इकेटो के नुकसान पे अगली गेंद और ये लिजे आखरी विकेट मिल चुका है स्कूप करने की कोशिश कैच आउट होगा है बल्लेबाज आविश्खान ने दिलाई है आखरी विकेट और इसी के साथ भारती टीम ने इस मुकाबले को तो जीता ही जीता है पर इस सिरीज को भी अपने नाम कर पान करने में काम्याब हो गई है श्यांदार खेल टीम इंडिया के दौरा कि भारती टीम ने इस मुकाबले को जीत लिया है अठथतर रनों से श्यांदार जीत दर्ज कर लिए टीम इंडिया ने तो बहुत मज़ा है दोस्तों आप तवाम मित्रों को